हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है सुमित कुमार और आप देख रहे हैं Pacify Technology. दोस्तों, इस वीडियो में हम सीखेंगे ई कॉमर्स वेबसाइट्स कैसे बनाते हैं। तो पहले हम दिखाते हैं कि किस प्रकार से एक प्रीव्यू है वेबसाइट्स का। तो मैंने ऑलरेडी एक वेबसाइट बना रखी है, तो मैं पहले इसका दिखाता हूँ प्रीव्यू कि किस प्रकार से वर्क कर रही है, फिर बताएंगे कि इस वेबसाइट को कैसे बनाएंगे। तो यहाँ बात करें तो मैं पहले सर्च करता हूँ Pacify Technology डॉट कॉम। अब यहाँ पर ये होम पेज है। अब यहाँ होम पेज में इस प्रकार से ये इंटरफेस है। तो यहाँ हम बात करें इस प्रकार से कुछ फीचर्स दिखा रखे हैं। यहाँ कुछ हमारा एक ऑसम पोर्टफोलियो है और यहाँ ये पिक्चर्स वगैरह लगी हुई हैं। यहाँ इसके प्लान्स एंड प्राइसिंग वगैरह है और यहाँ हम बात करें तो ये टीम मेंबर वगैरह यहाँ शो करा रखे हैं। तो यहाँ पर आप अपने अकॉर्डिंग जो फोटोज़ लगाने चाहेंगे वो लगा सकते हैं। ऐसे हम बात करें यहाँ से क्लाइंट का जो रिव्यू है वो यहाँ शो करा रखा है, क्या रिव्यू है, तो यहाँ आप इस प्रकार से देखेंगे। यहाँ कुछ अलग से दिखा रखा है। यहाँ कुछ लेटेस्ट पोस्ट एंड आर्टिकल्स हैं। तो जो आर्टिकल्स हैं यहाँ टॉप में दिखा रहा है, तो आप यहाँ क्लिक करते हैं किसी आर्टिकल पे, तो क्लिक करते ही रीड मोर पे एक अलग से पेज खुल जाएगा, जिस प्रकार से शो भी करा रहा है। लेकिन बात करें तो यहाँ सारा कैसे बना हुआ, तो मैं बताऊँगा कैसे बनाया हुआ है। बैक करेंगे तो यहाँ बैक करने का ऑप्शन यहाँ भी है, आपका दिखा रहा है C R M application development के लिए जाना चाहते हैं तो यहाँ क्लिक करेंगे और आपको बैक करना तो इस प्रकार से सब शो करा रहा है। यहाँ कोई भी अगर रिव्यू करता है और उसे कमेंट यहाँ करता है तो यहाँ लीव अ कमेंट भी कर सकते हैं। अब यहाँ बात करें तो वापस आपको जाना है होम पे, तो वापस होम पे क्लिक करेंगे तो होम पेज पे आ गए। इस प्रकार से यहाँ साइट का जो प्रॉपर ये दिखा रखा है मेन्यू सिस्टम मैंने बना रखा है, तो यहाँ देखेंगे इस प्रकार से ये कैसे बना हुआ है। अब यहाँ हम बात करें तो ये लेटेस्ट पोस्ट के बाद हमारा शो करा रहा है, ऐसे ही कुछ यहाँ भी हैं, कुछ यहाँ डिटेल्स हैं और यहाँ ये कंपनी के बारे में शो करा रहा है। ऐसे यहाँ कंपनी का नाम और प्लस यहाँ दिखा रहा है कि आपका कौन सा सन है यहाँ पर। नेक्स्ट हम बात करें तो यहाँ इसके बाद ये है अबाउट। तो अबाउट में यहाँ पर आप अपने बारे में यानी अपनी कंपनी के बारे में यहाँ शो कराओगे, मेंशन कराओगे, तो ये कम्प्लीटली इस प्रकार से लिखा हुआ है। अब ऐसे ही आप यहाँ देखें तो ये इस प्रकार से ऐड भी करे हुए हैं, तो ये ऐड वगैरह बताऊँगा कैसे करेंगे। ये कुछ आपके सोशल मीडिया के एप्लीकेशन लिंक वगैरह हैं, तो बताऊँगा ये कैसे ऐड करेंगे। वापस हम बैक करें इसे यहाँ से, तो यहाँ पर हम देख पा रहे हैं ये है शॉप का। शॉप पर क्लिक करेंगे तो जस्ट यहाँ दिखा रहा है इस प्रकार से शॉप का, मतलब यहाँ पर कोई भी चीज़ डिजिटल सेलिंग हो रही है। तो जैसे हम बात करें कोई कस्टमर परचेज़ करता है, तो अब मैं आपको दिखा भी देता हूँ कि किस प्रकार से कोई कस्टमर इसे परचेज़ करेगा और कैसे पैसे करने के बाद हमारे पास पेमेंट आ जाएगी और फिर ये कस्टमर कैसे इसे डाउनलोड कर पाएगा। यानी अगर हम क्लिक करें, जैसे एग्जांपल ये है, तो इस पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ दिखा रहा है प्रीव्यू इसका। इसका प्रीव्यू इस प्रकार से है, यानी कस्टमर पहले ऐसे देख पाएगा कि ये किस प्रकार से बना हुआ है, फिर नेक्स्ट पेज को देख पाएगा, ऐसे ही नेक्स्ट पेज को, ऐसे पूरा गैलरी को देखने के बाद अगर सेटिस्फाई होता है तो यहाँ पर पढ़ सकता है कि वो किसके बारे में लिखा हुआ है। ऐसे यहाँ पर करता है तो ऐड टू कार्ट करेगा वो। ऐड टू कार्ट करने के बाद ये ऐड हो जाएगा कार्ट में। अब बैक करके अगर दूसरा प्रोजेक्ट उसे ऐड करना पड़ जाए तो जैसे माना ये वाला वो करता है, तो ऐड करते ही यहाँ से इसका मतलब ऑप्शन शो करा रहा है, ऐसे ही वो इसे भी ऐड करेगा। यानी जितने भी उसे प्रोजेक्ट वगैरह या जो भी ऐड डाउनलोड करने हैं या परचेस करना है जो भी उसे प्रोडक्ट, तो ऐसे इस प्रकार से ऐड कर लेगा। तो दोनों ये ऐड हो चुके हैं और दोनों ऐड होने के बाद हम बात करें तो व्यू कार्ट पर क्लिक करेगा वो कस्टमर। फिर उसके बाद आपका दिखा रहा है कि कितना प्राइस है, कितनी क्वांटिटी है और कितना सब टोटल आपका है।
ऐसे यहाँ देखें तो यहाँ टोटल पे करने के लिए दिखा रहा है चार हज़ार रुपये हैं। तो प्रोसीड टू चेकआउट करने के बाद एज अ कस्टमर तो यहाँ पर वो अपनी जो इन्फॉर्मेशन है वो फिल करेगा और यहाँ पर एड्रेस फिल करने के बाद कम्प्लीटली जैसे इंडिया ये सब पहले से ही भरा हुआ है क्योंकि मैंने पहले से यूज़ कर रखा है तो ऑलरेडी यहाँ आ गया है। अगर आप यहाँ चेंज करते हैं अपने अकॉर्डिंग चेंज भी कर सकते हैं। तो यहाँ दिखा रहा है आपका टाउन सिटी, ये सब फिल करने के बाद फ़ोन नंबर और यहाँ मेल आईडी। मेल आईडी आपको ध्यान से सही से डालनी है क्योंकि मेल आईडी पे ही एक कंफर्मेशन मैसेज वगैरह आएंगे कि आपका ऑर्डर रिसीव हो चुका है या पेमेंट आ चुकी है या नहीं आ चुकी है। इस प्रकार से जो सारे लिंक वगैरह होंगी इसी मेल आईडी पर जाएंगे, जिसे मैं आपको दिखा भी दूंगा कि किस प्रकार से ऑप्शंस आएंगे। अब बात करें तो यहाँ दिखा रहा है कि ये पेमेंट करने के लिए कि आप अपना यूपीआई नंबर यानी एज अ कस्टमर यहाँ मैं एक यूपीआई नंबर डाल देता हूँ और यूपीआई नंबर ये है कहाँ से, मतलब किस ऐप को यूज़ कर रहे हैं आप, तो एज अ एयरटेल पे अगर यूज़ कर रहे हैं या फिर पेटीएम या फ़ोनपे गूगल पे जो भी, तो यहाँ लिखेंगे एट द रेट पेटीएम। तो जैसे पेटीएम लिखते हैं तो दिखा देगा किस प्रकार से आ गया। अब यहाँ पर वो करेगा I would like to receive exclusive emails वगैरह, तो यहाँ क्लिक करते ही एज अ कस्टमर अब तक ये काम कर रहा है इस प्रकार से। अब जैसे ही कस्टमर इसे पेमेंट करता है तो ये है मर्चेंट की यूपीआई आईडी और ये है कस्टमर की आईडी। तो जैसे पेमेंट वो कर देगा फोर थाउजेंड रुपीज़ या जो भी वो यहाँ पर ऐड होकर आएगा, तो यहाँ ऑप्शन शो कराएगा प्रोसीड टू नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पर आएगा खुलकर, लेकिन पेमेंट होने के बाद ही आएगा। अब जब पेमेंट करने के बाद ऑप्शन आ जाएगा तो जैसे पेमेंट कंप्लीट हो भी जाएगी माना, तो अगर किसी ऐसे जो मर्चेंट है उसको समझना है कि पेमेंट आई है या नहीं, यानी जो डाउनलोडेबल डाउनलोडेबल ऑप्शन है या नहीं, तो बताऊंगा क्या कैसे इसे दिखाएंगे। अब जैसे पेमेंट हो चुकी है तो यहाँ प्रोसीड टू नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक करने के बाद कंफर्म करने के बाद पेमेंट जैसे ही मर्चेंट के अकाउंट में पहुंच जाएगी तो उसके पास कंफर्मेशन मैसेज तो पहुंच जाएगा। बट होगा क्या है कि जब तक वो खुद अलाउ नहीं करेगा कि ये फाइल डाउनलोड हो जाए, जैसे कि ये दिखा रहा है कि डाउनलोड तो हो चुका, मतलब परचेस तो कर चुका है ये, thank you for your payment इस प्रकार से शो करा रहा है और यूपीआई का ऑप्शन भी दिखा रहा है, लेकिन हम बात करें तो यहाँ डाउनलोड करने का ऑप्शन नहीं आ रहा है। अब माना कि वो जब कस्ट जो मर्चेंट है वो रिव्यू करेगा, तो जैसे ऑप्शन यहाँ पर दिखाता हूँ नेक्स्ट टैब में खोलकर, यहाँ पर मैं ईमेल, तो ईमेल हमारे पास कैसे आए होंगे, यानी कस्टमर के पास पहले यहाँ इस प्रकार से दिखा रहा है कि आपका जो ऑर्डर है वो रिसीव कर लिया गया है और यहाँ जो पेमेंट है ये तो दरअसल पुराना वाला है। और अगर बात करें तो यहाँ पर दूसरा होगा जो कि अभी यहाँ पर पेंडिंग में होल्डिंग पे आपका दिखाएगा, यहाँ पर जो चार हज़ार रुपये का है ये आ गया आपका। तो यहाँ दिखा रहा है कि इतना रुपये की जो पेंडिंग है वो होल्ड पर है, मतलब पेमेंट तो आपने कर दी है लेकिन कस्ट उसके पास कंफर्म नहीं हो दिखाया है। Thank you for your order, it is on hold until we confirm that payment has been received. तो जैसे ही मर्चेंट यहाँ पर होल्ड को रिव्यू कर लेता है और देख लेता है, कंफर्म कर लेता है, तो वैसे यहाँ कंफर्मेशन मैसेज आ जाएगा। तो ये मैं दिखाता हूँ कि जो कंफर्मेशन मैसेज है वो कैसे आएगा। इसके लिए मैं यहाँ से एक टैब खोलता हूँ एज ए मर्चेंट, यहाँ से न्यू टैब, और जैसे ही मैं यहाँ पर न्यू टैब ओपन करता हूँ तो जस्ट मैं आपको एक प्रीव्यू दिखा रहा हूँ, पहले पहले प्रीव्यू देखने के बाद बताऊंगा ये कैसे डिजाइन करेंगे। यहाँ लॉगिन करने के लिए मर्चेंट के लिए आईडी यहाँ पर आ गई इस प्रकार से, जैसे लॉगिन करेगा वो लॉगिन करने के बाद यहाँ उसका जो है ये होस्ट, Hostinger के बाद वर्डप्रेस का डैशबोर्ड है। डैशबोर्ड में जब वो जाएगा तो यहाँ वो कॉमर्स का ऑप्शन शो करा रहा है, तो यहाँ ऑर्डर पर क्लिक करेगा वो मर्चेंट, तो यहाँ पेमेंट दिखा रहा है कि ऑन होल्ड। जैसे इस पर क्लिक करता है वो, तो क्लिक करते देखेगा यहाँ पर होल्ड की जगह, होल्ड की जगह पर अगर वो कंप्लीटेड कर देता है, अगर पेमेंट आ जाती है, तो जैसे वो अपडेट करता है तो यहाँ जो पेमेंट आनी चाहिए थी, आने के बाद जो डाउनलोड करने का ऑप्शन आना चाहिए था, देखो मैंने यहाँ इसे कंप्लीट तो कर दिया है, अपडेट भी हो गया है। तो यहाँ राइट क्लिक करके जैसे रिलोड करते हैं, डाउनलोड करने का ऑप्शन जस्ट आ चुका है, जो कि पहले नहीं आ रखा था। अब यानी जो कस्टमर है वो डाउनलोड कर पाएगा, क्लिक करते ही जो फाइल है उसे डाउनलोड हो जाएगी। इस प्रकार से कोई, कोई भी जो डिजिटल प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट है इस प्रकार से वो सेलिंग कर सकता है, यानी कोई भी मर्चेंट। अब वापस बात करते हैं तो यहाँ पर जो मेल आईडी पे है मैसेज आया, देखो यहाँ दिखा रहा है your Pacify Technology दिखा रहा है, ऑर्डर इज़ नाउ कंप्लीट. और यहाँ पर आप डाउनलोड करने का ऑप्शन यहाँ भी देख सकते हैं कि यहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं आप। इस प्रकार से आपके ऑप्शंस आएंगे। तो ये दिखा रहा है एक्सपायर आपका कभी नहीं होगा, यानी आप कभी डाउनलोड कर सकते हैं इसे। तो ये इस प्रकार से फुल डिजिटल वर्क कर रहा है, लेकिन काम कैसे कर रहा है ये समझेंगे कि कैसे इसे काम करना है, कैसे इसे पूरा बनाना है। इसके लिए वापस आते हैं तो यहाँ देखें हम अपने शॉप के बाद ये हमारा ब्लॉग पेज है। ब्लॉग पेज, पेज पर क्लिक करते हैं यहाँ बहुत सारे ब्लॉग्स वगैरह यहाँ जो भी बनाए हुए होंगे तो यहाँ शो कराएगा इस प्रकार से ब्लॉग। अब ब्लॉग में आप जो भी ऐड करेंगे अपना अपना ऐड कर सकते हैं यहाँ से। वापस आते हैं तो यहाँ पर आपका शो करा रहा है नेक्स्ट आपका ब्लॉग का कॉन्टैक्ट। कॉन्टैक्ट में क्या है कि यहाँ पर इसकी जो इन्फॉर्मेशन है, एड्रेस, ईमेल और फ़ोन नंबर और टाइम वगैरह यहाँ पर है। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करें तो यहाँ पर कुछ ऐड करा हुआ है। तो यहाँ जो ये आपका जो गूगल मैप पे शो करा रहा है ये कैसे ऐड हुआ है, वेबसाइट पे बताऊंगा कैसे ऐड करा हुआ है। तो गूगल मैप पे अगर आपका बिजनेस है तो आप यहाँ भी अपनी वेबसाइट पर शो करा सकते हैं कि गूगल मैप पे यहाँ से क्लिक करके आप पहुँच सकते हैं। तो जैसे यहाँ कोई क्लिक करता है अगर, या फिर यहाँ दिखा रहा है आपका शो डायरेक्शन पर क्लिक करते हैं तो ऑटोमेटिक यहाँ पहुँचा देगा, यानी उस पेज पर ले जाएगा कि गूगल मैप पे है या नहीं। तो कम्प्लीटली आपका ये रेडी है। तो बताऊंगा कि कैसे ये बनाएंगे। यहाँ शो भी करा रहा है कि ये आपकी जो सिस्टम है आपका यहाँ पर इस प्रकार से शो करा रहा है ये लोकेशन। अब वापस इसे क्लोज कर लेते हैं और यहाँ की बात करें तो इस प्रकार से ये कंप्लीट हमारा, मैंने आपको रिव्यू तो दिखा दिया है कि किस प्रकार से है। लेकिन हम बात करें तो ये अब बनाना कैसे है, इसके लिए हम इसे क्लोज कर लेते हैं, इसकी ज़रूरत नहीं है। लेकिन हम बात करें तो इसके लिए हम स्टार्टिंग से समझेंगे कि क्या करना है। तो सबसे पहले हमें Hostinger सर्च कर लेना है, यानी ये हमारा एक वेबसाइट होस्टिंग वेबसाइट है ये। तो जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ आ जाएंगे इस प्रकार से। अब अगर हम यहाँ बात करें तो आपको पहले क्या करना होगा, आपको यहाँ से आपको अपना प्रीमियम परचेस करना पड़ेगा, यानी आपको अपना अकाउंट बनाना पड़ेगा। जैसे आप यहाँ क्लिक करते हैं क्लेम डील पर क्लिक करेंगे तो शो करा रहा है इस प्रकार से है। लेकिन हम बात करें कि अगर हमें और भी देखने हैं प्लान्स, तो प्लान्स ये दिखा रहा है। अगर हमें और प्लान देखना है, इसके बारे में फीचर्स देखना है, तो और फीचर्स पर क्लिक करते ही दिखा रहा है कि क्या क्या इसके फीचर्स हैं। लेकिन हम बात करें कि हमें कंपेयर करना है कुछ प्लान्स को, तो यहाँ क्लिक करेंगे होस्टिंग पे और यहाँ करेंगे Web Hosting पे क्लिक।
जैसे यहाँ क्लिक करेंगे तो यहाँ शो कराएगा कि इसके क्या प्लान्स हैं। तो ये सिंगल वेबसाइट होस्टिंग प्लान है, मतलब आपको ओनली वन वेबसाइट बनानी है तो वन वेबसाइट्स के लिए है। टॉप फीचर्स कंपैरिजन दिखा रहा है, तो यहाँ one website and fifty G B S S D storage and यहाँ दिखा रहा है ten thousand visits monthly and one email account, professional account and hundred G B bandwidth है और टू डाटाबेसेस हैं यहाँ पर। एंड यहाँ पर unlimited free S S L security है। तो यहाँ पर क्या है, ऐसी Cloudflare protected name server वगैरह मिलेंगे। तो ये कुछ यहाँ शो करा रहा है कंपैरिजन। लेकिन बेस्ट की बात करें तो यहाँ है बेस्ट पर्पस है। अगर माना हमें ये वाला प्लान परचेज करना है तो आपको two sixty nine rupees per month आपको पे करना पड़ेगा, लेकिन यहाँ थ्री मंथ फ्री भी दिखा रहा है। अगर हम बात करते हैं इसे परचेज करने के लिए तो यहाँ क्लिक करेंगे ऐड टू कार्ट पे। ऐड टू कार्ट पर क्लिक करते देखो यहाँ दिखा भी रहा है कि इसमें क्या क्या फीचर्स हैं, हंड्रेड वेबसाइट्स हैं और यहाँ पे दिखा रहा है इसमें भी हंड्रेड है, लेकिन इसमें स्टोरेज कितना है, इसमें क्या क्या सिक्योरिटी, क्या क्या फीचर्स हैं, सारे यहाँ शो करा रहा है। तो ये एक्टिवेशन है यहाँ पर वर्डप्रेस का है। अगर बात करें इसे ऐड टू कार्ट करने के बाद तो इस प्रकार से ऑप्शन यहाँ शो कराएगा कि क्या क्या फीचर्स हैं। लेकिन कंप्लीटली देखें तो ये दिखा रहा है कि अगर आप 48 मंथ्स के लिए क्लिक करते हैं तो आपको पे करना पड़ेगा इतने रुपीज़, टोटल आपको पंद्रह हज़ार कुछ रुपये आपको पे करने पड़ेंगे। लेकिन बात करें आपको यहाँ अगर दो सौ ये दिखा रहा है आपका 24 मंथ के लिए तो आपको two hundred ninety nine rupees का पर मंथ का प्लान आपको पे करना पड़ेगा। तो यहाँ दिखा रहा है आपको पेमेंट कितनी करनी पड़ेगी, इतनी करनी पड़ेगी। लेकिन अगर बात करते हैं अगर हमें ओनली ट्वेल्व मंथ के लिए ही प्लान लेना है, प्लान जो सब्सक्रिप्शन है, तो इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करते दिखा देगा कि कितना आपको पे करना पड़ेगा। अब ऐसे अगर हम बात करें तो यहाँ दिखा रहा है आपका इस प्रकार से पेमेंट करने के लिए। लेकिन अब अगर हमें हमारे पास कोई कूपन है तो कूपन से क्या होगा, कुछ हज़ार रुपये के आसपास से कुछ डिस्काउंट मिल जाए। जैसे दिखा भी रहा है प्लान डिस्काउंट ऑलरेडी यहाँ लगा हुआ है। लेकिन अगर और डिस्काउंट लगाना तो आप यहाँ क्लिक करेंगे। मैं आपको रिव्यू बताता हूँ आपको कूपन क्या है। तो यहाँ क्लिक करेंगे और यहाँ लिखेंगे हम मिस्टर वेब रिव्यू। रिव्यू लिखने के बाद आप यहाँ से रिव्यूज़ तो अप्लाई करते हैं तो आप यहाँ देख पा रहे हैं कि पचपन सौ रुपये आठ पचपन सौ आठ रुपये चौबीस पैसे आपको पे करने पड़ रहे हैं। जैसे आप यहाँ अप्लाई करते हैं तो अप्लाई करते ही आपका जो डिस्काउंट है यहाँ पर लेस हो गया, यहाँ पर दिखा रहा है कि इतने रुपये आपके फिलहाल, क्योंकि जो प्लान है हमारा हल्का है तो प्लान हल्के की वजह से क्या है कि यहाँ दिखा रहा है इस प्रकार से इतने रुपये कम हुए डिस्काउंट। तो अगर आप यहाँ देख पा रहे हैं तो डिस्काउंट कितना माइनस हुआ दिखा भी रहा है, इतना डिस्काउंट हो गया, यानी टेन परसेंट और डिस्काउंट हो गया। पहले फोर्टी परसेंट था, अब टेन परसेंट लेस हुआ है, तो कम्प्लीटली इस प्रकार से दिखा रहा है। अगर आप यहाँ पेमेंट कर देते हैं तो आपका जो प्लान एक्टिवेशन है सब रेडी हो जाएगा। तो आप यहाँ कम्प्लीटली अपने बारे में अपनी मेल आईडी यहाँ लिखेंगे और या फिर गूगल के अकाउंट के थ्रू करना चाहते हैं तो आप यहाँ से कर लेंगे। लेकिन अगर हम बात करें तो मैंने ऑलरेडी ये सारा परचेस कर रखा है, तो मैं अपना प्लान लॉगिन कर लेता हूँ, यानी अपना जो प्रीमियम है उसे लॉगिन कर लेता हूँ। तो आप कंप्लीटली पहले यहाँ परचेस कर लेंगे। जैसे आप परचेस करेंगे, पेमेंट सिक्योर पेमेंट करने के बाद जैसे पेमेंट कंफर्म हो जाएगी तो आपको बस मेल आईडी पे मैसेज आ जाएगा कि इस प्रकार से आपका जो कंफर्मेशन है वो आने के बाद तो आप अपने अकाउंट को लॉगिन कर पाएंगे। तो चलिए मैं अपना अकाउंट लॉगिन कर लेता हूँ, मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है। फिलहाल हम आते हैं लॉगिन पे, तो मैं यहाँ लॉगिन कर लेता हूँ नेक्स्ट स्टार्टिंग से Hostinger सर्च करके, इसकी ज़रूरत नहीं है। अब आप आते हैं यहाँ पर, जैसे आप यहाँ पर आएंगे तो आप यहाँ लॉगिन करेंगे अपना अकाउंट लॉगिन करने के लिए, लेकिन जब आप परचेज़ कर चुके हैं तब के लिए है। तो मैं इसे लॉगिन कर लेता हूँ।
जैसे आप यहाँ लॉगिन करेंगे तो यहाँ दिखा रहा है लॉगिन विद गूगल अकाउंट, तो यहाँ just login with Google account पर क्लिक करेंगे तो जो मेरा अकाउंट लॉगिन यहाँ पर है गूगल वाला, वो ऑलरेडी यहाँ पर ऑथेंटिकेट कर लिया है इसने। तो यहाँ पर एक ऑथेंटिकेशन ओटीपी वगैरह गया होगा कोड, तो वहाँ हम जीमेल से इसे ले लेंगे। अब जीमेल से हम कॉपी कर लेंगे या सी कर लेंगे कि हाँ हमारा क्या कोड आया है। जस्ट यहाँ से इस कोड को हम कॉपी कर लेंगे या फिर इसे कॉपी करने के बाद ये दिखा रहा है कि इस प्रकार से कोड आया हमारा ये। तो जस्ट अभी अभी का जस्ट कोड आया हुआ है वेरिफिकेशन कोड, क्योंकि ये ज़रूरी है ताकि हमारी वेबसाइट को कोई हैक ना करे, इसके लिए यहाँ से हम करके और यहाँ वापस पेस्ट कर लेंगे और यहाँ हम करेंगे वेरीफाई। तो जैसे ही वेरीफाई हो जाता है यहाँ पर ये लॉगिन हो जाएगा। अब लॉगिन होने के बाद यहाँ बात करें तो जब आप अपना कम्प्लीटली प्रीमियम अपना अकाउंट बना लेंगे तो इस प्रकार से आपका ये इंटरफेस आएगा। लेकिन जब हम होस्टिंग की बात करेंगे तो यहाँ इस प्रकार से मैंने ऑलरेडी ये परचेज़ करा हुआ है तो दिखा रहा है। अब माना अगर हमें डोमेन लेना हो तो डोमेन पर क्लिक करेंगे यहाँ से, और यहाँ आपको अगर डोमेन लेना है तो मेरे पास ऑलरेडी डोमेन परचेज़ करे हुए हैं, मैं आपको बस सिर्फ शो करा रहा हूँ कि किस प्रकार से आपको डोमेन परचेज़ करना होगा। तो आप यहाँ क्लिक करेंगे गेट और न्यू डोमेन, इस पर क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद आप देख रहे हैं यहाँ पर शो करा रहा है कि फाइंड योर न्यू डोमेन। तो यहाँ क्लिक करेंगे और आप अपने वेबसाइट्स का जो नाम रखना चाहते हैं प्रॉपर पहले चेक कर लेंगे और चेक करने के बाद यहाँ पर लिखेंगे कि क्या आपका डोमेन है, और जब सर्च करेंगे तो यहाँ दिखा देगा कि कितने रुपये पर, पर, पर आपका दिखा रहा है पर ईयर का। तो यहाँ सात सौ उनचास रुपये पर ईयर का आपका चार्ज दिखा रहा है। तो जैसे आप यहाँ क्लिक करेंगे तो बाय नाउ करके अपना जो डोमेन है उसे परचेस कर लेंगे और कम्प्लीटली परचेस करने के बाद आपका जो डोमेन है वो चौबीस घंटे के बाद आपका रेडी हो जाएगा उसे यूज़ करने के लिए। लेकिन मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ तो मैं यहाँ बाय नाउ ना करके स्टार्टिंग से यहाँ से आप कर लेते हैं, वेबसाइट पर क्लिक करेंगे। जैसे वेबसाइट पर क्लिक करेंगे तो हमें क्लिक करना होगा यहाँ से क्रिएट अ माइग्रेट ऑफ वेबसाइट, तो यहाँ क्लिक करेंगे। इसके बाद तो जो मैं डोमेन परचेज कर चुका हूँ मैं यहाँ पर लिखूँगा, यहाँ से क्रिएट अ न्यू वेबसाइट पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपका दिखा रहा है कि आपको कौन सा प्लेटफॉर्म सेलेक्ट करना है, या तो आप करेंगे ये वाला या फिर आप करेंगे ये वाला। ये Hostinger का वेबसाइट बिल्डर है, ये वर्डप्रेस का है, लेकिन डिपेंड करता है कि आपको कौन सा यूज़ करना आता है। लेकिन यहाँ कोडिंग की ज़रूरत नहीं है, आपको जीरो नॉलेज अगर कोडिंग की है बिल्कुल नहीं है तो आप फिर भी कर पाते हैं। तो आप यहाँ क्लिक करेंगे सेलेक्ट पे और क्लिक करने आपका दिखा रहा है कि आपकी जो मेन मेल आईडी रहेगी वो क्या रहेगी, यानी एडमिनिस्ट्रेटर ईमेल ये रहेगी, और प्लस आप अपने जो अकाउंट का जो पासवर्ड है वो क्या रखना चाहते हैं और यहाँ पर कर लेंगे। लेकिन आपको ध्यान रहे यही आपका लॉगिन सिस्टम क्रिएट हो रहा है, तो इसलिए आप यहाँ क्रिएट पर क्लिक करेंगे और ध्यान रखना आपको याद रखना है ये आपने जो एंटर किया है। यहाँ कुछ दिखा रहा है कि add a plugin to your website, तो यहाँ मैं प्लगइन ऐड ना करके skip I will manage plugins later click करेंगे यहाँ से। और यहाँ दिखा रहा है कि आपकी जो वेबसाइट है किस प्रकार से आप करना चाहते हैं, तो मैं यहाँ करूँगा skip I don't need a template. इस पर क्लिक करते ही यहाँ दिखा रहा है कि आपका जो डोमेन है वो ये है, तो आप यहाँ क्लिक करेंगे, यानी मेरा डोमेन यही है। अगर आप परचेस करना चाहते हैं न्यू तो आप यहाँ क्लिक कर लेंगे, लेकिन मैं ऑलरेडी परचेस कर चुका हूँ तो मैं यहाँ क्लिक करूँगा सेलेक्ट पर क्लिक। जैसे सेलेक्ट करूँगा तो यहाँ जो मेरी वेबसाइट है वो रेडी हो जाएगी और कम्प्लीटली मैं आप बना पाऊँगा कि किस प्रकार से मुझे डिजाइन करना है। तो यहाँ इसे इनिशियलाइजिंग यहाँ कर भी रहा है कि किस प्रकार से रेडी हो रहा है। तो ये कम्प्लीटली जब रेडी हो जाएगा तो एक लॉगिन करने के लिए इंटरफेस आएगा, या फिर अगर हम डायरेक्टली लॉगिन करना चाहते हैं तो डायरेक्टली भी लॉगिन करने के लिए पेज यहाँ दे देगा ये।
और यहाँ बात करें अगर हमें यहीं पर कुछ सपोज़ करो कि हमें यहाँ पर क्या करना है, जो हमारे वेबसाइट्स हमने परचेज़ किए हैं तो इसका बनाना है प्रोफेशनल ईमेल। तो कैसे बनाएंगे मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि कैसे बनाएंगे हम प्रोफेशनल ईमेल, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट होगा। तो ये भी जानना ज़रूरी है कि कैसे बनाएंगे हम प्रोफेशनल ईमेल। तो ये दिखा रहा है कि अब एडिट योर वेबसाइट, यहाँ क्लिक कर लेंगे। तो अब मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, कंट्रोल होल्ड करके और एडिट वेबसाइट पर क्लिक करने से एक नया टैब खुल जाएगा इस प्रकार से। तो दिखा रहा है इस प्रकार से आ गया, लेकिन अभी यहाँ एरर दिखा रहा है तो मैं दोबारा से क्लिक करता हूँ। यहाँ से इस एडिट वेबसाइट पर क्लिक करूँगा मैं, फिर से यहाँ दिखा रहा है कि अभी एरर आ रही है, तो जस्ट एक दो मिनट अब वेट कर लेंगे तब ये शो कराएगा कि हाँ इस प्रकार से। लेकिन मैं अगर फिर से प्रॉब्लम करा तो मैं करता हूँ फिर से मैनेज वेबसाइट पर क्लिक करूँगा मैं यहाँ पे, तो हमारा जो पेज है यहाँ खुल जाएगा वापस। यहाँ क्लिक करेंगे दिखा रहा है इस प्रकार से। तो मैं यहाँ करूँगा अभी वर्डप्रेस पर क्लिक करेंगे, जस्ट यहाँ दिखा रहा है वर्डप्रेस पे। तो जैसे हम वर्डप्रेस पर क्लिक करेंगे, या यहाँ भी शो करा रहा है एडिट वेबसाइट पर क्लिक करके एक नया पेज खुल कराएगा, ये रिडायरेक्ट करेगा आपका वर्डप्रेस पे। और फिर भी अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो आप न्यू टैब ओपन करके आप अपनी वेबसाइट का जो नाम था जो आपने परचेज़ किया है वो पहले लिखेंगे पैसिफाई इंस्टीट्यूट, और डॉट इन लिखने के बाद आप डब्ल्यू पी एडमिन लिखेंगे तो ऑटोमेटिकली आपका जो लॉगिन पेज है वो खुल कर आ जाएगा। ये डिपेंड करता है आपकी वेबसाइट जैसे स्लो काम कर रही है, फिर आपका सर्वर डाउन है ये, या फिर किसी ऐसे आपका जो इंटरनेट है वो स्लो है, इसकी वजह से आपका टाइम लग रहा है, वरना इतना टाइम नहीं लगता है। यहाँ मैंने जो मेरा जो डोमेन था पैसिफाई इंस्टीट्यूट, इसमें कुछ एरर आ रही थी तो मैंने इसे चेक किया है, इसमें अभी एरर है। तो मैंने यहाँ पर क्या करा है, इस एरर को सॉल्व करने के लिए दूसरा जो डोमेन है उसे यूज़ कर लिया, लेकिन सेम मेथड से आप दूसरा डोमेन जो आपका यूज़ कर रहे होंगे वो आप अपने कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर क्या है, इस डोमेन में ही कोई एरर आ रही है तो मैं थोड़ा सा वेट करके मैंने इसे चेंज कर लिया है। तो मैं यहाँ बताता हूँ कि मैं क्लिक करता हूँ दोबारा से इस एडिट वेबसाइट पे, तो जो मैंने चेंज करा है उसका इंटरफेस इस प्रकार से खुल कर आएगा। अब यहाँ आ चुका है तो इंटरफेस में क्या है कि जो मेरा आईडी लिखी थी हमने, जो यूज़र आईडी थी अभी आपने देखा था, तो यहाँ लिखेंगे पासवर्ड, और पासवर्ड लिखने के बाद यहाँ करेंगे हम लॉगिन। जैसे हम लॉगिन करेंगे तो हमको यहाँ से डोंट सेव कर देना है। दरअसल ये वीडियो जो है एजुकेशनल पर्पज़ से है, ओनली आपको लर्न करना है कि कैसे बनाते हैं। तो जो आपका वर्डप्रेस का जो इंटरफेस है डैशबोर्ड ऐसे खुलकर यहाँ आ जाएगा। यहाँ आप स्क्रीन ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ क्लिक करके आप इन्हें यहाँ से अनचेक कर देंगे तो ऑटोमेटिकली जो फालतू के ऑप्शंस हैं, जो इंटरफेस है वो सारा यहाँ से रिमूव हो जाएगा। अब आते हैं प्लगइन पर क्लिक करेंगे तो सबसे पहले यहाँ पे दिखा रहा है प्लगइन्स यहाँ ऑलरेडी एडेड हैं, जो कि यहाँ दिखा भी रहा है। तो क्लिक करेंगे प्लगइन्स पे और यहाँ करेंगे बल्क एक्शन पे और यहाँ कर देंगे हम डीएक्टिवेट। जैसे ही अप्लाई करते हैं तो जितने भी एक्टिवेट यहाँ पर दिखा रहा है ये ऑलरेडी एक्टिवेटेड हैं। तो मैं क्लिक करूँगा ऐसे अप्लाई पे तो सारे हो जाएंगे डीएक्टिवेट। अब यहाँ दिखा रहा है वापस इन्हें डिलीट करना है तो मैं क्लिक करूँगा फिर से प्लगइन्स पे, देन क्लिक करूँगा मैं यहाँ से डिलीट पे, और यहाँ करेंगे अप्लाई। जैसे अप्लाई करेंगे दिखा रहा है आपकी जो प्लगइन्स हैं सारे हो जाएंगे डिलीट, यानी फालतू के जो प्लगइन्स हैं हमें नहीं चाहिए, इसलिए मैंने सारा क्लीन कर दिया, जस्ट एज अ फ्रेश कर दिया है। लेकिन अगर बात करूँ जो मैंने डोमेन दूसरा जो यूज़ किया है उसका नाम पैसिफाई कार्ट है। तो सेम मैंने यहाँ से सर्च किया है कार्ट डॉट कॉम। तो यहाँ सर्च करते आप देखेंगे इसका जो इंटरफेस है कुछ ऐसा है। तो ये प्रीव्यू है और यहाँ हम बना रहे हैं इसका जो डिज़ाइन है। लेकिन अगर बात करते हैं तो यहाँ पर हमें क्या करना है, सबसे पहले जाना है यहाँ पर अपीयरेंस में और यहाँ क्लिक करेंगे तो दिखा रहा है ये फालतू की जो थीम्स हैं ऑलरेडी बनी हुई हैं, तो यहाँ से डिलीट कर देंगे, इनकी ज़रूरत नहीं है। और ऐसे ही यहाँ करेंगे इस पर क्लिक, इसे भी कर देंगे डिलीट और ओके करके यहाँ से ये खत्म हो जाएगा। वापस यहाँ करेंगे ऐड न्यू, और ऐड न्यू थीम का जो नाम है, बहुत सारी थीम्स यहाँ ऑलरेडी आपको मिल जाएंगी, लेकिन बात करते हैं तो आप स्क्रॉल डाउन करके एक जाकरा करके थीम है उसे आप या तो ऐड कर लेंगे या फिर आप सर्च कर लेंगे, जैसे दिखा रहा है यहाँ से। तो यहाँ इस पर क्लिक करेंगे तो इस पर इंस्टॉल पर क्लिक करेंगे। जैसे इंस्टॉल करेंगे तो यहाँ कम्प्लीटली जो इंटरफेस है हमारा इसका, इस थीम का लुक ऐड हो जाएगा। लेकिन इसमें करना क्या है, इसे अभी यहाँ से एक्टिवेट भी करना है। जैसे एक्टिवेट हो जाएगा तो आपका यहाँ दिखा रहा है इस प्रकार से, लेकिन ये एक्टिवेट तो हो चुका है, बट यहाँ क्या करना है आपको, यहाँ इस पर क्लिक और क्लिक करके यहाँ से कर देंगे हम डिलीट पर क्लिक। जो फालतू का जो वर्ड आपका दिखा रहा है थीम्स उसे यहाँ से डिलीट कर देंगे। अब दिखा रहा है ऐसे, तो आप यहाँ इस पर क्लिक करेंगे कस्टमाइज़ पे। जैसे आप इस कस्टमाइज़ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ ऑप्शन खुल कर आएगा आपका इंपोर्ट का। तो बैक कर लेता हूँ, दरअसल अभी यहाँ से ऑप्शन आना चाहिए था आपका इंपोर्ट का। यहाँ जैसे बैक करता हूँ, यहाँ से बैक कर लेंगे और बैक करके वापस अगर हम आते हैं तो यहाँ ऑप्शन शो कराता है ये ये इस पर क्लिक करेंगे गेट स्टार्टेड विद जाकरा, इस पर क्लिक करेंगे तो ये प्रोसेसिंग होने के बाद यहाँ ऑप्शन आएगा इंपोर्ट का। जैसे हम इंपोर्ट पर क्लिक करते हैं तो जो हमारी कम्प्लीटली जो वेबसाइट है इंपोर्ट हो जाएगी, यानी ये वाली दिखा रहे देखो ये, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ इंपोर्ट का ऑप्शन शो करा रहा है, यानी इंटरफेस आपका ये रहेगा। और जैसे इंपोर्ट करेंगे तो ये कम्प्लीटली इंपोर्ट होने के बाद आपका जो वेबसाइट का लुक है वो चेंज हो जाएगा। तो अब यहाँ दिखा रहा है इंस्टॉलिंग, जैसे ही कम्प्लीटली हो जाएगा तो इसका लुक चेक करेंगे। फिलहाल चेक करते हैं, राइट क्लिक करके रिलोड करते हैं तो उसका लुक ऐसा हुआ है अभी। लेकिन हमें कम्प्लीटली लुक कैसा करना है, जैसे दिखा रहा है प्रीव्यू। लेकिन जब कम्प्लीटली इंपोर्ट हो जाएगा यानी डन हो जाएगा यहाँ से, तो इसका जो लुक है वो चेंज हो जाएगा। तो ये फाइनली जो आपकी रेडीमेड आपके जो थीम्स हैं वो यहाँ पर इनेबल हो जाएंगी। और बाकी ऑप्शंस को कैसे कैसे धीरे धीरे हम करेंगे बताऊंगा इसमें कैसे करना है आपको। यहाँ आपको कम से कम पाँच से सात मिनट या दस मिनट आपको वेट करना पड़ेगा, क्योंकि इसमें इंपोर्ट होने में थोड़ा टाइम लगेगा। जैसे यहाँ कम्प्लीटली इंपोर्ट हो जाएगा तो यहाँ दिखा भी देगा कि कम्प्लीटली हो चुका है और आप you can see live preview. तो यहाँ ऑप्शन आएगा लाइव प्रीव्यू का। जैसे लाइव प्रीव्यू का ऑप्शन आ जाएगा यानी लाइव वेबसाइट, तो ऑटोमेटिकली आपकी जो वेबसाइट है वो कम्प्लीटली कन्वर्ट हो जाएगी इस वेबसाइट के लुक में।
जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर दिखा रहा है लाइव प्रीव्यू, तो इस पर क्लिक करेंगे या तो या फिर आप यहाँ क्लिक करेंगे और राइट क्लिक करके रिलोड कर लेंगे तो आपका जो वेबसाइट का जो लुक है कम्प्लीटली इस प्रकार से रेडी हो चुका है। अब यहाँ दरअसल क्या है, अदर लैंग्वेज में कुछ लिखा हुआ है लेकिन हमें ये चेंजेस करने पड़ेंगे। तो यहाँ चेंज कैसे करेंगे बताऊँगा आपको कम्प्लीटली कैसे चेंज करना है। तो इस प्रकार से ऑलरेडी कुछ फ़ोटोज़ इंसर्ट इंसर्ट हो रखे हैं तो आपको ये चेंज करने पड़ेंगे। यहाँ दिखा रहा है इस प्रकार से कोई लिंक में यहाँ कोई ऑप्शन नहीं है और यहाँ ऑलरेडी जो लेटेस्ट पोस्ट दिखा रहा था इन्हें चेंज करेंगे। बाकी बात करते हैं यहाँ पे ये चेंज तो कम्प्लीटली हो चुका है, बट हमें करना क्या है, जो यहाँ अपने अकॉर्डिंग जो लिखना है वो चेंज कर लेंगे। लेकिन मैं यहाँ से अपनी जो पहली वेबसाइट मैंने बना रखी है वहाँ से कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट करता रहूँगा जस्ट समझाने के लिए। लेकिन बात करते हैं तो यहाँ दिखा रहा है एजेंसी थ्री, तो वापस आते हैं यहाँ पर, तो वापस आएंगे यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ क्लिक करेंगे अपने वेबसाइट्स के सेटिंग्स पे जाएंगे। यानी ये जो आपका डैशबोर्ड है, जो आपका वर्डप्रेस का डैशबोर्ड है, यहाँ क्लिक करके अब जाएंगे यहाँ से सेटिंग्स पे और यहाँ दिखा रहा है आपका नाम। तो नाम किस नाम से आप रखना चाहते हैं तो आप यहाँ सेट कर देंगे वेबसाइट का टाइटल क्या है। तो मैंने यहाँ से दिया पैसिफाई कार्ट। तो पैसिफाई कार्ट लिखने के बाद यहाँ दिखा रहा है जस्ट अ टैगलाइन। तो आप टैगलाइन यहाँ अपने अकॉर्डिंग जो लिखना चाहते हैं लिख सकते हैं, यानी परचेज ऑनलाइन। परचेज ऑनलाइन लिखते ही आपका यहाँ पर शो कराएगा इस प्रकार से टैगलाइन। तो मैंने यहाँ पर इसे कर दिया इस प्रकार से। अब यहाँ दिखा रहा है कि आपकी जो एडमिनिस्ट्रेशन ईमेल एड्रेस है ये है। अब दिखा रहा है मेंबरशिप एनीवन कैन रजिस्टर, तो यहाँ इस पर भी चेक कर देना है आपको। और यहाँ जो दिखा रहा है न्यू यूज़र डिफ़ॉल्ट रोल, तो सब्सक्राइबर रहेगा, ठीक है। यहाँ क्लिक करेंगे जैसे और यहाँ सेव चेंजेस पर क्लिक कर देंगे। जैसे सेव चेंजेस करेंगे तो आप देख पाएंगे राइट क्लिक करके जब रिलोड करेंगे तो यहाँ जो नाम है वो चेंज हो जाएगा पैसिफाई कार्ट। जो पहले दिखा रहा था यहाँ पर एजेंसी थ्री, तो यहाँ अब आ चुका है पैसिफाई कार्ट। यहाँ क्लिक करेंगे वापस आएंगे और वापस आने के बाद यहाँ देखेंगे इस प्रकार से। नेक्स्ट यहाँ दिखा रहा है आपका राइटिंग, तो राइटिंग पर क्लिक करेंगे तो दिखा रहा है इस प्रकार से ये पोस्ट है। तो यहाँ ये ऑलरेडी डिफॉल्ट है, बताऊंगा कैसे चेंज करेंगे इसे भी, तो इसकी फिलहाल तो जरूरत नहीं है। लेकिन नीचे आते हैं यहाँ पर, यहाँ दिखा रहा है आपका रीडिंग में, तो रीडिंग में कुछ ऑप्शन इस प्रकार से हैं। तो ये होम पेज, ब्लॉग, ये सब कुछ आपका ठीक है। लेकिन आप वापस यहाँ बैक करते हैं तो यहाँ आपका दिखा रहा है परमा लिंक। परमा लिंक पर क्लिक करेंगे तो क्लिक करते हैं यहाँ पर दिखा रहा है यहाँ पर पोस्ट, यहाँ तो हम कर देंगे पोस्ट नेम के अकॉर्डिंग। जैसे यहाँ क्लिक करेंगे तो ये जो आपकी जितनी भी पोस्ट आप पब्लिश करेंगे उसके अकॉर्डिंग जो लिंक रहेगी इस प्रकार से रेडी हो जाया करेगी। तो अब यहाँ क्लिक करके इसे सेव चेंजेस पे फिर से क्लिक कर देंगे, आपको बाकी करने की ज़रूरत नहीं है। अब बैक करते हैं तो देखो यहाँ पर आपका जो कम्प्लीटली है तो चेंज हो चुका है यहाँ पर नाम। अब मुझे यहाँ पर क्या करना है, जो दिखा रहा है यहाँ पर जाकर यही नाम चेंज करना है, प्लस ये सब चेंजेस करने हैं। तो पहले हम वेबसाइट्स के हेडर और फुटर एरिया को चेंज कर लेते हैं। जैसे हेडर ये एरिया है और नीचे हमारा फुटर एरिया है, तो ये चेंजेस पहले कर लेते हैं, क्योंकि हेडर फुटर दोनों जितने भी हैं ये हेडर फुटर जो जितने पेजेस हैं सब में ये शो कराएगा। तो वापस आपको जाना है यहाँ पर और वापस आने के बाद ऑप्शन शो करा रहा है कस्टमाइज़ का, ये है हेडर फुटर को चेंजेस करने के लिए। तो कस्टमाइज़ पर क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिकली इंटरफेस आएगा इस प्रकार से। अब आपको करना क्या है, यहाँ पर कुछ आपके पास एक तो लोगो होना चाहिए, तो यहाँ लोगो लाने के लिए क्लिक करेंगे।
अब मैं क्लिक करता हूँ, यहाँ से दरअसल दिखा रहा है, इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करते ही यहाँ दिखा रहा है इस प्रकार से। अगर आपको टाइटल यहाँ शो कराना है तो यहाँ शो करा रहा होगा आपका शो कराने के लिए टाइटल को। तो जैसे इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ दिखा रहा है यहाँ पर। अगर मुझे यहाँ पर इन्हें हटाना है तो मैं यहाँ से इसे रिमूव लोगो पर क्लिक करके यहाँ से इसको हटा दूंगा। यहाँ से ये हटने का आपको दिखा रहा होगा यहाँ पर कि टाइटल आपका क्या है, तो यहाँ टाइटल आपको रखना है तो ये रख लेंगे यहाँ से। अब वापस अगर आपको आइकन चेंज करना है या कुछ आपको चेंज करना है, यहाँ पर दिखा रहा है सेट आइकन, तो यहाँ इस पर क्लिक करेंगे और जो वेबसाइट का आइकन आपके पास होता है यहाँ लगा लेंगे। क्योंकि यहाँ पर इससे क्या होगा क्या कि आपका जो आइकन है जो वो लग जाएगा। तो जैसे मैं आपको दिखाता हूँ आइकन लगा के, इसमें आइकन मेरे पास होंगे अगर, तो मैं आइकन ऐड करता हूँ, ये आइकन माना हो गया। लेकिन ये आइकन दरअसल अलग टाइप का है, तो मैं यहाँ से इसे कॉपी कर लेता हूँ। इसे कॉपी करके और राइट क्लिक करके मैं यहाँ पेस्ट करता हूँ, मतलब डबल, क्योंकि मुझे एक एक्स्ट्रा कॉपी चाहिए, तो इसके लिए मैंने ऐसा कर लिया। क्योंकि मैं एक तो चाहिए मुझे सेम साइज़ का और एक मुझे चाहिए छोटा यहाँ से। तो यहाँ करेंगे क्लिक और ओपन करेंगे और यहाँ कर लेंगे हम माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस पिक्चर मैनेजर पर क्लिक करेंगे और इसे यहाँ से एडिट पिक्चर पर क्लिक करके और इसे क्रॉप कर लेंगे। और यहाँ क्रॉप करने के बाद इस प्रकार से जब इसे क्रॉप करेंगे तो हमें सिर्फ ओनली इतना लोगो ही चाहिए फिलहाल यहाँ के लिए, तो इसे हम सेव कर लेंगे। सेव करने के बाद जो आपका लोगो है इसकी कटिंग यहाँ पर हो जाएगी। तो ओपन करेंगे, तो ओपन करते ही यहाँ पर हम करेंगे सेलेक्ट। अब इसका यूज़ क्या होता है, इसका यूज़ ये होगा जैसे आपकी कोई वेबसाइट को सर्च करेगा तो जैसे आपके ब्राउज़र में इस प्रकार से आइकन शो करेगा, इसका यूज़ ये है। तो आपको करना है क्या है, इसे थोड़ा सा और थोड़ा लार्ज कर लेना है अपने अकॉर्डिंग, अगर आप कर पा रहे हैं इसे एडजस्ट जितना कर पा रहे हैं यहाँ पर, यानी आपको आइकन थोड़ा छोटा करना पड़ेगा। तो यहाँ मैं कर दूंगा, इसे आपका दिखा रहा क्रॉप इमेज, तो इस पर क्लिक कर लेंगे। अगर आपको स्किप करना क्रॉपिंग तो आपको स्किप करने का आप देख पा रहे हैं कि जो कस्टमाइज है इस प्रकार से शो करा रहा है। अगर हम इसे लॉन्च कर देते हैं, यानी स्टार्ट करते हैं, पब्लिश करते हैं, तो जब भी इसे हमारी वेबसाइट को कोई सर्च करेगा, मैं एक नए पेज में ओपन कर लेता हूँ। जैसे यहाँ से पैसिफाई कार्ट क्लिक करेंगे, Pacify cart dot com, तो जैसे सर्च करेंगे तो सर्च बार में क्या होगा, यहाँ पर हमारा एक लोगो शो कराएगा। यहाँ लोगो, ये लोगो शो करा रहा है इस प्रकार से, यहाँ लोगो शो कराया करेगा। इस प्रकार से हमारा नाम भी आ रहा है, प्लस यहाँ लोगो आ गया है। अब वापस में आते हैं तो यहाँ मुझे अब क्या करना है, नीचे आना है, तो नीचे कुछ चेंजेस करने हैं। तो जहाँ जहाँ मुझे कुछ चेंजेस करने हैं हेडर फुटर में, तो पहले यहाँ हेडर फुटर को चेंज कर लेता हूँ मैं यहाँ पर। तो यहाँ दिखा रहा है इस प्रकार से जाकर, तो यहाँ क्लिक करेंगे और क्लिक करके यहाँ से इसको भी चेंज कर लेंगे। तो गॉट it पर क्लिक करेंगे, दिखा रहा है, और यहाँ करेंगे इसको चेंज, तो यहाँ दिखा रहा है अपलोड पर क्लिक करेंगे। और जो आपके पास फोटो है, जो मैंने लार्ज थोड़ा सा साइज़ अलग था, डिफरेंट साइज़, इसका जो लुक है वो आपका साइज़ है वो कुछ अलग है। तो आपको ध्यान रखना है साइज़ कितना बताऊँगा, कितना साइज़ इसका है। तो जैसे दिखा भी रहा है एक हज़ार एक सौ आठ, एक सौ आठ मेगा मतलब आपका पिक्सल इंटू उनचास, तो इस पिक्सल के अकॉर्डिंग आपको ओपन कर लेना है। और जैसे यहाँ क्लिक करेंगे तो आपका जो लोगो है यहाँ शो करा देगा, ये इस प्रकार से लोगो आ जाएगा। अब यहाँ कुछ आपको लिखना है तो आप यहाँ क्लिक करेंगे और इसे रिमूव करने के बाद अपने अकॉर्डिंग जो लिखना चाहें लिख सकते हैं। जैसे लिखा Pacify cart dot com is a e commerce, यहाँ लिखेंगे e commerce website, ये प्लेटफॉर्म टू परचेज ऑनलाइन प्रोडक्ट, इस प्रकार से मैंने कुछ यहाँ पर लाइन लिख दी है। तो आपको अपने अकॉर्डिंग जो यहाँ शो कराना है वो अपने अपने अकॉर्डिंग शो करा देंगे, तो वो यहाँ पर अपडेट होकर आ जाएगा। अब यहाँ दिखा रहा है लेटेस्ट पोस्ट, तो इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ जस्ट दिखा रहा है click to edit this widget, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ दिखा रहा है इस प्रकार से। आपको यहाँ जो चेंजेस करने हो तो यहाँ से इसे, मुझे दरअसल इसकी ज़रूरत नहीं है तो इस यहाँ से मिटा देंगे। यहाँ से अगर आपको पूरा डिलीट करना है तो यहाँ से डिलीट कर सकते हैं, और आपको ओनली सिंगल मिटाना था तो आप सिंगल मिटा सकते हैं वापस। तो मैं यहाँ से कंट्रोल जेड करता हूँ, जैसे अभी ये इस प्रकार से वापस आ जाएगा। तो इसमें वापस चेंज कर लेंगे तो हमको कैसे चेंज करेंगे यहाँ से, लेकिन फिलहाल हमें इसकी चेंज नहीं करना है, फिलहाल बैक करके आना है और बैक करके यहाँ से, अच्छा इसे बैक करके यहाँ से आना है और यहाँ हमारी जो कैटेगरी है इस प्रकार से शो करा रहा है। तो मुझे इतना ही पहले पब्लिश कर देना है और दोबारा मैं बैक करके आऊँगा। अभी इसमें कुछ चेंजेस करना था मुझे, तो मैं चेंजेस करूँगा फिर से क्लिक करके यहाँ से, और यहाँ करेंगे हम कस्टमाइज़ पे वापस क्लिक करने के बाद यहाँ आपको ध्यान रखना है कि एक्स्ट्रा कुछ एडिट नहीं करना है, क्योंकि अगर आप डबल क्लिक करते हैं कहीं पर तो कुछ ऑप्शंस इनेबल हो जाते हैं और वो आपको ध्यान रखना है कि साथ के साथ अपनी जो वेबसाइट है उसे साथ के साथ एडिट करते रहना है और साथ के साथ आपको पब्लिश करते रहना है यहाँ से, ताकि एक भी अगर आपका स्टेप गलत फॉलो कर, कर, करते हैं तो आप यहाँ से बैक भी कर सकते हैं ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। तो यहाँ से क्लिक करेंगे इस पर और क्लिक करने के बाद आपका दिखा रहा है इस प्रकार से। तो यहाँ मुझे क्या करना है, यहाँ पर जो ये ब्लॉक आर्ट दिखा रहा है इसको मिटा देना है यहाँ से, इसकी ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर मुझे लिखना है अपने वेबसाइट का नाम, यानी जिसने इसे जिसे बनाया है, तो पैसिफाई कार्ट लिख दो या जो भी लिखना है आप अपने अकॉर्डिंग लिख लेंगे। तो दिखा रहा है यहाँ से कॉपीराइट 2023 पैसिफाई कार्ट और powered by Pacify cart dot com. इस पर का जो भी आपको लिखना है वो लिख लेंगे यहाँ से। लिखने के बाद ये आपका यहाँ से आ चुका है। अब मुझे यहाँ पर करेक्शन करना है कॉन्टैक्ट अस में, इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ से इसे और जो भी आपका जो फ़ोन नंबर है यहाँ लिखाएंगे, जो आपको यहाँ दिखाना है यहाँ पर, तो यहाँ लिख देंगे आप नाइन वन और जो भी फ़ोन नंबर आपके पास है अपना यहाँ पर शो करा देंगे। ऐसे यहाँ लिखेंगे तो आप यहाँ से इसे चेंज करेंगे, यानी इस पर ईमेल पे क्लिक करके यहाँ से इसे मिटा देंगे। जो भी आपकी ईमेल आईडी है इसे me at the rate Pacify cart Pacify cart dot com और आपको दूसरी ईमेल आईडी ऐड करना तो ऐसे ही कर लेंगे ऐड। यहाँ आपको लिखना है एड्रेस, जो भी एड्रेस है तो मैं यहाँ लिखूंगा इसे एड्रेस, लोकेलिटी जो भी है तो यहाँ लिखेंगे एड्रेस, लिखा से एड्रेस एग्जांपल कुछ भी मैं यहाँ पर शो कराता हूँ एग्जांपल, ये आ गया एड्रेस।
आपका जो ओपनिंग टाइम है वो कितने बजे से कितने बजे तक है, मंडे टू फ्राइडे, तो आप यहाँ अपने अकॉर्डिंग कर लेंगे चेंज। वापस यहाँ कुछ चेंजेस करना है तो बताऊँगा यहाँ कैसे चेंजेस करेंगे। तो अभी यहाँ भी चेंजेस करना था मुझे, फिर से बिना फालतू के यहाँ क्लिक हो गया तो इस प्रकार से दोबारा से पोस्ट पोस्ट खोल कर आ गई है। तो मुझे यहाँ से इसे हटाना पड़ेगा, जो हेलो वर्ल्ड लिखा हुआ आ रहा है मुझे ये हटाना है। तो मैं वापस पहले से पब्लिश कर लेता हूँ और बैक करके आएंगे जस्ट अभी यहाँ से जब पब्लिश हो जाएगा फाइनली तो बैक करेंगे यहाँ से, इसे बैक कर लेंगे तो वापस जाएंगे हम इस वर्डप्रेस पर क्लिक करेंगे, डब्लू पे क्लिक करके हम जाएंगे तो यहाँ दिखा रहा होगा पोस्ट, इस पोस्ट में क्लिक करेंगे तो यहाँ दिखा रहा है हेलो वर्ल्ड, इसको मुझे डिलीट करना है तो इसकी ज़रूरत नहीं है। यहाँ करेंगे डिलीट तो ये डिलीट हो जाएगा इस प्रकार से। वापस अगर आप आते हैं तो यहाँ दिखाएगा विजिट वेबसाइट पर क्लिक करेंगे और वापस हम यहाँ देखें तो मैं फिर से करता हूँ कस्टमाइज़, तो यहाँ जो हमारा फालतू का ऑप्शन आ रहा था हेलो वर्ल्ड का वो अब यहाँ से रिमूव हो चुका होगा, जो कि बिना फालतू के उस पर क्लिक होने से एक नया पेज खुल जा रहा था। तो अब यहाँ हेलो वर्ल्ड नहीं आएगा, यानी मैंने उसे हटा दिया यहाँ से। अब इस प्रकार से तो डन हो गया है। अब नीचे का जो काम करना था हम कर चुके हैं। अगर मुझे यहाँ कुछ ऐड करना है तो इस पर क्लिक करेंगे, मुझे अगर कुछ ऐड करना है तो यहाँ क्लिक करेंगे और ऐड करना क्या है तो मैं यहाँ करूँगा मेन्यू, तो यहाँ दिखा रहा होगा मेन्यू, तो यहाँ नेविगेशन मेन्यू, इस पर क्लिक कर देंगे। अब इसका नाम यहाँ दिखा रहा है इस प्रकार से, तो मेन मेन्यू, और इसका जो टाइटल है वो रख लेंगे कि किस नाम से आपको रखना है, तो यहाँ रख सकते हैं अपने अकॉर्डिंग, जैसे साइड मेन्यू, तो मैंने लिख लिख दिया मेन मेन्यू, इस प्रकार से दिखा देगा मेन्यू। लेकिन अगर आपको यहाँ नहीं देना है इसका नाम तो यहाँ से मिटा देंगे, इसकी ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ मैंने इसे हटा दिया। तो होम, अबाउट, शॉप और ब्लॉग और कॉन्टैक्ट अस, यानी जो ऊपर पेजेस में आपके नेविगेशन बार है, आपका जो ये नेविगेशन है इसे बोलते हैं नेविगेशन बार। तो ये नेविगेशन है तो ये नीचे भी ऐड हो गया है एडिशनल इस प्रकार से वर्टिकल सिस्टम में है। तो यहाँ पर हम इसे कर देंगे पब्लिश। पब्लिश करने के बाद यहाँ तक तो हमारा डन हो चुका है। अब वापस हम आते हैं पेजेस को एडिट करने के लिए, तो हम पेज को एडिट करेंगे। तो यहाँ पहले बैक कर लेते हैं और बैक करने के बाद अगर हम बात करें तो यहाँ हमारा जो ब्लॉग है वो इस प्रकार से है, लेकिन ब्लॉग में क्या है ये अनकैटेगराइज लिखा हुआ है, तो मुझे एक तो ये हटाना है। तो वापस यहाँ जाएंगे हम डब्लू पर क्लिक करेंगे, इस डब्लू पे क्लिक करने के बाद हम जाएंगे वापस यहाँ पर दिखा रहा होगा पोस्ट पर क्लिक करेंगे। जब पोस्ट पर क्लिक करेंगे तो दिखा रहा है यहाँ पर कैटेगरीज, तो इस पर क्लिक करेंगे। और जो कैटेगरी है तो मैं यहाँ से करूँगा इस पर एडिट पर क्लिक। जैसे मैं एडिट पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ कैटेगरी देनी है लेटेस्ट पोस्ट, तो यहाँ से कर दिया लेटेस्ट पोस्ट या इस प्रकार से नाम दे दिया। तो यहाँ पर जो आपका स्लग है ये भी हम कर देंगे सेम लेटेस्ट पोस्ट इस प्रकार से, और मैंने यहाँ कर दिया विदाउट स्पेस, और यहाँ कर देंगे हम अपडेट। जैसे अपडेट करेंगे तो हम अपने पेज को देख पाएंगे। जब मैं एक नए पेज यहाँ खोल रखा हूँ, यहाँ देख लेते हैं आपका ब्लॉग में, तो यहाँ इस बार की जो कैटेगरीज थी वो लेटेस्ट पोस्ट यहाँ हो चुकी है। अब इसमें कुछ चेंजेस करने हैं तो पहले हम एक एक करके आते हैं, होम पेज को एडिट कर लेते हैं। तो होम पेज को एडिट करने के लिए यहाँ दिखा रहा है think different and make different, तो यहाँ आपको अपना फोटो लगाना है और प्लस यहाँ आपको जो ये क्लिक हो रखा है देखो यहाँ से ये चेंजेस करने हैं। यहाँ पर जो लिखा हुआ है आपको ये चेंज करना है, तो मैं यहाँ से क्या कर लेता हूँ, इसको वापस आते हैं यहाँ पर और अपने पेज पे जाने के लिए हम क्या करेंगे, फिर से करेंगे विजिट साइट पे और यहाँ कर देंगे हम सीधा, यहाँ दिखा रहा है एडिट पेज। जैसे यहाँ क्लिक करेंगे तो हम ऑटोमेटिक होम पेज को एडिट करने वाले मोड पर आ जाएंगे। तो इस प्रकार से दिखा रहा है, यहाँ आ गया, नेक्स्ट कर लेंगे, यहाँ से नेक्स्ट कर लेंगे, यहाँ से गेट स्टार्टेड कर लेंगे यहाँ से, और ये आ गया इस प्रकार से प्रीव्यू। तो मुझे यहाँ जो भी चेंजेस करने हैं तो मैं यहाँ इस प्रकार से चेंज कर सकता हूँ। तो दरअसल मुझे यहाँ से क्या करना है, इसे मिटा देना है और यहाँ जो लिखना है दिस इज़ ए पैराग्राफ, तो एक हम अपनी जो ओरिजिनल वेबसाइट है मैं वहाँ से कॉपी कर लेता हूँ इस सारे पेजेस को यहाँ से। ये हमारी मेरी ओरिजिनल वेबसाइट है जिस पर मैं काम कर रहा हूँ, तो मुझे यहाँ से कॉपी कर लेना है इसे, और कॉपी करने के बाद मैं यहाँ पर अपने इस जहाँ मुझे पैराग्राफ शो कराना है मैं यहाँ पेस्ट कर लूँगा इसे। इसे पेस्ट करेंगे तो ये कम्प्लीटली हो गया। अब आते हैं यहाँ पर, तो मुझे इस गेट स्टार्टेड पर क्लिक करके कुछ जोड़ना है तो इस पर क्लिक करेंगे, लेकिन जोड़ने के लिए दिखा रहा है आपके जो यूआरएल है वो जोड़ने के लिए। तो हमारी जो यूआरएल है वो पेज हमारा दिखाता हूँ कौन सा पेज है हमारे, ये हमारे पेजेस खुले हुए हैं। तो जैसे हम यहाँ करते हैं कॉन्टैक्ट पर क्लिक, तो कॉन्टैक्ट पर क्लिक करते ही ये खुल कर आएगा कॉन्टैक्ट वाला पेज, ये आ गया कॉन्टैक्ट वाला पेज। तो यहाँ फिलहाल अभी मैंने इसे एडिट तो करा नहीं है, लेकिन इसकी जो लिंक है वो ये है। तो यहाँ से यहाँ तक सेलेक्ट करेंगे, यहाँ से यहाँ तक सेलेक्ट करेंगे और यहाँ कर लेंगे हम इसे कॉपी। कॉपी करके वापस अपने पेज में जाएंगे और जहाँ हमें इसे पेस्ट करना है तो यहाँ हम कर लेंगे पेस्ट, और पेस्ट करते ही इसे हम कर लेंगे नेक्स्ट यहाँ से आगे। तो नीचे आएंगे वापस, यहाँ दिखा रहा है इस प्रकार से। तो यहाँ मुझे जो चेंजेस करने हैं, अब आते हैं इसे चेंज करने के लिए। तो यहाँ मैं मिटा कर इसे चेंज कर दूंगा, इसे मुझे मिटा देना है और इसे भी मुझे यहाँ से रिमूव कर देना है। और इन दोनों में मुझे जो लिखना है इसके लिए हम आते हैं अपनी ओरिजिनल वेबसाइट पे, यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ मैं। तो ये जैसा लिखा हुआ है यहाँ से अ सक्सेसफुल वेबसाइट, तो यहाँ मैं यहाँ से यहाँ तक सेलेक्ट करके, यहाँ से लेकर यहाँ तक सेलेक्ट करके इसे कॉपी कर लूँगा मैं। कॉपी करके यहाँ से और यहाँ जाएंगे हम अपने जिस वेब पेज में हमें ऐड करना है तो यहाँ क्लिक करेंगे और यहाँ भी हम कर लेंगे पेस्ट। सेम इस प्रकार से ऐड कर लेना है। तो हमें जो लाइन लिखनी है आपको वो अपने अकॉर्डिंग यहाँ लिख लेना है। मैं दरअसल यहाँ से कॉपी कर रहा हूँ क्योंकि काफ़ी टाइम लगेगा लिखने में, तो मैं कॉपी करके यहाँ कर लेता हूँ पेस्ट इसमें यहाँ पर। तो ये हमारा पेज हो गया पेस्ट यहाँ पर। अच्छा, यहाँ पर जो जाकर लिखा हुआ है इसे रिमूव करना है, तो मैं यहाँ से लिखा हुआ है Pacify Technology private software limited यहाँ से, तो मैं यहाँ से रिमूव करके इसे कॉपी करके मतलब और यहाँ करता हूँ रिमूव इसे, इसकी ज़रूरत नहीं है, तो यहाँ से हम इसे मिटा देंगे। लेकिन आपको डबल क्लिक नहीं करना है, ध्यान रखना आपको सिंगल क्लिक से ही काम करना है यहाँ पर। इस प्रकार से ये ऐड हो गया। अब फोटो चेंज करना है तो यहाँ क्लिक करेंगे और यहाँ आप रिमूव या रिप्लेस इमेज पर क्लिक करके यहाँ से ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं फिलहाल इसको रहने देता हूँ, आगे ऐड करूँगा मैं। तो यहाँ आते हैं, इस प्रकार से कुछ अदर लैंग्वेज में कुछ लिखा हुआ है, इसे यहाँ से मिटा देंगे, इसकी ज़रूरत नहीं है। लेकिन यहाँ लिखना क्या है तो आप अपने अकॉर्डिंग लिखेंगे अपने पोर्टफोलियो के बारे में। तो जो मेरा पोर्टफोलियो है वो ये है, तो मैं यहाँ से लिखता हूँ पोर्टफोलियो के बारे में, इस प्रकार से एक लाइन है, तो ये लाइनों को कॉपी कर लेंगे और यहाँ पर आके फिर से मैं पेस्ट कर लेता हूँ इस प्रकार से।
अब यहाँ दिखा रहा है इस प्रकार से, फिर नीचे आ गए प्लान एंड प्राइसिंग पे, तो यहाँ क्लिक करेंगे तो यहाँ से मैं प्लान एंड प्राइसिंग में क्या लिखना चाहते हैं, देखो दिखा रहा है इस प्रकार से, इस यहाँ से मैं कॉपी कर लूँगा, are you are C X professional. तो यहाँ से यहाँ तक कॉपी करके और वापस यहाँ जाएंगे और यहाँ भी इसे भी हम इसे मिटाकर पेस्ट कर देंगे। यहाँ से जैसे पेस्ट करेंगे तो इस प्रकार से ये ऐड हो जाएगा। अब आते हैं यहाँ पर, तो यहाँ तो अभी ठीक है, फिलहाल इसमें बाद में चेंज करेंगे, इसकी अभी ज़रूरत नहीं है। अब आते हैं यहाँ पर मीट our team इस प्रकार से दिखा रहा है। तो यहाँ क्या करना है मुझे, यहाँ जो टीम वाली लाइन है मैं इसे कॉपी कर लूँगा यहाँ से यहाँ तक सेम। जब यहाँ से यहाँ तक सेलेक्ट करके इसे कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद यहाँ आते हैं और यहाँ हम कर लेंगे पेस्ट सेम इसी प्रकार से। अब माना हमें टीम मेंबर्स की कुछ फ़ोटोज़ यहाँ ऐड करने हैं, उनके नाम लिखने हैं, तो यहाँ क्लिक करेंगे। क्लिक करते हैं हमारे पास फ़ोटो होना चाहिए, तो दरअसल मैं एक फ़ोटो को यहाँ पर क्रॉप कर लेता हूँ। तो यहाँ से करते हैं मिनिमाइज़, यहाँ करते हैं मिनिमाइज़, और यहाँ दरअसल फ़ोटो जो भी हमें लगाना होगा तो हमारे पास फ़ोटो होना चाहिए। तो यहाँ राइट क्लिक करके मैं यहाँ से करता हूँ ओपन, ओपन विद में करेंगे यहाँ से माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस पिक्चर मैनेजर पर क्लिक करेंगे। क्लिक करेंगे यहाँ से एडिट पिक्चर पे, और यहाँ जितना हमें क्रॉप करना है साइज़ यहाँ से क्रॉप कर लेंगे अपने अकॉर्डिंग, जितना आप वहाँ अपलोड करना चाहते हैं उतना यहाँ पर अपलोड कर लेंगे, यानी क्रॉप इस प्रकार से। और मुझे इतना करने के बाद इसे क्रॉप कर देना है। यहाँ से क्रॉप करने के बाद यहाँ क्लिक करेंगे और यहाँ करेंगे हम सेव एज पर क्लिक। जैसे हम सेव एज पर क्लिक करते हैं तो उसका नाम हम चेंज कर लेंगे। तो मैंने यहाँ से कर दिया न्यू फोटो एग्जाम्पल, या न्यू पर क्लिक करके सेव कर दिया। लेकिन यहाँ से क्लोज करेंगे और डोंट सेव करेंगे, यानी जो ओरिजिनल फोटो है वो ऐसा ही रहना चाहिए। यानी ये तो हो गया ओरिजिनल, ये है डुप्लीकेट जो हमने अभी कॉपी किया है। अब वापस हम अपने गूगल अपने पेज पर जाएंगे और यहाँ क्लिक करके पहले रिमूव बिजी पर जाकर अपना इसका जो फोटो का बैकग्राउंड है वो चेंज कर लेंगे, क्योंकि ये थोड़ा सा ऑकवर्ड सा लग रहा है, तो यहाँ से हम चेंज कर लेंगे इस प्रकार से। अपलोड इमेज पर क्लिक करेंगे और यहाँ जो फोटो है वो डाउनलोड में है और न्यू वाली फाइल यहाँ से क्लिक, क्लिक करके अपलोड कर लेंगे इस प्रकार से। जब इसे अपलोड करेंगे यानी ओपन करेंगे तो देख पा रहे हैं यहाँ पर हम इसका जो बैकग्राउंड है एक ही मिनट में चेंज कर पाएंगे, उससे बल्कि कम, अ, टाइम में हम चेंज कर लेंगे इसका बैकग्राउंड। अब बैकग्राउंड में हमें कुछ अगर चेंज करना है लुक, तो क्लिक करेंगे एडिट पे, और एडिट पर क्लिक करने के बाद आपका दिखा रहा है बैकग्राउंड कैसे रखना है, तो आप अपने अकॉर्डिंग जो भी रखना चाहते हैं इस प्रकार से रख लेंगे। लेकिन आपको ध्यान रखना है अपने अकॉर्डिंग एक प्रोफेशनल टाइप में एक लगे तो ऐसा एक लुक कर लेना है इस फोटोज़ का। तो यहाँ इस प्रकार से बहुत सारे लुक्स हैं, तो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ कर लेंगे। तो मैंने डाउनलोड कर लिया स्पेस इस फोटो को और डाउनलोड कर लेंगे इमेज पे क्लिक करके डाउनलोड हो जाएगा। ऐसे आपके पास फोटोज़ और भी होने चाहिए। तो दरअसल मैं यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल एक डाउनलोड कर लेता हूँ। तो यहाँ से निकालते हैं यूज़र फोटो, एक फ़ोटो निकाल लेते हैं इस प्रकार से, और यहाँ पर आइकन लगाता हूँ यूज़र फोटो आइकन है इस प्रकार से। मैं यहाँ पर कोई फ़ोटो और निकालता हूँ, यहाँ पर और भी फ्लैट आइकन पर क्लिक करके यहाँ से आइकन निकल जाएंगे। और अगर आपको नहीं मिल पा रहा तो इस प्रकार से देखो यहाँ बहुत सारे फोटोज़ यहाँ आ चुके हैं, तो मैं डाउनलोड करता हूँ, इस प्रकार से डाउनलोड कर लेंगे।
यानी ये एडिशनल जो मुझे चार फ़ोटो लगाने हैं वहाँ के लिए काम आएगा, क्योंकि मेरे पास अभी एक ही फ़ोटो है तो मैं लगाने के लिए क्लोज़ कर लेते हैं। यहाँ से क्लोज़ कर लेते हैं, वापस आते हैं अपने पेज पे जहाँ हम एडिट कर रहे थे। तो एडिट करने वाला पेज जो है हमारा यहाँ है मोजिला फायरफॉक्स में। इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ क्लिक करेंगे रिप्लेस इमेज पे, और यहाँ क्लिक करेंगे अपने फ़ोटो को चेंज करने के लिए अपलोड फाइल पे, और क्लिक करेंगे यहाँ से सेलेक्ट फाइल पे, क्लिक करेंगे डाउनलोड में, और डाउनलोड में जो फाइल आपने डाउनलोड करी है जस्ट इसे ओपन कर लेंगे। जैसे ओपन करेंगे तो यहाँ सेलेक्ट कर लेंगे तो ये फ़ोटो यहाँ पर आ जाएगा। आप यहाँ अपना नाम लिखेंगे, जो भी आप अपना नाम शो कराना चाहते हैं तो यहाँ पर लिख लेना एग्जाम्पल नाम, और इस प्रकार से मैंने इसे कर दिया। तो यहाँ मुझे ये फ़ोटो को रिमूव करना है तो सेम वे मैं यहाँ से रिप्लेस कर दूंगा, लेकिन जो फ़ोटो हमारे पास है वो यहाँ से रिप्लेस कर लेंगे। लेकिन फिलहाल मैं एग्जांपल लेता हूँ यहाँ से अपलोड फाइल में और दूसरा फ़ोटो यहाँ से लगाता हूँ एग्जाम्पल ऐसे। तो ये अपलोड कर लेंगे, यहाँ से सेलेक्ट करके ये फ़ोटो चेंज हो गया। अब यहाँ पर आपको एक नाम के लिए स्पेस छोड़ देना है कि नेम आएगा यहाँ पर, और ऐसे क्लिक करना है इस पर भी नेक्स्ट क्लिक करेंगे रिप्लेस इमेज पे, और अगेन दूसरा फ़ोटो जो लगाना है वो इंसर्ट कर लेंगे सेम वे। ऐसे यहाँ से इसका जो नाम है, मैं इसके लिए नाम के लिए स्पेस छोड़ता हूँ इस प्रकार से नेम, ऐसे ही इसे भी क्लिक करके चेंज कर लेना है। आपको अपने अकॉर्डिंग जो फोटो लगाने हैं वो लगा सकते हैं। तो यहाँ कर लेंगे सेलेक्ट, इस प्रकार से इसका भी नाम चेंज कर लेंगे यहाँ से। तो यहाँ नेम दिखा दूंगा मैं इस प्रकार से। अब इसे यहाँ से नीचे आना है तो ये तो हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ दिखा रहा है क्लाइंट रिव्यू, तो क्लाइंट रिव्यू के लिए हम नीचे आते हैं तो क्लाइंट रिव्यू हमारा ये दिखा रहा है। मैं यहाँ से इस लाइन को कॉपी कर लूँगा। कॉपी करने के बाद इसे यहाँ से इस तक, सॉरी यहाँ नीचे तक इस तक कर लेंगे सेलेक्ट, कॉपी करके इसे और मैं यहाँ लगा लेता हूँ क्लाइंट रिव्यू में। ये कोई अदर लैंग्वेज में कुछ लिखा हुआ है तो इसकी हमें नीड नहीं है, तो यहाँ पेस्ट कर लेंगे। ये आप अपने अकॉर्डिंग जो वेबसाइट में लिखना चाहते हैं लिख लेंगे। अब जो क्लाइंट का रिव्यू है यहाँ लिखेंगे, तो मैं दरअसल क्या करता हूँ, क्लाइंट का रिव्यू इस प्रकार से लिखा हुआ है, customer service should not just be a department, it should be a entire company. तो यहाँ से मैं कॉपी कर लेता हूँ इसे, इस लाइन को कॉपी करके, और यहाँ आते हैं एक क्लाइंट के रिव्यू में और यहाँ कर देंगे पेस्ट। पेस्ट करने के बाद आपको यहाँ पर नाम दिखा देना है कि किस नाम से यानी क्या है, तो यहाँ एक नाम शो करा देंगे। तो मैं यहाँ फिलहाल एग्जांपल इसे इरेज करके लेता हूँ, कुछ भी एग्जांपल नाम, जैसे श्री बालाजी इंस्टीट्यूट। नेक्स्ट यहाँ पर फोटो लगाना है तो यहाँ क्लिक करेंगे जो क्लाइंट है तो रिप्लेस कर लेंगे फ़ोटो को। तो फिलहाल मैं फ़ोटो ये लगाता हूँ, सेलेक्ट कर लेंगे। ऐसे क्लिक करेंगे यहाँ से तो नेक्स्ट जो अगला क्लाइंट का जो कोई रिव्यू है तो आपके पास वो पता होगा, या फिर आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर जो लाइन लिखना चाहते हैं लिख सकते हैं। कॉपी करके यहाँ से मैं इसे भी एडिट करता हूँ, यहाँ से इसे पेस्ट कर देंगे और यहाँ पर नाम डाल देंगे जो भी नाम है। तो एग्जांपल यहाँ पर कुछ भी आपको जो नाम डालना है वो अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। मैंने कहा यहाँ से जैसे Pacify Technology और या कोई कंपनी का नाम तो कंपनी का नाम, और आपको कोई यूज़र का नाम तो यूज़र का नाम आप यहाँ से लिख सकते हैं। क्लिक करेंगे इस आइकन पे और यहाँ क्लिक करेंगे रिप्लेस इमेज पे, क्लिक करेंगे यहाँ से और जो फोटो आपको लगाना है तो आप अपने अकॉर्डिंग जो फोटो लगाना लगा सकते हैं। जैसे इसका फोटो लगाना है तो यहाँ क्लिक करेंगे, जस्ट यहाँ से अपलोड हो जाएगा इस प्रकार से फोटो। लेकिन आपको कोई और फोटो लगाना है तो अपने अकॉर्डिंग जो फोटो लगाना चाहते हैं लगा सकते हैं। तो मैं फिलहाल एग्जांपल लेकर चल रहा हूँ, यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे, ये फोटो आ गया। अब नीचे आते हैं तो ये वाला पोर्शन हम चेंज कर चुके हैं। नीचे आते हैं तो इस प्रकार से दिखा रहा है लेटेस्ट पोस्ट एंड आर्टिकल्स। तो यहाँ पर क्या करना है, मुझे इसे एडिट करना है, लेकिन इसे यहाँ से आते हैं वापस, मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ लेटेस्ट पोस्ट का जो आर्टिकल्स यहाँ दिखा रखा है, यहाँ पर जो लाइन लिखी हुई है knowledge if shared timely can only add value to our work. तो यहाँ से इस लाइन को मैं कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करके यहाँ से मैं इसमें पेस्ट कर दूंगा इस वाले लाइन में यहाँ पर। तो इस प्रकार से टोटल मैं पेजेस को एडिट ऐड करके एडिट करके यहाँ से लगा दूंगा। अब यहाँ पर क्या है, यहाँ पर दिखा रहा है a successful marketing ad for your business इस प्रकार से। तो यहाँ हमें कुछ जो भी ऐड करना है या ब्लॉग बनाना है, ये ब्लॉग बना लेंगे। लेकिन कम्प्लीटली पहले मैं ब्लॉग इसका एक जो ब्लॉग का अलग से क्राइटेरिया है मैं वहाँ एडिट करूँगा, तब मैं इसमें चेंजेस करूँगा। तो फिलहाल मुझे यहाँ कुछ चेंज नहीं करना है। तो इसके लिए हम आते हैं वापस नीचे हैव अ क्वेश्चन के नीचे, तो दिखा रहा है यहाँ से, तो इसको ना करके हम यहाँ से कर लेते हैं एडिट। फिलहाल इस वाले पोर्शन को बाद में करेंगे। तो मैं यहाँ से यहाँ तक कर लूँगा सेलेक्ट कॉपी, और कॉपी करके वापस आते हैं यहाँ पर, तो यहाँ कर लेंगे हम पेस्ट। इसको हम एडिट करके पेस्ट कर लेंगे इस प्रकार से। अब नीचे कॉन्टैक्ट अस का जो है यहाँ लिंक करेंगे, तो यहाँ लिंक करने के लिए दिखा रहा है ये ऑलरेडी किसी और वेबसाइट को ऐड कर रखा है। तो कॉन्टैक्ट अस वाला जो पेज है हमारी वेबसाइट का वो कहाँ पर है, स्पेसिफाई कार्ड में, और कॉन्टैक्ट का पेज ये है। इसको कॉपी कर लेंगे, कॉपी करके यहाँ से इस लिंक को और यहाँ कर देंगे हम पेस्ट। जब पेस्ट कर देंगे यहाँ पर तो ये लिंक हो जाएगा वहाँ से। अब आते हैं नीचे तो दिखा रहा है इस प्रकार से। तो यहाँ भी आपको क्लिक करना है फेसबुक पे। तो आपकी जो फेसबुक की जो लिंक है यहाँ आप अपने अकॉर्डिंग कर लेंगे। तो यहाँ आपको ध्यान रखना है, आपको लिंक कर देना है। लेकिन मैंने फिलहाल इसे छोड़ दिया है, मैंने यानी रिमूव कर दिया है कि जो वेबसाइट का जो ओरिजिनल लिंक थी वो चेंज कर दिया है। क्लिक करेंगे यहाँ से तो यहाँ भी आपको सेम इसे मिटा कर चेंज कर देना है अपने अकॉर्डिंग। यहाँ मैं फिलहाल ना लिख कर, और यहाँ भी आपको अपने अकॉर्डिंग जो चेंजेस करने हैं तो यहाँ चेंजेस कर लेंगे जहाँ तक आपको चेंजेस करने हैं। यहाँ मैं कर लेता हूँ इन डॉट इन, यहाँ पर क्लिक करेंगे यूट्यूब के लिए, तो आपका यूट्यूब का जो लिंक है वो आप यहाँ पेस्ट कर देंगे। तो मैं यहाँ फिलहाल इसे भी कर देता हूँ इस प्रकार से। लेकिन अगर आप, आप यहाँ अपने लिंक शेयर करते हैं तो आप यहाँ जब भी कोई क्लिक करेगा तो आपकी यूट्यूब की जो लिंक है वो ओपन हो जाया करेगी। ऐसे यहाँ क्लिक करेंगे तो यहाँ फालतू के जो लिंक है मैं उन्हें रिमूव करता हूँ, कम से कम एटलीस्ट इन्हें यहाँ से रिमूव करते हैं। अब नीचे आते हैं तो इस प्रकार से यहाँ तक तो डन हो गया। अब कुछ फोटो चेंज करना है तो फोटो भी चेंज कर सकते हैं। देखो यहाँ दिखा रहा है आइकन चेंज करने के लिए, तो आइकन यहाँ से चेंज कर लेंगे। लेकिन आपको चेंज करना है तो आप अपने अकॉर्डिंग चेंज कर लेंगे। फिलहाल मुझे इतना करना है ऐसे पब्लिश, तो पब्लिश कर देंगे यहाँ से, यानी अपडेट कर देंगे तो ये पेज हमारा अपडेट हो जाएगा।
लेकिन अब हम टारगेट करेंगे जो ब्लॉग वाला पेज है, क्योंकि हम ब्लॉग पेज एडिट करके यहाँ भी चेंज कर पाएंगे साथ के साथ। तो वापस हम आते हैं यहाँ से, ये तो हमारा अपडेट हो चुका है। अगर हम देखें इस पेज को अपडेट होके कि हमारा पेज अपडेट हुआ है नहीं, तो इस फोटो पर क्लिक करेंगे और यहाँ जो फोटो चेंज करना है तो रिप्लेस पर क्लिक करेंगे और यहाँ दिखा रहा है अपलोड पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ से जो फोटो आपके पास है तो यहाँ क्लिक करके अपलोड कर लेंगे। जैसे फोटो अपलोड करेंगे आपका फोटो यहाँ आ जाएगा और यहाँ कर ले, कर लेंगे अपडेट। जैसे अपडेट करेंगे तो आपकी जो वेबसाइट है ये जो फोटो है अपडेट हो जाएगी। चेक करेंगे यहाँ से होम पेज पे, तो अभी दिखा रहा है इस प्रकार से यहाँ पर अभी फ़ोटो नहीं आ रहा। तो मैं राइट क्लिक करके यहाँ करता हूँ रिलोड। तो जैसे यहाँ करेंगे तो यहाँ इस प्रकार शो कराना चाहिए, लेकिन अभी फ़ोटो नहीं शो करा रहा है। मैं दोबारा चेक करता हूँ कि यहाँ से अपडेट अभी हुआ है या नहीं। तो यहाँ पर फिर से करेंगे अपडेट पर क्लिक। अपडेट यहाँ हो चुका है, तो यहाँ चेक करेंगे फिर से रिफ्रेश करके, तो यहाँ फ़ोटो हमारा आ चुका है। Pacify cart डॉट कॉम पर यहाँ फ़ोटो आ गया है। अब यहाँ क्लिक करके आते हैं वापस यहाँ, तो ये देखें यहाँ इस प्रकार से जो मैंने चेंजेस करे हैं वो कम्प्लीटली चेंज हो चुके हैं। यानी कोई अगर हमारी वेबसाइट में पढ़ता है तो कम्प्लीटली पहले जो अदर लैंग्वेज लिखी हुई थी मैंने उसको चेंज करके इंग्लिश लैंग्वेज में जो लिखना था लिख दिया है। अब वापस यहाँ क्लिक करें, देखो यहाँ इस प्रकार से जो चेंजेस मैंने करने थे कर दिए हैं। ये Pacify कार्ट डॉट कॉम है और जो मेरी ओरिजिनल है वो Pacify Technology डॉट कॉम है, जहाँ से मैं डाटा को कॉपी कर रहा हूँ Pacify Technology है और जो मैं चेंजेस कर रहा हूँ यहाँ पर है। अब नीचे आते हैं तो यहाँ नीचे दिखा रहा है इस प्रकार से कम्प्लीटली रिव्यू भी कम्प्लीटली हो चुका है, ये भी ठीक है। तो यहाँ मुझे कुछ चेंजेस करने हैं जो कि पोस्ट वगैरह शो करा रहा है, क्योंकि अगर रीड मोड पर क्लिक करते हैं तो ये दूसरी वेबसाइट को टारगेट कर देगा, नहीं वहाँ खुल जाएगा। तो मुझे ये भी चेंजेस करने पड़ेंगे। तो इसके लिए हम आते हैं पहले ब्लॉग में चेंजेस कर लेंगे। तो ब्लॉग के लिए हम आते हैं ब्लॉग वाले पेज पे। तो ब्लॉग वाला पेज हमारा यहाँ पर शो करा रहा है, ये ब्लॉग वाला पेज है, बट यहाँ से एडिट ना करके हम करेंगे एडिट कहाँ बैक करके आएंगे, बताता हूँ कहाँ से करेंगे। तो फिलहाल ब्लॉग पर क्लिक रखेंगे क्योंकि ये तो टेस्टिंग पेज है। और यहाँ आते हैं ओरिजिनल एडिटिंग करने के लिए, यहाँ क्लिक करेंगे वापस। जब क्लिक करेंगे तो देखो यहाँ दिखा रहा है ब्लॉग का पेज अलग से होगा, पोस्ट में क्लिक करेंगे तो पोस्ट में दिखा रहा है आपका big seminar for your right investment, इस प्रकार से कुछ यहाँ दिखा रहा है। तो मुझे यहाँ एडिट करना है तो यहाँ क्लिक करेंगे एडिट पे, और जैसे एडिट पर क्लिक करेंगे तो आपका दिखा रहा है इस प्रकार से यहाँ आ गया। अब मुझे इसमें जो लिखना है या जो भी यहाँ चेंजेस करने हैं तो यहाँ क्लिक करके चेंजेस कर लेंगे, यानी ब्लॉग में जो डालना है। तो ब्लॉग में लाने के लिए आते हैं अपने ओरिजिनल ब्लॉग को कॉपी करने के लिए। तो यहाँ हमारा दिखा रहा है ओरिजिनल ब्लॉग यहाँ होंगे, ये ब्लॉग है एल एम एस वाला, तो यहाँ क्लिक कर लेते हैं। तो यहाँ हमें क्या करना है, एक तो हेडिंग कॉपी कर लेनी है। तो हेडिंग हमारी है एल एम एस, ये जो ये वाली लाइन यहाँ से कॉपी कर लेंगे इसको। कॉपी करके यहाँ आते हैं तो यहाँ मैं पहले पेस्ट कर लूँगा इस लाइन को, सक्सेसफुल वाली लाइन को मिटा मिटाकर यहाँ से पेस्ट कर लेंगे। तो ये लाइन हमारी आ चुकी है। अब आते हैं एल एम एस के बारे में। तो जो भी एल एम एस के बारे में है, जो लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम है, यहाँ से लेकर यहाँ तक कर लेंगे सेलेक्ट।
जितना भी लिखना है यहाँ से यहाँ तक जो भी लिखा हुआ है मैं कॉपी कर लेता हूँ पूरा ए टू जेड यहाँ तक। लेकिन आपको ध्यान रखना है जहाँ जहाँ कंपनी का नाम है वो आप अपने अकॉर्डिंग चेंज कर लेंगे। तो यहाँ क्लिक करके आते हैं वापस और यहाँ कर देंगे हम इसे पेस्ट। तो जैसे हम पेस्ट करेंगे तो ये अपडेट हो जाएगा। यहाँ पर मैं करता हूँ इसे पेस्ट। अब पेस्ट करते ही यहाँ पे दिखा रहा है इस प्रकार से, ये तो हो चुका है, लेकिन जहाँ जो चेंज करना है आपको अपने अकॉर्डिंग चेंज कर लेंगे इस प्रकार से। लेकिन बात करते हैं तो यहाँ पे आपका शो करा रहा होगा एक तो इसकी हाइपरलिंक, तो क्लिक करेंगे वापस ऊपर, यहाँ क्लिक करते ही जस्ट नोएडा पर क्लिक करते ही या फिर यहाँ प्रोवाइडर पर क्लिक करते ही यहाँ दिखा रहा होगा इसकी लिंक। तो इस लिंक में क्या करेंगे हम, या तो लिखेंगे, देखो ये जो नाम आ रहा है तो इसके लिए क्लिक करेंगे यहाँ से परमालिंक पे। तो मैं यहाँ से यहाँ तक क्लिक करता हूँ, पहले इसे कॉपी एल एम एस को कॉपी कर लेता हूँ यहाँ से यहाँ तक कॉपी करके इसे यहाँ से और यहाँ क्लिक करते हैं यू आर एल पे और इसे हम मिटाकर यहाँ पे ऑलरेडी आ गया है तो अच्छी अच्छी बात है। तो यहाँ पेस्ट कर लेंगे इस प्रकार से, इस प्रकार से आ गया। तो इसका जो यू आर एल है वो एल एम एस नाम से बन जाएगा। अब नीचे यहाँ दिखा रहा होगा इसका फोटो, तो यहाँ दिखा रहा होगा आपको फोटो फीचर्स इमेज पर क्लिक करेंगे तो ये फोटो ऑलरेडी यहाँ दिखा रहा है। तो मुझे ये चेंज करना है तो मैं यहाँ से करूँगा रिप्लेस इमेज पे, लेकिन हमारे पास फोटो होने भी चाहिए। तो यहाँ से हम वापस आते हैं और इसे एक फ़ोटो निकाल लेते हैं एल एम एस का। तो यहाँ कर लेंगे हम एल एम एस इमेजेस। तो जैसे इमेजेस करते हैं सर तो गूगल पे बहुत सारी इमेजेस ऐसी मिल जाएंगी जैसे एल एम एस दिखा रही है। अब या तो इसे आप डाउनलोड कर लीजिए, तो राइट क्लिक करके यहाँ से करेंगे हम सेव इमेज एज और यहाँ कर लेंगे हम डाउनलोड। जैसे डाउनलोड करेंगे तो डाउनलोड होने के बाद हम यहाँ क्लिक करके अपने पोस्ट में और यहाँ जो ये दिखा रहा है जस्ट यहाँ रिप्लेस पर क्लिक करेंगे और यहाँ करेंगे हम अपलोड फाइल पे और यहाँ करेंगे हम अपलोड फाइल सेलेक्ट फाइल पे। और ये जो एल एम एस वाली फाइल है इसका नाम दरअसल मैं एल एम एस करता हूँ, एल एम एस एंटर करेंगे और दोबारा क्लिक करके यहाँ से इसे ओपन कर लेंगे। जैसे क्लिक करेंगे तो ये जो आपकी फ़ोटो है यहाँ सेट फीचर्स इमेज पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ तो इंसर्ट हो जाएगी। बाकी यहाँ दिखा रहा है इस प्रकार से, तो मैं यहाँ पर जो भी कंप्लीट हो चुका है तो यहाँ टैग करना तो टैग कर देंगे, टैग करना तो कैटेगरी आपकी क्या, क्या है तो ये कैटेगरी यहाँ ऐड कर सकते हैं, लेकिन फिलहाल मैंने कैटेगरी को रहने दिया, कैटेगरी के बारे में चेंज कर लेंगे। तो यहाँ जो, जो कि ऑलरेडी भी दिखा भी रहा है कि लेटेस्ट पोस्ट में भी, तो ये भी ठीक है। अगर आपको कुछ चेंज करना है तो अपने अकॉर्डिंग चेंज कर लेंगे। इसे अपडेट करेंगे तो आपके जो ये पोस्ट है ये वाली अपडेट हो जाएगी। तो चेक कर लेते हैं यहाँ पर कि ये पोस्ट एडिट हुई या नहीं। तो यहाँ राइट क्लिक करके रिलोड करते हैं तो जो यहाँ दिखा रहा होगा आपका यहाँ पर ये नाम शो करा रहा है वाला, एक मिनट, यहाँ पर L M S system provider यहाँ पर। तो ये फ़ोटो इस प्रकार से आ भी चुका है और इस प्रकार से कम्प्लीटली जो जो मैंने लिखा था ये सारा यहाँ आ चुका है। इस प्रकार से हम करते हैं एडिट पोस्ट वगैरह को। और वापस अगर पोस्ट आपको न्यू करनी है तो बताऊँगा न्यू कैसे करेंगे। तो ये तो हमारा आ गया Pacify कार्ट डॉट कॉम पे ब्लॉग में, और ब्लॉग में नीचे भी शो करा रहा हो, देखो यहाँ पर भी आ रहा होगा, ये नीचे आ गया क्योंकि नीचे नंबर पे है तो यहाँ कर लेंगे। वापस आते हैं तो बैक करके अगले पोस्ट पे एडिट करना है तो यहाँ अगले पोस्ट पर के लिए यहाँ करेंगे क्लिक, एडिट पर क्लिक कर लेंगे सेम, और ऐसे क्लिक करके अगली पोस्ट आपको किस नाम से बनानी है तो मैं एग्जांपल देख सकते हैं, यहाँ से दिखा रहा हूँ एग्जांपल। एग्जांपल हमारे पास यहाँ पर है एल एम एस के बाद digital marketing service in Noida. तो इस लाइन को मैं कॉपी कर लेता हूँ और कॉपी करके यहाँ से आते हैं यहाँ पर और यहाँ कर लेंगे पेस्ट।
पेस्ट करने के बाद यहाँ दिखा रहा है आपका यूआरएल, तो इसमें भी हम कर लेंगे इसे मिटाकर फालतू का जो दिखा रखा है ऑलरेडी, तो इसे हम कर लेंगे पेस्ट। अब पेस्ट करते ही यहाँ दिखा रहा है इसकी डेफिनेशन, तो आपको डेफिनेशन को यहाँ से कॉपी कर लेनी है रीड मोड से क्लिक करके। तो कम्प्लीटली जो डेफिनेशन है ये है डिजिटल मार्केटिंग का, तो यहाँ से यहाँ तक सेलेक्ट करके पूरा आप अपने अकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। तो मैं फिलहाल यहाँ से कॉपी करूँगा, बहुत सारा टाइम लगेगा यहाँ पर। तो यहाँ क्लिक करके आते हैं और यहाँ से सेलेक्ट करना है, सिंगल क्लिक करके ध्यान रखना आपको। तो ये फालतू का क्लिक हो गया तो दस दरअसल दिखा रहा है दिस ब्लॉग हैज़ बीन दिखा ना, इस प्रकार से यहाँ दिखा गया है। तो मैं करूँगा बैक वापस, तो दिखा रहा है लीव पेज, क्योंकि मुझे ऐसा करना ही पड़ेगा। और दोबारा आएंगे तो आपको यहाँ डबल क्लिक नहीं करना है, सिंपल क्लिक करना है। तो मैं यहाँ से इसे क्लिक करता हूँ और दरअसल यहाँ से क्लिक करके मैं कर लूँगा इसे डिलीट, क्योंकि ये दरअसल अलग पैराग्राफ था और ये अलग पैराग्राफ है। अब मैं इस पैराग्राफ में पेस्ट कर दूंगा कम्प्लीटली, तो ये एक बार में पेस्ट हो जाएगा सीधा यहाँ पर। ये तो हो गया पेस्ट, लेकिन ऊपर जो नाम था वो क्या था, तो यहाँ क्लिक करते हैं, नाम को कॉपी करने के लिए वापस आते हैं, तो नाम हमारा यहाँ से कॉपी हो जाएगा ऊपर डिजिटल मार्केटिंग से, ये नाम कॉपी कर लेते हैं। कॉपी करके आते हैं तो यहाँ क्लिक करेंगे और यहाँ आके इसका नाम पेस्ट कर देंगे इस प्रकार से। यहाँ से जब पेस्ट करेंगे तो यहाँ आपको पेस्ट करने के बाद आपको यहाँ भी ध्यान रखना है, आपको यहाँ भी आपको नाम पेस्ट कर देना है, ये जो नाम दिखा रहा है यहाँ पर, तो यहाँ भी पेस्ट कर लेंगे यहाँ से और इसे कर देंगे हम अपडेट। लेकिन इससे पहले हमें क्या करना है, डिजिटल मार्केटिंग का जो ये जो नाम है इस नाम से फ़ोटो निकालनी पड़ेगी, तो यहाँ से निकालते हैं डिजिटल मार्केटिंग। यहाँ आपको बहुत सारी फ़ोटोज़ मिल जाएंगी, तो आप अपने अकॉर्डिंग जो लगाना चाहें लगा सकते हैं। तो मैं यहाँ से इस फोटो को लगा देता हूँ, कॉपी राइट क्लिक करके सेव इमेज एज कर लेंगे और इसे भी सेव कर लेंगे। यहाँ से वापस अपने पेज पर जाएंगे और यहाँ आपका दिखा रहा होगा पोस्ट के लिए, तो यहाँ प्लेस इमेज पर क्लिक करेंगे और अपलोड फाइल पर क्लिक करके यहाँ क्लिक करेंगे और यहाँ से आप वापस इसका नाम चेंज कर लेते हैं डिजिटल मार्केटिंग। तो मैंने यहाँ से कर लिया इस प्रकार से D M S, D M S click करके यहाँ से ओपन कर लेंगे तो ये फाइल आप अपलोड कर लेंगे इस प्रकार से। जैसे करेंगे सेट फीचर्स इमेज, तो यहाँ से आपकी जो फाइल है फोटो ये अपलोड हो जाएगी और यहाँ से कर लेंगे अपडेट। जैसे हम अपडेट करेंगे तो ये भी अपडेट हो चुकी होगी, चेक करेंगे यहाँ से अपडेट हुआ है या नहीं। तो बैक करके अपने इस पेज पर जाएंगे और यहाँ चेक करेंगे, राइट क्लिक करके रिलोड कर लेंगे। तो यहाँ जो हमारा ब्लॉग है इसमें जो दो पोस्ट थी तो ये दोनों पोस्ट हमारी अपडेट हो चुकी हैं, एक तो ये और एक ये। अब एक ये the best place to invest your money, तो ये भी मुझे चेंज करना है। तो वापस आते हैं और बैक कर लेंगे यहाँ से और दोबारा जाएंगे द बेस्ट प्लेस वाले को एडिट कर लेंगे यहाँ से। ये पोस्ट वाला पोर्शन है तो यहाँ से हम चेंज करेंगे इसके बारे में। अब मुझे लिखना क्या है, यानी नेक्स्ट पोस्ट क्या है हमारी, तो यहाँ से क्लिक करके आते हैं, यहाँ होगा हमारा पोस्ट पर क्लिक करेंगे, वापस ब्लॉग पे, ब्लॉग पे या फिर होम पे। यहाँ पर दिखाएगा पूरी पोस्ट हमारी क्या है। नेक्स्ट पोस्ट जो हमारी C R M application development, यानी आपको अपने अकॉर्डिंग पोस्ट करनी है। मैं एग्जांपल लेके चल रहा हूँ, ये एग्जांपल। अगर आपकी वेबसाइट्स पे कुछ अलग टाइप की पोस्ट होंगी तो आप अपने अपने वेबसाइट पे अपने अकॉर्डिंग जो भी करना चाहेंगे वो एडिट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ से क्या कर रहा हूँ, इस लाइन को कॉपी कर लेता हूँ। इस लाइन को कॉपी करके यहाँ से आते हैं और यहाँ क्लिक करके और यहाँ कर लेंगे हम पेस्ट, इसे यहाँ से इस प्रकार से एडिट कर लेंगे, पेस्ट कर देंगे यहाँ से। अब इसके बारे में जो डेफिनेशन है तो आते हैं, डेफिनेशन हमारी ये है। तो यहाँ से कर लेंगे रीड मोर पर क्लिक, और रीड मोर पर क्लिक करने के बाद आपका जो ये सारा डाटा कॉपी करेंगे। लेकिन इससे पहले मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर जो इसकी जो यूआरएल है यहाँ क्लिक करके इस यूआरएल को मैं चेंज कर लेता हूँ यूआरएल को, और यूआरएल ऑलरेडी कॉपी हो रखी है। और यहाँ से हम क्या करेंगे, इसकी फ़ोटो भी डाउनलोड कर लेंगे, इस प्रकार से डाउनलोड करेंगे फ़ोटोज़। तो यहाँ करेंगे इमेजेस पर क्लिक। इमेजेस पर क्लिक करते ही इस प्रकार से दिखा रहा है सी आर एम। तो मैं राइट क्लिक करके इसको यहाँ से इमेज को सेव कर लूँगा एज इमेज। तो यहाँ कर लेंगे सेव। सेव करने के बाद वापस आएंगे यहाँ से, तो यहाँ मैं करूँगा इसे कॉपी, यानी जो सी आर एम के बारे में है कंप्लीट डेफिनेशन यहाँ से लिखा हुआ है विद द चॉइसेस पे, और यहाँ से यहाँ तक सेलेक्ट करके पूरा ए टू जेड यहाँ से कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद यहाँ पर हम राइट क्लिक करके और यहाँ करेंगे कॉपी, और यहाँ जाएंगे वापस और यहाँ इसे हम मिटा देंगे। लेकिन यहाँ क्लिक करेंगे पहले और इसे फालतू का जो पेज है इसे डिलीट कर देंगे क्योंकि इसकी ज़रूरत नहीं है। लेकिन हम एक ही पोर्शन में पेस्ट कर देंगे कंप्लीटली इसे मिटाकर, यानी इरेज करके, और राइट क्लिक करके यहाँ से हम कर देंगे पेस्ट। इसे पेस्ट करेंगे तो ऑटोमेटिक ये आ जाएगा यहाँ पर। लेकिन आपको ध्यान रखना है कि जैसे सपोज करो कि मैंने पहले से बना रखी है Pacify technology software private limited नाम से, लेकिन आपको यहाँ पैसिफाई कार्ट या जो भी आपका नाम है वो आपको यहाँ फिर से मेंशन करा देना है। यानी आपको ये भी जरूरी है एडिट करना है, यानी कि आपको ये भी कॉपी कर लेना है। जहाँ जहाँ कुछ करेक्शन करना है आप अपने अकॉर्डिंग करेक्शन कर सकते हैं। जैसे ऑर्गेनाइजेशन की स्पेलिंग मिस्टेक है तो राइट क्लिक करेंगे और दिखा रहा है ऑर्गेनाइजेशन की स्पेलिंग ये है। ऐसी कस्टमाइजिंग की स्पेलिंग दिखा रहा था इस प्रकार से कस्टमाइजिंग की स्पेलिंग ये कर लेंगे। तो आपको करेक्शन कर लेना है अपने अकॉर्डिंग। अब वापस आते हैं तो यहाँ क्लिक करेंगे दोबारा से और यहाँ देखेंगे आपका इस नाम पर क्लिक करेंगे। इस नाम पर क्लिक करने के बाद ही शो कराएगा कि फीचर्स इमेज क्या है। तो फीचर्स इमेज पर क्लिक करेंगे यहाँ से और यहाँ कर लेंगे हम अपलोड जो अभी मैंने डाउनलोड करी है इमेज। तो यहाँ करेंगे हम इंडेक्स वाली फाइल को अब ओपन कर लेंगे। ओपन करके यहाँ से हम कर लेंगे सेट फीचर्स इमेज पर क्लिक। जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ दिखा रहा है अपडेट पे, तो अपडेट पर क्लिक करेंगे तो आपकी जो फाइल है अपडेट हो जाएगी कंप्लीटली। और चेक कर लेते हैं कि क्या ये अपडेट हुई या नहीं। तो यहाँ क्लिक करते हैं, वापस आते हैं और यहाँ देखेंगे ये नाम था इसका द बेस्ट प्लेस. तो यहाँ राइट क्लिक करके रिलोड कर लेते हैं और चेक करते हैं कि क्या ये अपडेट हुआ या नहीं। तो जो बेस्ट प्लेस वाला ऑप्शन था वो चेंज हो चुका है, इस प्रकार से यहाँ आ गया है C R M application development. लेकिन फोटो दरअसल छोटी है तो इसलिए छोटी ही फोटो आ रही है, तो आपको अपने अकॉर्डिंग फोटो लगा लेनी है। अब जो लास्ट पोस्ट बची हुई है ये बिग सेमिनार वाली है, तो आपको इसे कॉपी कर लेना है, मतलब इसे चेंज कर लेना। तो यहाँ से मैं क्लिक करूँगा वापस और यहाँ आएंगे बैक करके, यहाँ से बैक करके आएंगे दोबारा से। तो ये है बिग सेमिनार वाले पर क्लिक करेंगे, एडिट पर क्लिक करके, और एडिट पर जब क्लिक करेंगे तो यहाँ इस प्रकार से पेज खुल कर आ जाएगा दोबारा से। अब जो मुझे लिखना है यहाँ पर वापस मैं आऊँगा यहाँ से लिखने के लिए।
अब वापस इसके लिए आते हैं तो यहाँ मुझे चेंजेस करना है, तो हम वापस आते हैं तो बैक कर लेते हैं यहाँ से और यहाँ हम वापस आएंगे अपने होम पेज में जहाँ से मैं कॉपी कर रहा था। तो Pacify Technology वाली वेबसाइट पर क्लिक करके होम पर क्लिक करेंगे और यहाँ वापस आएंगे अपने इस ब्लॉग पे, या फिर नीचे शो करा होगा लास्ट ब्लॉग हमारा क्या है। तो लास्ट ब्लॉग हमारा है इसमें ई लर्निंग ऐप डेवलपमेंट। तो इस पर क्लिक करेंगे, इस नाम को हम कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद हम वापस आएंगे और अपने इस पोस्ट में जाके इसे पेस्ट कर लेंगे इस नाम को यहाँ से। जब पोस्ट करेंगे इसको यहाँ से, जब इसको पेस्ट करने के बाद एक मिनट बाय मिस्टेक ज़्यादा हो गया तो यहाँ से इसे मिटाता हूँ पहले भी, यहाँ से यहाँ तक सेलेक्ट करके और यहाँ कर लेंगे हम पेस्ट। इस प्रकार से आ गया। लेकिन अब यहाँ करना है आपको इसके परमानेंट लिंक पर क्लिक करेंगे और इसकी जो परमानेंट लिंक है इसे मिटाकर और यहाँ कर देंगे हम इसे पेस्ट। लेकिन वापस यहाँ आते हैं तो हमारे पास एक इसका सॉफ्टवेयर का फ़ोटो भी होना चाहिए, तो यहाँ से क्लिक करके एक फ़ोटो निकाल लेते हैं और एंटर कर देंगे यहाँ से। तो यहाँ इस प्रकार से बहुत सारे फ़ोटोज़ आपको मिल जाएंगे, तो आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी एक सॉफ्ट फ़ोटो निकाल लेंगे। तो मैंने क्लिक करा यहाँ से, इसके ऊपर राइट क्लिक करके या फिर जो भी फ़ोटो आपके पास है या फिर उस वेबसाइट से करना है जो वेबसाइट से मैं कॉपी कर रहा हूँ, तो आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ से और रीड मोड पर जाके और ई लर्निंग का जो पेज है यानी ये वाला, इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे और सेव इमेज एज करके इसे भी सेव कर लेंगे यहाँ से इस प्रकार से। और यहाँ वापस आएंगे। अच्छा, मुझे क्या करना है, एक फ़ोटो अभी हमारा दरअसल भी डाउनलोड जो करा था थोड़ा बेकार आया था, तो यहाँ से करेंगे रीड मोड पर क्लिक करके और ये जो फोटो है राइट क्लिक करके यहाँ से सेव इमेज एज कर लेंगे और फिर से सेव कर लेंगे ऐसे। और आते हैं वापस अपने फ़ोटोज़ को अपलोड करने के लिए, तो यहाँ मुझे करना है अपलोड, तो इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ नीचे शो करा रहा होगा नाम पर क्लिक करने के बाद और यहाँ क्लिक करेंगे नीचे तो यहाँ दिखा रहा है आपका रिप्लेस इमेज और यहाँ करेंगे हम अपलोड फाइल पर क्लिक और यहाँ करेंगे सेलेक्ट फाइल पर क्लिक और यहाँ से हम जो अभी फाइल अपलोड करनी है वो सिर्फ पिक्चर में क्लिक करके यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ आपकी फ़ोटो आ चुकी होगी जो मैंने जस्ट अभी डाउनलोड करी है। तो सी हमारे ये वाली ई लर्निंग की और यहाँ कर लेंगे इसे ओपन। ओपन करते ही यहाँ करेंगे हम सेट एज दिखा रहा है सेट फीचर्स इमेज, तो क्लिक करेंगे यहाँ से। अब यहाँ इसकी जो डेफिनेशन है वो लिखेंगे, तो इसके लिए मैं आता हूँ यहाँ से, तो इसकी जो डेफिनेशन है वो यहाँ पर है, इस पर क्लिक करेंगे आपका ई लर्निंग वेबसाइट पर क्लिक करके ऐप पे, और इसकी जो डेफिनेशन है वो ये है। तो मैं यहाँ से कर लेता हूँ इसको कॉपी सेलेक्ट करके यहाँ से पूरा ए टू जेड जो भी करना है तो यहाँ से कर लेंगे कॉपी। कॉपी करके यहाँ से मैं वापस जाऊँगा और यहाँ कर लूँगा मैं इसे फिर क्लिक करके यहाँ से और इसे कर लेंगे डिलीट, इसकी ज़रूरत नहीं है तो डिलीट कर लेंगे यहाँ से और यहाँ क्लिक करेंगे और यहाँ क्लिक करके मैं इसे कर दूँ दरअसल इसे एडिट कर लेंगे यहाँ से और यहाँ कर लेंगे हम पेस्ट। तो कम्प्लीटली सारा काम जो है वो कॉपी पेस्ट का ही काम है, तो आपको अपने अकॉर्डिंग कर लेना है जो भी आपको करना है। जहाँ जहाँ करेक्शन है वहाँ करेक्शन कर लेंगे और मैं वापस ऐसा कर लेता हूँ यहाँ से पब्लिश। पब्लिश मतलब अपडेट कर लेंगे। तो अपडेट करते ही ये कम्प्लीटली जो पोस्ट थी हमारी सारी पोस्ट थी वो रेडी हो जाएंगी। लेकिन अभी जो लास्ट टाइम मैंने अभी एडिट करी थी उसमें पोस्ट में एक फ़ोटो चेंज करना है, तो यहाँ इस पर क्लिक करेंगे एडिट पर क्लिक और दोबारा जाएंगे और यहाँ क्लिक करने के बाद यहाँ क्लिक करने के बाद आप वापस आएंगे, इसका जो फ़ोटो है वो फ़ोटो को चेंज कर लेंगे क्योंकि फ़ोटो दरअसल छोटा खुल कर आ रहा है। तो यहाँ इस पर क्लिक करके अभी जब एडिट होकर आएगा तो हम यहाँ इसका जो फ़ोटो है उसे चेंज कर लेंगे।
वापस हम यहाँ जाएंगे तो यहाँ क्लिक करके जो, अ, फीचर्स इमेज है इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ कर लेंगे फिर से रिप्लेस इमेज पर क्लिक। यहाँ करेंगे हम अपलोड पर क्लिक और यहाँ से हम कर लेंगे जो फाइल हमारी है वो ये है जो कि पहले से बेस्ट है। तो यहाँ इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से हम कर लेंगे सेट फीचर्स इमेज पर क्लिक और ये इस प्रकार से जब अपडेट करेंगे तो फाइनली जो हमारी पोस्ट थी चारों पोस्ट या और भी आपको पोस्ट बनानी है तो अपने अकॉर्डिंग पोस्ट बना लेंगे। यानी अगर आपको पोस्ट न्यू बनानी है तो यहाँ जाएंगे और यहाँ क्लिक करेंगे न्यू पोस्ट पे और ऑटोमेटिकली एक न्यू पोस्ट का ऑप्शन खुल कर आ जाएगा। तो आपको अपने अकॉर्डिंग जो पोस्ट करनी है तो मैं यहाँ से आपको दिखाता हूँ। अगर आपको करनी है तो यहाँ ऐड टाइटल और इसका नाम आप लिखेंगे यहाँ से और ऐसे आप यहाँ क्लिक करके जो आपको फोटोज लगाने हैं तो कम्प्लीटली यहाँ शो भी करा रहा है कि किस नाम से या किस आपको क्या करना है, तो यहाँ शो करा रहा है इस प्रकार से। तो ऐसे आप यहाँ पोस्ट के बारे में ऐड कर सकते हैं, लेकिन मुझे इसकी जरूरत नहीं है। अब फिलहाल चार पोस्ट बहुत रहेंगी तो बैक कर लेते हैं और लीव पेज पर क्लिक कर लेंगे। वापस आते हैं तो यहाँ हम देखें तो हमारी जो पोस्ट है चेक कर लेते हैं अभी यहाँ पे वापस आके। तो जितनी भी पोस्ट है हमारी राइट क्लिक करके रिलोड करेंगे तो जो ब्लॉग का पेज है वो ई लर्निंग, सी आर एम और ये आपका डिजिटल मार्केटिंग और आपका एल एम एस सब आपका अपडेट हो चुका है और यहाँ भी आपका अपडेट दिखा रहा है। यहाँ भी कम्प्लीटली अपडेट हो चुका है और यहाँ भी शो करा रहा है इस प्रकार से जो नाम है यहाँ भी शो से करा रहा है रिसेंट पोस्ट के नाम। तो अब फाइनली हमारे जो ब्लॉग का पेज है वो एडिट हो चुका है। लेकिन अब आते हैं होम पेज पे, क्योंकि अगर होम पेज पे बात करें तो यहाँ स्टार्टिंग में जो ब्लॉग आपके हैं वो यहाँ पर अभी आपके देखें देखो यहाँ अभी वापस वही शो करा रहा है जो शो करा रहा था पहले से ही। तो आपको क्या करना है क्या है, दोबारा जाना है इसे एडिट करने के लिए। तो हम जाएंगे वापस कहाँ, यहाँ पर क्लिक करेंगे और अपने होम पेज पे जाएंगे। यहाँ हमारा होम पेज होगा तो हम अपने होम पेज पे जाएंगे तो यहाँ शो करा रहा है आपका विजिट वेबसाइट पर क्लिक करेंगे साइट पे और अपने होम पेज पे जाएंगे। ये हमारा पैसिफाई कार्ट का होम पेज है, ना कि Pacify Technology का। जो हम करेक्शन कर रहे हैं वो Pacify कार्ट डॉट कॉम पे है। तो यहाँ नीचे आएंगे, यहाँ से क्लिक करके जो लास्ट में आपका जो दिखा रहा है ब्लॉग, इन ब्लॉग को चेंज करेंगे वापस, क्योंकि यहाँ चेंज नहीं हुआ है, क्योंकि यहाँ दरअसल अलग ब्लॉग होगा और वहाँ अलग से चेंज करेंगे। तो करेंगे कैसे समझेंगे यहाँ से। तो करना क्या है, इसके लिए हम वापस यहाँ जाएंगे और यहाँ कर लेंगे एडिट पेज पर क्लिक करके। अब जब एडिट पेज पर क्लिक करेंगे तो हमने चार ब्लॉग एडिट कर रखे हैं, तो उन ब्लॉग में से इनको कॉपी कर लेंगे। तो मैं आता हूँ वापस नीचे की तरफ और यहाँ से जो ब्लॉग के नाम है उन्हें चेंज करेंगे यहाँ से। तो पहला ब्लॉग जो हमारा था उसे चेंज करेंगे यहाँ से, इसके बारे में लिखेंगे। तो हम देख लेते हैं कि हमारा जो पहला ब्लॉग है कौन सा है। तो यहाँ क्लिक करके जो ये ब्लॉग है हमारा, ये है पहला ब्लॉग जहाँ से मैं कॉपी कर रहा हूँ, वो होम में जाके देखेंगे तो यहाँ पर शो करा रहा है इस प्रकार से ब्लॉग हमारा ये आ गया पहला ब्लॉग। तो पहला ब्लॉग हमारा है एल एम एस। तो यहाँ क्लिक करेंगे एल एम एस पे और यहाँ से सेलेक्ट करके कॉपी कर लेंगे। यहाँ से कॉपी करके आएंगे और यहाँ क्लिक करके दोबारा से इसका जो नाम है चेंज कर लेंगे, यहाँ से इस नाम को पेस्ट कर लेंगे यहाँ से इस प्रकार से। जब इसे पेस्ट कर लेंगे तो यहाँ देखें तो यहाँ आपका दिखा रहा है इसका शॉर्ट डिस्क्रिप्शन यहाँ लिखेंगे खुद से। तो आपको या तो खुद से लिख लेना है या फिर आपको पेस्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ से क्या करता हूँ, इसको कॉपी कर लेता हूँ यहीं से वापस। ये दिखा रहा है यहाँ से यहाँ तक सेलेक्ट करके और कॉपी करके इसे शॉर्ट डिस्क्रिप्शन इसका और यहाँ कर लेंगे वापस दिस इज़ अ पैराग्राफ में पेस्ट। लेकिन जो रीड मोर वाली लिंक है उसकी जो लिंक है यहाँ से कॉपी करेंगे, यहाँ से इस, मतलब इसे चेंज करेंगे इसको, क्योंकि ये फालतू की जो लिंक है वो दूसरी लिंक आ रखी है तो इसे मिटा देंगे यहाँ से, इसकी ज़रूरत नहीं है।
यहाँ जो ये अभी जो एरर दिखा रहा था इसलिए दिखा रहा था क्योंकि मैंने जो लिंक एडिट करी थी तो मैंने डायरेक्टली बीच में से डिलीट कर दिया था, लेकिन आपको डायरेक्टली पूरा मिटाना है। यहाँ से पूरा मिटाने के बाद अब इसे जोड़ना है, लेकिन जोड़ना कैसे है तो आपको ध्यान रखना है जो एल एम एस आपने पोस्ट बनाई है उस पोस्ट पर आपको अपनी पोस्ट पर ही पहुँचना है। तो आपकी जो पोस्ट है वो यहाँ पर है और यहाँ बात करें तो आपकी जो पोस्ट है यहाँ शो करा रहा होगा पोस्ट आपकी यहाँ पर। तो ब्लॉग पर क्लिक करेंगे और जो आपका एल एम एस वाला पोस्ट है तो इस पर क्लिक करेंगे, वापस यहाँ एल एम एस वाले पोस्ट पर क्लिक क्लिक करते हैं आपको जो इसकी लिंक है आपको यहाँ से कॉपी कर देना है। कॉपी करके आपको यहाँ आना है वापस और यहाँ क्लिक करके जो आपकी यू आर एल है यहाँ पेस्ट कर देना है एल एम एस वाले के लिए। ऐसे आपको हर पोस्ट पर क्लिक करना है और ऐसे आपको चेंज कर लेना है। लेकिन अगली पोस्ट आप वापस आते हैं तो यहाँ क्लिक करेंगे और यहाँ आते हैं अगली पोस्ट के लिए। तो यहाँ हमारा अगली पोस्ट है digital marketing service in Noida. तो यहाँ से कॉपी करके और दोबारा यहाँ क्लिक करके आएंगे और यहाँ क्लिक करके इसका जो नाम है क्लिक करके यहाँ से चेंज कर लेंगे इसका नाम। लेकिन आपको ध्यान रखना डबल क्लिक नहीं करना है और यहाँ पेस्ट कर लेना है। लेकिन आपको यहाँ इसकी जो शॉर्ट डिस्क्रिप्शन है उसे भी कॉपी करना है। तो यहाँ से मैं शॉर्ट डिस्क्रिप्शन को कॉपी कर लेता हूँ और कॉपी करके इसे यहाँ से हम कर लेंगे इसमें पेस्ट। तो यहाँ से इसे कर लेंगे इसे भी फिर से सेम पेस्ट। अब कम्प्लीटली यहाँ इसको भी जोड़ना है तो यहाँ इस पर क्लिक करेंगे। इसकी जो लिंक है आपको ध्यान रखना है एक बार में टोटल मिटाना है, ये नहीं कि आपको थोड़ा सा मिटाने से आपकी फिर से एरर आएगी। तो यहाँ क्लिक करना है, इसे मिटा देना है एक बार में। अब इस लिंक को जोड़ना है आपको किससे, डिजिटल मार्केटिंग सर्विस वाले से। तो आपको अपने ही ब्लॉग में जाना है और यहाँ आपको नेक्स्ट ब्लॉग मिलेगा, ये आपका दिखा रहा है digital marketing service in Noida. Click करते ही इसकी जो लिंक है वो ये है, तो यहाँ से कॉपी कर लेंगे। कॉपी करके इसे यहाँ से क्लिक करके और यहाँ कर देंगे हम पेस्ट। तो पेस्ट करते ही हम देखेंगे, अच्छा यहाँ पर हमारा ये तो पेस्ट हो चुका है, लेकिन यहाँ इसके फोटो भी चेंज करने पड़ेंगे। तो नेक्स्ट पहले इसे चेंज कर लेते हैं। नेक्स्ट पोस्ट हमारी है तो यहाँ से कॉपी करेंगे नेक्स्ट पोस्ट के लिए। तो हमारी नेक्स्ट पोस्ट है C R M application development. तो यहाँ से इसे भी कॉपी कर लेंगे, यानी आपको अपने अकॉर्डिंग कर लेना है। तो दरअसल मैं इसे कॉपी करके कर रहा हूँ यहाँ से। तो आपको इसे नाम को यहाँ से अपडेट कर देना है इस प्रकार से, और इसकी जो शॉर्ट डिस्क्रिप्शन है वापस यहाँ से इसको कॉपी कर लेना है। तो कॉपी यहाँ से करने के लिए दरअसल मेरे पास जो डाटा है वो Pacify Technology वाले को कॉपी कर रहा हूँ मैं। तो आपको अपने अकॉर्डिंग जो लिखना है वो लिख सकते हैं। यहाँ क्लिक करेंगे और यहाँ से इसे मिटाकर इसे भी चेंज कर लेंगे, पेस्ट कर लेंगे सभी यहाँ से। और यहाँ इसकी जो लिंक है तो आपको लिंक जोड़नी है अपनी वेबसाइट की लिंक से, तो यहाँ से सेलेक्ट करेंगे, इसको पहले इरेज कर देंगे। और इरेज, इरेज करने के बाद आप आते हैं जो आपकी खुद की वेबसाइट है, माना जैसे ये एग्जांपल ये है, तो मैंने कौन सा बात करूँ तो यहाँ सी आर एम वाले को कॉपी करेंगे, इसको इसकी जो लिंक है यहाँ आ जाएगी, इसको लिंक को कॉपी करेंगे यहाँ से भी जस्ट फिर से। तो यहाँ जैसे ये लिंक आ जाएगी, ये आपकी यू आर एल आ गई, इसको कॉपी कर लेंगे। और कॉपी करने के बाद यहाँ आते हैं वापस और यहाँ जाएंगे और यहाँ कर देंगे पेस्ट। यहाँ पर आपका जो यू आर एल दिखा रहा है पेस्ट करते इस प्रकार से ये अपडेट हो जाएगी। अब आते हैं अगली पोस्ट के लिए, तो यहाँ से भी हम करेंगे एडिट यहाँ से इस प्रकार से। अब यहाँ से नेक्स्ट पोस्ट हमारी जो है वो कौन सी है, तो यहाँ से आते हैं नेक्स्ट पोस्ट हमारी है ई लर्निंग ऐप डेवलपमेंट। यहाँ से भी कॉपी करेंगे इसे यहाँ से और यहाँ भी क्लिक करेंगे और यहाँ पेस्ट कर लेंगे सेम पहले की तरह ही।
सेम क्लिक करेंगे यहाँ से और इसको भी करेक्शन कर लेंगे यहाँ से। तो मुझे यहाँ लिखना है शॉर्ट डिस्क्रिप्शन, यहाँ से यहाँ तक सेलेक्ट करके कॉपी कर लेंगे फिर से और यहाँ क्लिक करके आएंगे और यहाँ कर लेंगे हम पेस्ट। क्लिक करने का आपका दिखा रहा है ये रीड मोड पर क्लिक करेंगे, लेकिन इसकी जो यूआरएल है वो जैकरा डेमो दिखा रहा है, डेमो पे यहाँ से एडिट करेंगे डिलीट करके। लेकिन आपको आपने जो भी पोस्ट मैंने आपको बताया कि कैसे पोस्ट करी थी मैंने ई लर्निंग वाली, तो इसको फिर से जाना है और अपने वेबसाइट पे जाके और यहाँ जो ई लर्निंग वाली पोस्ट आपने जो बनाई है, जो भी पोस्ट आपने बनाई तो यहाँ से कॉपी कर लेंगे और कॉपी करके आएंगे और दोबारा जाएंगे यहाँ इसको पेस्ट कर लेंगे। तो इस प्रकार से आपका दिखा रहा है ये कम्प्लीटली मैंने डन कर चुका है। अब यहाँ हमारे जो फ़ोटोज़ हैं तो इनके इस एल एम एस पर क्लिक करेंगे और यहाँ क्लिक करके और यहाँ रिप्लेस इमेज पर क्लिक करेंगे और जो एल एम एस वाला फ़ोटो है इसे इंसर्ट कर लेंगे। इंसर्ट करते ही फ़ोटो यहाँ पर ऑटोमेटिक एडजस्ट हो जाएगा। तो अब आते हैं डिजिटल मार्केटिंग वाले फ़ोटो पर क्लिक करेंगे, ऐसे यहाँ रिप्लेस इमेज पर क्लिक करेंगे, ऐसे यहाँ डिजिटल मार्केटिंग वाला फ़ोटो ये लगा देंगे। ऐसे क्लिक करके नेक्स्ट फोटो पर क्लिक करेंगे तो ये आपका सी आर एम वाला, तो क्लिक करेंगे यहाँ से सी आर एम वाले फ़ोटो को क्लिक करके और ऐसे ही आप यहाँ क्लिक करेंगे, ये इस प्रकार से आप सारे फ़ोटोज़ को यानी अपडेट कर देंगे। और फाइनली ये तो हमारा डन हो चुका है। और अब हमें करना है यहाँ से इस पर क्लिक, अपडेट पर क्लिक और अपडेट करते ही फाइनली जो हमारा होम पेज है वो डन हो चुका है। तो यहाँ अपडेट होने के बाद चेक करेंगे कि ये काम कर रहा है या नहीं। तो हम आते हैं अपने होम पेज पे, तो होम पेज पर क्लिक करेंगे और होम पेज हमारा ये आ गया है। तो दरअसल ये पैसिफाई कार्ट का जो मैं बना रहा हूँ, लेकिन जो मेरा रियल वेबसाइट है वो ये है। तो आपको यहाँ वापस अपने वेबसाइट पर आना है और यहाँ क्लिक करके देखना है कि आपकी जो पोस्ट है, पहले राइट क्लिक करो और यहाँ कर लो रिलोड और चेक करो कि आपकी जो ब्लॉग है नीचे वो चेंज हुआ है या नहीं। तो यहाँ भी चेंज हो चुका है, लेकिन फाइनली अगर रीड मोड पर क्लिक करता हूँ तो क्या एल एम एस के बारे में आ रहा है, तो इस प्रकार से एल एम एस के बारे में कम्प्लीटली यहाँ आ जाएगा। तो आपको इस प्रकार से करेक्शन कर लेना है। अब यहाँ बैक कर लेते हैं और वापस हम आते हैं अगले पेज पे। तो मैं अब आता हूँ कौन से पेज पे, हम अब तक दो पेज कर चुके हैं एडिट, एक तो होम और एक ब्लॉग। अब आते हैं, अभी ये तो अबाउट के बारे में कर लेते हैं या फिर कर लेते हैं कॉन्टैक्ट। तो मैं पहले कर लेता हूँ कॉन्टैक्ट वाले पेज को। तो ये जो कॉन्टैक्ट वाला पेज है इसे हम करेक्शन करेंगे, जो कि करेक्शन अभी नहीं हुआ है। और यहाँ अपना मैप का जो एड्रेस है उसे कैसे लिंक करेंगे ये भी समझेंगे कि ये मैप कैसे यहाँ ऐड करेंगे। फाइनली यहाँ पर इस प्रकार से एडिट करने के लिए हम आते हैं अपने ओरिजिनल एडिटिंग वाले पेज पे। तो यहाँ आ गए हम इस वाले पेज पे। अब बैक करेंगे यहाँ से और यहाँ जाएंगे हम अपने पेज को एडिट करने के लिए। तो हमें कौन सा करना है, कॉन्टैक्ट वाले पेज को। तो यहाँ करेंगे एडिट पर क्लिक और वापस आ जाएंगे हम एडिट वाले मोड में। तो यहाँ आपको अपना एड्रेस लिख देना है, जो एड्रेस आपने लिखा था। तो हम बात करें तो मैंने एड्रेस जो लिखा था तो हमारा एड्रेस यहाँ लिखा हुआ होगा इस वाले वेबसाइट पे नीचे, तो ये एड्रेस लिखा हुआ है। तो मैं यहाँ से एड्रेस ले लूँगा। यहाँ पर इस एड्रेस को कॉपी करने के बाद यहाँ से यहाँ तक, और मैं इसे भी वहाँ पेस्ट कर दूंगा यहाँ क्लिक करके इस वाले पेज पे, और यहाँ क्लिक करके इसे एडिट कर लेंगे इस प्रकार से पेस्ट।
लेकिन आपको हाँ ऐसे ड्रैग नहीं करना है, ड्रैग करने से इस प्रकार से एरर आ गई, तो मैं वापस बैक करता हूँ इसे और लीव कर लेंगे, दोबारा आएंगे और यहाँ कर देंगे कॉन्टैक्ट पे एडिट पर क्लिक और फिर से करेक्शन करेंगे आराम से। आपको यहाँ ड्रैग नहीं करना है क्योंकि यहाँ ड्रैग होते ही इस प्रकार से दिखा रहा है, डिलीट कर लेंगे, इसकी जरूरत नहीं है। तो यहाँ डिलीट करते ही अगला जो पैराग्राफ है यहाँ मैं एक बार में ही इसे एडिट कर दूंगा, ऐसे रिमूव करके और पेस्ट कर लेंगे, क्योंकि यहाँ पैराग्राफ आपके एक नहीं दो पैराग्राफ थे, तो इसलिए ऐसा एरर आई यहाँ पे और इस प्रकार से एड्रेस हो गया। अब लिखना है आपको ईमेल आईडी, तो ईमेल आईडी आपकी यहाँ पर दिखा रहा है दो होंगी, तो यहाँ क्लिक करेंगे और एक एक करके ईमेल आईडी को चेंज कर लेंगे। तो जैसे एग्जांपल मैं कर लेता हूँ फिलहाल खुद से, me at the rate pacify cart pacify cart dot com, इस प्रकार से मैंने नाम दे दिया। और नेक्स्ट जो ऊपर वाली मेल आईडी है तो इस पर क्लिक करेंगे और इसे भी यहाँ से चेंज कर लेंगे, help at the rate pacify cart. लेकिन ये मेल आईडी मिलेंगी कहाँ से फ्री में बताऊंगा कहाँ से ईमेल आपको प्रोफेशनल ईमेल फ्री में कैसे मिलेंगी। आते हैं फ़ोन नंबर पर, तो यहाँ करेंगे करेक्शन, जो भी करेक्शन आपको करना है तो लिखेंगे ऐसे मोबाइल नंबर प्लस का नाइन वन और उसके बाद आपका यहाँ पर लिखेंगे, इसे प्लस कर लेंगे ऐसे प्लस प्लस का, और यहाँ करेंगे नेक्स्ट यहाँ पर जो फ़ोन नंबर आपको शो कराना है। और ऐसे यहाँ पर हम कर लेंगे करेक्शन, यहाँ इसको भी करेक्शन कर लेंगे यहाँ से यहाँ तक इसे मिटाने के बाद प्लस का नाइन वन और जो नंबर आपको शो कराना है यहाँ पर लिख लेंगे। तो मैं एग्जांपल कुछ भी फ़ोन नंबर दे देता हूँ। यहाँ पर बाकी टाइम टेबल ठीक है और कम्प्लीटली डन हो चुका है। तो यहाँ इसके बारे में आते हैं, तो यहाँ मुझे इसे करेक्शन करना है, तो यहाँ से मैं कॉपी कर लूँगा जो मैंने ओरिजिनल वेबसाइट से कंटेंट को कॉपी किया था। तो यहाँ देखें तो अबाउट पर क्लिक करेंगे वापस, अबाउट पर जब क्लिक करेंगे तो यहाँ क्लिक करने के बाद कॉन्टैक्ट में मतलब, और यहाँ ये लाइन को मैं कॉपी कर लेता हूँ। यहाँ से कॉपी करने के बाद इसे कॉपी कर लेंगे और सेम यहाँ से जाएंगे और यहाँ कर लेंगे पेस्ट। तो पेस्ट करने आपका जो डाटा है इस प्रकार से आ जाएगा। लेकिन अब ये कॉल नाउ पर क्लिक करके जो ये दिखा रहा है लिंक, तो या तो इसमें आपको लिंक करने पड़ेगा अपना कोई पेज। तो मैं वापस आता हूँ और अपने इस होम पेज को क्लिक कर लेते हैं, होम पेज पे, और आप यहाँ से क्लिक करेंगे इसको कॉपी, कॉपी करके इसे यहाँ से, और या, या तो या तो आप यहाँ पर अपना जो गूगल मैप का एड्रेस है यहाँ भी पेस्ट कर सकते हैं। तो मैं उसी को कॉपी कर लेता हूँ। तो अब आते हैं पहले अपने गूगल मैप पे, अगर आपका कोई लोकेशन है तो उसे कॉपी करेंगे। कैसे, पैसिफाई, यहाँ लिख लेता हूँ मैं Pacify Technology, सर्च करते ही देखेंगे यहाँ पर ऑल में, और देखेंगे यहाँ पर दिखा रहा है ये लोकेशन है गूगल की। तो यहाँ गूगल की लोकेशन के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ करेंगे आपका डायरेक्शन पर क्लिक। डायरेक्शन पर क्लिक करते ही आप देख पा रहे होंगे इस प्रकार से आगे आपकी डायरेक्शन। तो यहाँ देखेंगे देखो ये दिखा रहा है Pacify Technology गूगल पे, और यहाँ दिखा रहा है देखो शेयर करने का ऑप्शन होगा, तो यहाँ से हम कर लेंगे शेयर का ऑप्शन, इस पर क्लिक कर लेंगे और यहाँ दरअसल आप ऑप्शन शो कराएगा शेयर का, देखो ये दिखा रहा है इस प्रकार से। जब शेयर पर क्लिक करेंगे तो दिखा रहा है आपका कॉपी लिंक, तो ये तो होगी लिंक, और आप यहाँ कर लेंगे इसको पेस्ट। क्लिक करते ही ये, ये आ गया मैप पे, और इसकी जो रियल में जो दिखाता है, जो इसका जो मैप आपको शो कराना है वेबसाइट पे, तो यहाँ से कर लेंगे कॉपी एच टी एम एल।
ये आपको कॉपी कर लेना है और इसे क्लोज कर लेना है। तो जब आप यहाँ देखो दिखा रहा है ये आपका H T M L page है, जो कि अगर देखें प्रीव्यू तो ये दरअसल कहीं और का पेज जुड़ा हुआ है, जो कि वॉशिंगटन यानी आपका यूएस का बना हुआ पेज। तो यहाँ एच टी एम एल में आएंगे और इसे यहाँ से कर लेंगे। लेकिन आपको ध्यान रखना है, आपको देखो यहाँ मैं दिखाता हूँ आपको लोकेशन, यहाँ आपका छब्बीस सौ एक तो साइज़ है, ये ट्वेंटी सिक्स दिखा रहा है और यहाँ फोर फिफ्टी इस प्रकार से। तो आपको ध्यान रखना है कि साइज़ कितना है। तो यहाँ से करेंगे सेलेक्ट इसे और यहाँ इसे रिमूव करके और जो मैंने अभी कॉपी किया था उसको पेस्ट कर लूँगा। तो ये हमारा खुद का जो है, जो मैंने अभी कॉपी किया था यहाँ से, इस वाले पेज को मैंने जो कॉपी किया यहाँ से, यहाँ जो किया किया एम पे यहाँ और यहाँ मैंने कर लिया तो कॉपी, कॉपी करके जो मैंने इसे कॉपी करके यहाँ पेस्ट कर लिया है। लेकिन देखते हैं प्रीव्यू तो इस प्रकार से आ रहा है प्रीव्यू, लेकिन आप देख पा रहे हैं अगर मैं प्रीव्यू दिखा रहा हूँ यहाँ से तो प्रीव्यू आ रहा है हमारे आधे पेज में, हाफ पेज में आ रहा है। तो मैं एक बार प्रीव्यू को लॉन्च कर लेता हूँ यहाँ से, प्रीव्यू पर क्लिक करेंगे अपडेट पे, और चेक करने के लिए हम आते हैं अपने रियल पेज पे, यहाँ से कॉन्टैक्ट वाले पेज में। देख पा रहे हैं यहाँ से अगर हमारे ये जो मैप है शो तो करा रहा है, लेकिन ये हाफ पेज में शो करा रहा है। तो वापस यहाँ पर जो हम एडिट कर रहे थे तो यहाँ आपको ध्यान रखना है जहाँ अभी लिखा हुआ था तो यहाँ लिखा होता है छब्बीस सौ, तो आपको ट्वेंटी सिक्स कर देना है। और फाइनली जब आप अपडेट करते हैं तो अपडेट करते देखेंगे कि यहाँ पर राइट क्लिक करके जो आपका प्रीव्यू है वो कम्प्लीटली पूरे पेज में आ जाएगा आपका मैप। नहीं, इस प्रकार से एडिट करते हैं। तो ये आपका मैप इस प्रकार से एडिट हो गया। तो हम अब हमारा जो अबाउट पेज था ये भी हमारा करेक्शन हो चुका है। अब हमारे जो पेजेस रह गए हैं ब्लॉग भी हम कम्प्लीटली कर चुके हैं और हम शॉप पे भी अब करेंगे। शॉप पे अभी हमने फ़िलहाल नहीं करा क्योंकि शॉप पे ऑलरेडी ऑलरेडी यहाँ पर पहले से ये ऐड हैं, तो इन्हें हम एडिट करेंगे। फ़िलहाल ये ऑलरेडी एडिट है और अबाउट का पेज अभी रह गया है, तो अबाउट का पेज पहले एडिट कर लेते हैं क्योंकि ये ज़्यादा बड़ा नहीं है, इसे जल्दी कॉपी कर लेंगे यहाँ से। तो ये अभी यहाँ रह गया अबाउट में भी और यहाँ भी कुछ रह गया तो इसे यहाँ भी एडिट कर लेते हैं। तो वापस आते हैं अपने पेज पे जहाँ करेक्शन कर रहे हैं, तो इसके लिए हम आते हैं प्रीव्यू करने के बाद बैक कर लेते हैं और बैक करके आएंगे। अच्छा, अब इसमें हमारे जो आइकन्स थे वो रह गए हैं, तो आपको ध्यान रखना है जो कॉन्टैक्ट वाला पेज था यहाँ पर एडिट पर क्लिक करके और आपको वापस जाना है जो सोशल मीडिया के आइकन थे नीचे, आपको इस पर क्लिक करके एक एक करके इनकी जो लिंक है वो आपको यहाँ से चेंज कर लेनी है, जो भी आप अपने अकॉर्डिंग करना चाहते हैं। लेकिन आपको ध्यान है कि आपको अपने ही वेबसाइट्स के बारे में या अपने बारे में जो इन्फॉर्मेशन है यहाँ से लिंक कर देंगे उसकी अकाउंट्स अगर आपने बना रखे हैं तो। तो मैं जैसे फ़िलहाल इनको जो ऑलरेडी लिंक है उन्हें यहाँ से कम से कम हटाता हूँ, जो फालतू में किसी और वेबसाइट्स का ऐड ना करेंगे। तो यहाँ से करता हूँ इन पर क्लिक करके और यहाँ लिख लेते हैं यूट्यूब पर क्लिक करके वापस आते हैं। तो यहाँ यूट्यूब पर जो चैनल का नाम है वो आप यहाँ पेस्ट करेंगे, जैसे मैंने पहले आपको बताया था स्टार्टिंग में। सेम यहाँ से क्लिक करके मैं इसे भी एडिट कर लेता हूँ इसे, तो इसकी ज़रूरत नहीं है और आप फिलहाल इतना छोड़ देंगे। तो यहाँ से आप अपने अकाउंट्स को बनाने के बाद अपने अकाउंट्स की जो यूआरएल है यहाँ पेस्ट कर लेंगे। अपडेट करने के बाद आपका ये तो कंप्लीट अपडेट हो जाएगा। लेकिन अब आते हैं वापस अबाउट वाले पेज में, बैक करेंगे यहाँ से।
जो अबाउट वाला पेज है वो आपका यहाँ एडिट पर क्लिक करेंगे और अबाउट वाले पेज में जो भी करेक्शन करना है यहाँ से कर लेंगे जल्दी करेक्शन। तो यहाँ आपको अपनी स्टोरी या अपने बारे में जो डिस्क्रिप्शन दिखाना है, शॉर्ट या ब्रीफ आपको, तो आप यहाँ लिख लेंगे। तो मैं आता हूँ यहाँ से क्लिक करके जो अबाउट में यहाँ पर है उसको कॉपी कर लेंगे। सारा काम हमने कॉपी करके ही किया, बट लेकिन आपको अपने अकॉर्डिंग लिख लेना है अगर आप लिखते हैं तो। तो यहाँ से मैं यहाँ से यहाँ तक कॉपी करता हूँ सेम, और कॉपी करके यहाँ से यहाँ आएंगे और यहाँ कर देंगे हम पेस्ट इस प्रकार से, यहाँ कर देंगे हम पेस्ट, इसे यहाँ से पेस्ट हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ से जो नेक्स्ट पैराग्राफ है वो यहाँ से मैं कॉपी कर लेता हूँ इसे, कॉपी करके इसे और यहाँ आ जाते हैं फिर से और यहाँ कर देंगे हम फिर से पेस्ट, पेस्ट करके इसे यहाँ से, और ये हो गया पेस्ट यहाँ से। और वापस आते हैं तो यहाँ से भी मुझे करना है इसे डिलीट पहले, और यहाँ क्लिक करके अपने इसको मैटर को मैं कॉपी करके और वहाँ पेस्ट कर देंगे इस प्रकार से। कॉपी करने के बाद यहाँ क्लिक करेंगे और यहाँ मैं कर दूंगा इसे पेस्ट, लेकिन आपको अपने अकॉर्डिंग डिफाइन कर लेना है जो भी आप दिखाना चाहते हैं। अब अवर मिशन के नीचे जो देख पा रहे हैं एक लाइन यहाँ पर है, तो इन लाइनों को कॉपी कर लेते हैं और कॉपी करके यहाँ से फिर से कर लेते हैं पेस्ट इसमें। यहाँ पर आते हैं तो यहाँ दिखा रहा है बिजनेस के बारे में, तो यहाँ आते हैं बिजनेस के बारे में लिखा हुआ है ये डेफिनेशन, ये जो भी डिफाइन करा हुआ ब्रीफ, तो यहाँ से कॉपी कर लेंगे सेम और यहाँ कर लेंगे हम पेस्ट। यहाँ पर इसे भी सेलेक्ट करेंगे सेम और कॉपी कर लेंगे इसे और यहाँ भी हम कर लेंगे पेस्ट सेम। नेक्स्ट है हमारा यहाँ से हायर सेल पर क्लिक करेंगे और ये भी कॉपी कर लेंगे सेम यहाँ से। सेम यहाँ भी हम कॉपी करके पेस्ट कर लेंगे इसे। तो ये फाइनली जो हमारा अबाउट का पेज था मैंने ये भी करेक्शन कर दिया है। यहाँ पर हम जो दिखाना चाहते हैं डिस्क्रिप्शन ये जो दिखा रखा है तो यहाँ से इसे भी डिफाइन कर लेंगे कॉपी करके, और सेम यहाँ भी हम कर लेंगे इसे पेस्ट। अब यहाँ पर हम बात करते हैं अपने टीम मेंबर्स की, तो यहाँ आपको अपने टीम मेंबर्स जो भी हैं वो अपने फिर से कर लें करेक्शन, तो यहाँ करेंगे रिप्लेस इमेज पे, लेकिन फ़ोटो ऑलरेडी अपलोडेड है तो यहाँ क्लिक करेंगे और इंसर्ट कर लेंगे, जल्दी ही हो जाएगा। वापस करेंगे यहाँ से रिप्लेस इमेज पे और यहाँ से हम कर लेंगे जो भी फोटो आपको लगाना है। तो मैं फिलहाल जल्दी से ही इन्हें अपडेट करता हूँ, तो आपको अपने अकॉर्डिंग फ़ोटोज़ लगा लेना है। यहाँ क्लिक करेंगे, सेम यहाँ से मैं कर लूँगा अपलोड इमेजेस पे क्लिक करके यहाँ से इस प्रकार से। अब आपको यहाँ अपना नाम शो करा देना है, जो भी नाम है।
अब यहाँ क्लिक करेंगे तो यहाँ क्लिक करके जो इसका जो नाम है इसे हम एडिट करके और चेंज कर लेंगे, नेम लिख देंगे इस प्रकार से। यहाँ पर मैं फ़िलहाल नेम का स्पेस इस प्रकार से छोड़ देता हूँ क्योंकि बाद में हम करेक्शन कर लेंगे इसी प्रकार से। सेम सेम आते हैं नीचे तो यहाँ इस प्रकार से दिखा रहा है हैव अ क्वेश्चन, तो यहाँ हैव एनी क्वेश्चन तो क्लिक करेंगे और यहाँ से हम इसे भी लाइन को कॉपी कर लेंगे। यहाँ से कॉपी करके यहाँ से इसे और यहाँ जाएंगे वापस, यहाँ इसे पेस्ट कर लेंगे इस प्रकार से। यहाँ से ये भी हो गया। यहाँ कॉन्टैक्ट अस में क्लिक करेंगे तो यहाँ आपको ध्यान रखना है जो कॉन्टैक्ट वाला पेज है आपको जोड़ देना है इससे। तो ये कहाँ मिलेगा आपको, आपको पता है कि यहाँ वापस जाना है और अपने कॉन्टैक्ट वाले पेज में जाना है। तो ये कॉन्टैक्ट वाला पेज है, इसे कॉपी कर लेना है और कॉपी करने के बाद यहाँ आकर इसे पेस्ट कर देना है इस प्रकार से। और यहाँ आप वापस आते हैं तो इसमें जो करेक्शन करने हैं तो आप यहाँ करेक्शन कर लेंगे। फिलहाल मैंने इसको रहने दिया है। फिर सेम आपको फेसबुक की जो लिंक है वो आपको फिर से पहले की तरह यहाँ फिर से कर देना है। अपने अकॉर्डिंग जो लिंक है वो यहाँ कर लेंगे चेंजेस। फिर क्लिक करेंगे आपका ट्विटर का जो अकाउंट है तो वो भी आप अपने अकॉर्डिंग लिंक कर देंगे। ऐसे ही आप यहाँ करेंगे पिंटरेस्ट के बारे में, तो यहाँ मैं इसकी भी जो लिंक है ये भी चेंज करता हूँ, तो डॉट इन कर लेता हूँ यहाँ से। ऐसे ही आपका यूट्यूब का जो चैनल अगर है तो आप यहाँ से इसे मेंशन करा देंगे। और ऐसे आपका जो लिंक्ड इन का है तो यहाँ ये भी कर लेंगे इस प्रकार से करेक्शन। तो फाइनली ये हम करेक्शन कर चुके हैं। अब हम बात करते हैं इसे सेव करने की, तो यहाँ अपडेट कर लेते हैं और चेक करते हैं कि अबाउट अस जो है हमारा ये भी कंप्लीट एडिट हुआ है या नहीं। तो यहाँ आते हैं और चेक करते हैं अब अपने अबाउट वाले पेज को राइट क्लिक करके रिलोड कर लेंगे। इसे रिलोड करेंगे तो अबाउट पर क्लिक करके देख पा रहे हैं कि इस प्रकार से हमारी जो स्टोरी है यहाँ पे फिर से ये आ गई है। कम्प्लीटली मैंने ये भी एडिट कर लिया है। तो ये हमारा एडिट तो हो चुका है। अब आते हैं वापस ऊपर की तरफ और यहाँ अब रह गया हमारा शॉप का पेज। तो जो शॉप है वो ऑलरेडी यहाँ कुछ आइटम्स हैं जो फ्रिक्वेंटली पहले से एडिट हैं, तो मुझे ये चेंजेस करने हैं। और यहाँ कुछ दिखा रहा है कैटेगरी, तो यहाँ कैटेगरी को यहाँ से ना हटाना है और अपने अकॉर्डिंग जो कैटेगरीज हैं वो बना लेने हैं। तो मेरे पास दो प्रोजेक्ट ऑलरेडी एडेड हैं तो मैं उनको यहाँ ऐड करूँगा। जो कि मेरे पास जो है प्रोजेक्ट वो, वो है आपके प्रोडक्ट वो डिजिटल हैं। तो आपको ये, ये जो दरअसल फिजिकल भी हैं और डिजिटल भी हैं। तो आपको वापस आना है और यहाँ अपने पेजेस पे आएंगे, वापस लौट कर आएंगे तो यहाँ शॉप वाले पेज को करेक्शन करने के लिए आ जाएंगे। तो जो शॉप, अच्छा सैम्पल पेज को डिलीट कर देंगे, इसकी ज़रूरत नहीं है। और यहाँ अगर हमने जो ट्रेस किया हुआ है तो यहाँ क्लिक करके फिर से हम कर सकते हैं इसे डिलीट परमानेंटली। अब आते हैं वापस अपने पेजेस पर क्लिक करके और यहाँ पेज आपका दिखा रहा है तो यहाँ पेज पे हम आएंगे वापस शॉप पे क्लिक करके और यहाँ कर देंगे हम एडिट पर क्लिक। जैसे एडिट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ शॉप का पेज इस प्रकार से आ जाएगा। तो इसमें कुछ करेक्शन करना है या कुछ चेंज करना है तो यहाँ चेंज करेंगे, लेकिन आप चाहते हैं डायरेक्टली आप ओनली आपके जो प्रोडक्ट हैं वो ऐड हों तो बैक करेंगे। तो यहाँ दिखा रहा होगा आपका ओनली प्रोडक्ट, इस पर क्लिक करेंगे और जो प्रोडक्ट पर क्लिक करेंगे आपका दिखा रहा है इस प्रकार से। तो मैं यहाँ करूँगा सबको सेलेक्ट ए टू जेड और यहाँ कर लेंगे हम डिलीट। तो यहाँ दिखा रहा है आपका मूव टू ट्रैश और यहाँ अप्लाई करते ही सारे जो प्रोडक्ट हैं वो मतलब जो भी आपके प्रोडक्ट हैं वो डिलीट हो जाएंगे। तो हम बात करें तो यहाँ से इन्हें करता हूँ दरअसल क्लोज, इनकी ज़रूरत नहीं है। और हम देखें यहाँ से तो जो हमारे प्रोडक्ट हैं वो कंप्लीट यहाँ ख़त्म।
और अगर हम यहाँ देखते हैं तो राइट क्लिक करके रिलोड करता हूँ मैं, तो जितने आपके प्रोडक्ट थे तो सारे यहाँ से डिलीट हो चुके हैं और जो कैटेगरी वगैरह है वो भी आपकी गायब है यहाँ से। लेकिन अब मैं यहाँ से मैं खुद से ऐड करूँगा तो यहाँ आते हैं पहले कैटेगरी पे, और जो कैटेगरीज ऑलरेडी बनी हुई हैं उन्हें भी यहाँ से कर लेंगे डिलीट। सेलेक्ट करेंगे यहाँ से, वापस यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे टू जेड, यहाँ से जो मुझे डिलीट करना है तो इन्हें सेलेक्ट करके यहाँ से जितने भी कैटेगरीज बनी हुई हैं इनको हम यहाँ से खुद डिलीट करेंगे। बताऊँ कैसे इन्हें डिलीट करेंगे, तो यहाँ क्लिक करके यहाँ से और यहाँ कर लेंगे डिलीट, और अप्लाई करते ही ये भी सारे हो जाएंगे डिलीट। अब रह गया हमारा एक कैटेगरी, तो यहाँ क्लिक करेंगे, इसे एडिट पर क्लिक करके इसका नाम चेंज कर लेंगे, जो भी आप चेंज करना चाहते हैं अपने अकॉर्डिंग। तो मैंने यहाँ से कर दिया इसका नाम विजुअल बेसिक प्रोजेक्ट, और यहाँ भी इसका नाम चेंज कर लूँगा मैं इस प्रकार से, यहाँ पर विजुअल बेसिक प्रोजेक्ट इस प्रकार से। और यहाँ कर लेंगे इसका आइकन लगाना है तो आपके जो प्रोजेक्ट है या जो भी आपका आइकन है इसे ऐड कर सकते हैं यहाँ से अपलोड ऐड इमेज। जैसे यहाँ आप ऐड करते हैं तो आपका आइकन यहाँ होना चाहिए। तो देखें यहाँ से मैं एक आइकन निकाल लेता हूँ विजुअल बेसिक का, तो यहाँ से जो विजुअल बेसिक यहाँ इसके फ़ोटो आपके आ जाएंगे। तो यहाँ से इसके आ, क्लिक करेंगे इस पर और यहाँ से इसके ऊपर राइट क्लिक करके मैं सेव इमेज एज कर लूँगा। तो आइकन लगाने के लिए जैसे ऐसा करना है, सिर्फ इसकी ज़रूरत नहीं है, इसकी भी फ़िलहाल ज़रूरत नहीं है। और यहाँ क्लिक करके आप कर लेंगे अपलोड, और यहाँ क्लिक करके अपना जो फ़ोटो डाउनलोड करा है इसको कर लेंगे अपलोड। तो इसका मतलब यह है कि इसके जो आइकन है यहाँ ऐड हो जाएगा इस प्रकार से आइकन, और अपडेट कर देंगे तो ये अपडेट हो गया इस प्रकार से। अब वापस आते हैं प्रोडक्ट में और यहाँ क्लिक करके एक प्रोडक्ट में ऐड कर लेता हूँ। तो यहाँ करेंगे ऐड पर क्लिक, लेकिन हमारे पास वो होना भी चाहिए। तो मैं एग्जांपल दिखाता हूँ, मेरे पास ऑलरेडी दो प्रोजेक्ट हैं। ये एक तो कॉलेज के बारे में है और इस कॉलेज का नाम जो है मैं यहाँ से करता हूँ, दरअसल इसका नाम चेंज कर देता हूँ यहाँ से C M S C M S, और यहाँ करता हूँ इसका नाम एच एम एस। मतलब ये जो मैं फाइल सेल कर रहा हूँ इनके नाम मैं यहाँ पर इस प्रकार से देता हूँ एच एम एस। ये हो गए दो नाम। लेकिन इनके जो आई फ़ोटोज़ हैं मेरे पास ऑलरेडी यहाँ मैंने सेव कर रखे हैं, तो आपके पास ये फ़ोटोज़ होने भी चाहिए जो कि यहाँ मैंने ऐड कर रखे हैं। तो इन फ़ोटोज़ को आपको ध्यान रखना है, ये अपलोड करने के लिए काम आएंगे। ये हमारा दिखा भी रहा है कि किस टाइप का फ़ोटो है, तो मैं दिखाता हूँ आपको प्रीव्यू। ये फ़ोटोज़ मैंने सिर्फ जस्ट एक लगाने के लिए करे हैं जो फ़ोटोज़ हमारे हैं यहाँ पर। दरअसल ये जो इनकी क्वालिटी है वो थोड़ी सी काफ़ी कम हो रखी है, तो मैं दरअसल फ़ोटो की क्वालिटी कोई दिक्कत नहीं है, आप अपने अकॉर्डिंग लगा लेंगे। तो मैं यहाँ से बाहर आता हूँ और यहाँ आते हैं, लिखेंगे जो भी हम सेल कर रहे हैं उसका नाम, तो कॉलेज मैनेजमेंट सिस्टम, और यहाँ लिखने के बाद लिखेंगे उसका शॉर्ट डिस्क्रिप्शन जो भी है। तो मैं लिखता हूँ जैसे college management system is a visual basic project, इस प्रकार से जो भी लिखना है।
E T C, इस प्रकार से लिख दिया है। और इन दिस प्रोजेक्ट इस प्रकार से लिखा यहाँ से, तो इसको आपको डिफाइन कर लेना है कि इसमें क्या क्या है। In this project user name is admin and password is, यहाँ मैंने इसका लिख लिया इसका शॉर्ट डिस्क्रिप्शन, और यहाँ से इसको कॉपी कर लेना है। और फिर आपको यहाँ से कॉपी करने के बाद नीचे लिखा होगा आपका इसके बारे में, तो यहाँ कर लेंगे फिर से पेस्ट। तो पेस्ट करने का आपका देख पा रहे हैं यहाँ पर, यहाँ दिखा रहा है आपका वर्चुअल या डाउनलोडेबल। इस पर क्लिक करेंगे तो दिखा रहा है इसका प्राइस कितना है, तो आप लिखेंगे जो रेगुलर प्राइस है माना पंद्रह सौ रुपये है, लेकिन आप फिलहाल सेल कर रहे हैं कितना, बारह सौ रुपये का। लेकिन बारह सौ रुपये का जो सेल कर रहे हैं वो सेल प्राइस कब तक चलेगा, तो यहाँ क्लिक करेंगे शेड्यूल पे, और कब से कब तक, माना मैं एक फरवरी की बात करूँ और लास्ट ट्वेंटी एट फरवरी तक आपका ये ऑफर चला है। जैसे आपका देखा होगा आपने अमेजोन सेल पे क्या होता है कि दिवाली के टाइम पर आठ दिन की सेल लगी होती है, तो यहाँ ऑटोमेटिक क्या होता है कि जब जो मैंने रेट लिखा है पंद्रह सौ रुपये, तो कस्टमर जब भी सेल करेगा इस बीच तो उसे बारह सौ रुपये में परचेज मिल जाएगा। लेकिन अगर कस्टमर परचेज करता है अट्ठाईस फरवरी के बाद तो वापस इसका जो रेट है वो पंद्रह सौ ही मिलेगा। तो ये हमने लगा दिया एक टाइम शेड्यूल। अब यहाँ दिखा रहा है आपका कि आपकी जो डाउनलोड लिमिट है अनलिमिटेड है और एक्सपायर नेवर, एंड दिखा रहा है यहाँ पर ऐड, तो यहाँ क्लिक करेंगे, जस्ट यहाँ पर जो शो करा रहा है इसमें नाम शो कराएगा, तो यहाँ क्लिक करेंगे, दरअसल ये यहाँ पर जो शो करा है देखो यहाँ पर जो नाम है यहाँ पर, तो यहाँ क्लिक करेंगे, देखो यहाँ पर फाइल नेम लिखेंगे ऐसे कॉलेज मैनेजमेंट सिस्टम, और लिखेंगे यहाँ, और यहाँ करेंगे चूज अ फाइल। और जैसे ये इसकी जो फाइल मैंने बना रखी है, जो मैंने ऑलरेडी सेलिंग के लिए जो प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट है मेरे पास, उसे मैं कर लूँगा ऐड और ओपन कर लेंगे। इस प्रकार से ये फाइल हमारी ऐड हो जाएगी। जैसे यहाँ से हम ऐड करते हैं, दिखा रहा है ऐड करने के लिए, तो इंसर्ट यूआरएल कर देंगे, ये ऐड हो गया। अब ऐड करने के लिए यहाँ पर दिखा रहा है कि सेट अप प्रोजेक्ट इमेज, तो यहाँ क्लिक करेंगे मतलब प्रोडक्ट इमेज पे, और यहाँ क्लिक करके और यहाँ आ जाएंगे अपलोड फाइल पे। तो आपको फ़ोटोज़ आपको यहाँ इंसर्ट कर लेना है जो कि पिक्चर मेरे पास है भी। तो मैं यहाँ से कर रहा हूँ, जैसे ये फोटो है तो ओपन कर लेते हैं। इस प्रकार से मैंने कर लिया, यहाँ से इंसर्ट, ये आ गया इस प्रकार से। लेकिन अब मुझे पूरी इसकी गैलरी ऐड करनी है, तो यहाँ दिखा रहा है ऐड प्रोडक्ट गैलरी इमेजेस पे क्लिक करेंगे और यहाँ करेंगे अपलोड फाइल पे, फिर करेंगे यहाँ से अपलोड फाइल, और जितनी भी फाइल आपको अपलोड करनी है, यानी जो भी आपको गैलरी दिखानी है कि इसमें इस प्रकार से फ़ोटोज़ आपके इंसर्ट करना है, तो सबको सेलेक्ट कर लेना अपने अकॉर्डिंग। तो मैंने यहाँ से कर लिया सबको ओपन। ओपन करते सारे फ़ोटोज़ आपके ऐड हो जाएंगे डायरेक्टली। इस प्रकार से ऐड टू गैलरी करते ही सारे फ़ोटोज़ यहाँ ऐड हो जाएंगे।
अब आते हैं इसकी जो कैटेगरी है तो इस पर क्लिक कर देंगे और क्लिक करते दिखा रहा है टैग। टैग मतलब गूगल पे जब सर्च करेंगे लोग तो कैसे सर्च करेंगे, तो यहाँ पर हम लिख देंगे कुछ नाम, जैसे कॉलेज मैनेजमेंट सिस्टम ऐड कर लेंगे। अभी टैग हमें कुछ और भी ऐड करना पड़ेगा, जैसे यूट्यूब पे आपने आपने देखा होगा तो इस प्रकार से यहाँ टैग भी डालने पड़ेंगे। तो कॉलेज मैनेजमेंट सिस्टम तो डालेंगे ही, लेकिन अभी और भी यहाँ पर टैग करेंगे, जैसे इन विजुअल बेसिक इस प्रकार से मैं लिख दिया यहाँ से, और यहाँ कर देंगे हम ऐड। ऐसे करेंगे फिर से तो कॉलेज मैनेजमेंट सिस्टम और यूजिंग वी बी डॉट नेट, इस प्रकार से मैंने यहाँ पर डाल दिया टैग। अभी हम चाहते हैं कि हमारी वेबसाइट से भी सर्च करके आए तो यहाँ लिखेंगे पैसिफाई कार्ट, तो लिख देंगे यहाँ से पैसिफाई कार्ट और कार्ट लिख के यहाँ से कार्ट और इसे भी कर देंगे ऐड। और आपको जो भी अपने हिसाब से नाम ऐड करने हैं तो यहाँ से कर लेंगे। जैसे मैंने कर दिया एक और विजुअल बेसिक प्रोजेक्ट्स, इस प्रकार से कोई लोग गूगल पर सर्च करते हैं तो इसके अकॉर्डिंग हमारे यहाँ पर आ जाएगा। अब नेक्स्ट हम आते हैं नीचे, अगर हमें और भी कुछ ऐड करना है तो यहाँ कम्प्लीटली ये तो ऐड हो चुका है, हमने रुपीज़ भी दिखा दिया है और ये भी कर दिया है। और इन्वेंट्री की बात करें तो यहाँ पर शो करा रहा है इस प्रकार से, इसका कोई डालना आपको यहाँ पर दिखा रहा है। शिपिंग चार्ज अगर आपको लगाना है तो यहाँ लगा लेंगे, लेकिन नो शिपिंग क्लास से आपको दिखा रहा है ठीक है। लिंक दिखा रहा है इस प्रकार से, तो आपको जो भी यहाँ ऐड करना है तो यहाँ से ऐड एक्स्ट्रा कर सकते हैं, लेकिन फिलहाल इसकी जरूरत नहीं तो यहाँ ऐड कर लेते हैं इतना ही नॉर्मल। और यहाँ कर लेंगे हम सिंपल और यहाँ कर देंगे हम पब्लिश। जैसे हम पब्लिश करेंगे तो इस ये जो प्रोजेक्ट है, मतलब जो ये हमने जो ऐड करा है ये यहाँ ऐड हो चुका होगा। देखेंगे राइट क्लिक करके रिलोड करेंगे तो इस प्रकार से यहाँ आ गया। अब जो भी है यहाँ पर हम बात करें तो ये जो भी कस्टमर इसे परचेज करेगा तो कैसे करेगा देखेंगे यहाँ से। तो यहाँ ऐड टू कार्ट करते ही ऑप्शन तो आ जाएंगे और व्यू कार्ट का ऑप्शन भी शो करा रहा है इस प्रकार से। लेकिन बात करें तो यहाँ प्रोसीड टू चेकआउट भी दिखा रहा है, लेकिन पेमेंट करने के लिए हमारा हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है। देखो यहाँ पर दिखा रहा है sorry it seems that there is no available payment method for your state, इस प्रकार से मना कर रहा है। लेकिन पेमेंट करने के लिए हमारे जो कस्टमर है वो कैसे कर पाएगा बताएंगे कैसे कर पाएगा। तो इसके लिए हम वापस आते हैं, अभी एक प्रोजेक्ट और ऐड कर लेते हैं, इसकी ज़रूरत नहीं है फिलहाल। तो ये जस्ट एक टेस्टिंग थी। तो यहाँ वापस आते हैं और अपने शॉप पर क्लिक करके देखेंगे तो हमारा जो एक सेलिंग यहाँ आ गई है इस प्रकार से। अब नेक्स्ट मुझे कुछ ऐड करना है तो यहाँ फिर से करता हूँ मैं ऐड। ऐड क्लिक करेंगे हम फिर से यहाँ पर ऐड न्यू और यहाँ क्लिक करके हम लिखेंगे उसका नाम जो भी है, जो भी हम ऐड कर रहे हैं। अगर आप टी शर्ट सेल कर रहे हैं तो आपको टी शर्ट ऐड कर लेना है, लेकिन मैं यहाँ फिलहाल कर रहा हूँ। दरअसल ये जो है हमारा ये वर्चुअल प्रोडक्ट है, मतलब डिजिटल, जो कि डाउनलोडेबल है, लेकिन टी शर्ट क्या है, एक फिजिकल है जिसको डिलीवर भी करना पड़ेगा आपको। तो बताऊंगा इसके ऊपर बनाएंगे नेक्स्ट वीडियो, लेकिन पहले आप यहाँ ध्यान से समझ लें कि ये दरअसल e Commerce Website तो है बट ये सिंपल है। एडवांस में बताऊंगा कि कैसे करेंगे। तो यहाँ लिखेंगे हॉस्पिटल मैनेजमेंट सिस्टम और यहाँ पर लिखेंगे इसके बारे में। तो आपको यहाँ से इसके जो डिस्क्रिप्शन है शॉर्ट ब्रीफ यहाँ लिख देंगे।
इस प्रकार से यहाँ लिख देना है। तो आपको यहाँ पर लिख देना और भी, जैसे कि इन दिस प्रोजेक्ट, इस प्रोजेक्ट में जो यूज़र नेम है वो क्या है, तो यहाँ लिखेंगे user name is Sumit Kumar and यहाँ पासवर्ड एंड पासवर्ड इज़ यहाँ लिखेंगे पासवर्ड इस पासवर्ड। इस प्रकार से जो भी पासवर्ड दे देंगे, यहाँ पे जो पासवर्ड दे रखा होगा आपने जो भी है यहाँ लिख देंगे। अब जो शॉर्ट डिस्क्रिप्शन है इसे यहाँ से सेलेक्ट करेंगे और कॉपी करके आएंगे। कॉपी करके यहाँ से हम क्लिक करेंगे और यहाँ कर देंगे हम इसमें शॉर्ट में और पेस्ट कर देंगे। यहाँ पेस्ट कर लेते हैं इसे, तो इस प्रकार से आ गया यहाँ से। और अगर हमें यहाँ पर क्लिक, अच्छा यहाँ क्लिक करना है, हमें डाउनलोडेबल पर क्लिक करेंगे, इसका जो नाम है लिखेंगे, इसका जो प्राइस है कितना है तो यहाँ लिखेंगे प्राइस कितना है, माना इसका पंद्रह सौ रुपये है और जो हम सेल प्राइस लगा रहे हैं तो लगा देंगे, अगर नहीं लगाए तो हम रहने देंगे, इसकी ज़रूरत नहीं है। ऐड पर क्लिक करेंगे तो इसका नाम क्या है लिखेंगे, जैसे एग्जांपल मैं लिखा कॉलेज लिखते ही यहाँ पर नाम आ गया, लेकिन मैं कॉलेज को मिटाकर यहाँ लिख दूंगा हॉस्पिटल मैनेजमेंट। ठीक है, इस प्रकार से लिखेंगे हॉस्पिटल मैनेजमेंट सिस्टम। अब यहाँ करेंगे ऐड फाइल को और यहाँ क्लिक करेंगे और यहाँ करेंगे हम सेलेक्ट फाइल, और जो फाइल है हमारे पास ऑलरेडी डाउनलोड कर रखी है मैंने यहाँ से, तो इसे हम कर लेंगे ओपन, तो ये हमारी ऐड हो जाएगी और इस प्रकार से इसे हम कर लेंगे इंसर्ट यूआरएल। अब यहाँ दिखा रहा है आपका कि ठीक है डाउनलोड अनलिमिटेड टाइम्स कर सकते हैं, और यहाँ कैटेगरी ऐड करनी है तो कैटेगरी का नाम रखेंगे हम सी शार्प्स, इस प्रकार से। अब ऐड करते ही ऐड न्यू कैटेगरी कर देंगे तो ये ऐड हो जाएगा इस प्रकार से कैटेगरी। अब वापस आना है तो यहाँ टैग लिखेंगे और कुछ यहाँ फोटोज हमें ऐड करना है तो यहाँ फोटो भी ऐड करेंगे। इसके फोटोज यहाँ पे दिखा रहा है सेट प्रोडक्ट इमेज, तो क्लिक करेंगे यहाँ से, आपको जो फोटोज़ हैं तो क्लिक करेंगे यहाँ से अपलोड कर लेंगे जो भी आपके पास फोटो है। तो मैं फिलहाल यहाँ से फोटो अपलोड कर लेता हूँ, जो मेरे पास फोटो स्क्रीनशॉट ले रखे हैं यहाँ पर, तो मैंने माना ये वाला फोटो ओपन कर लिया है, तो इस प्रकार से ये ऐड हो जाएगा सेट एज। और नेक्स्ट हमें गैलरी ऐड करनी है तो यहाँ क्लिक करेंगे सेम पहले की तरह ही, तो क्लिक करेंगे यहाँ से और फिर क्लिक करेंगे आप अपलोड फाइल पे, क्लिक करेंगे आप सेलेक्ट फाइल्स पे, जितने फोटो आपको अपलोड करने हैं उन फोटोज़ को आप यहाँ क्लिक करके इस प्रकार से सेलेक्ट कर लेंगे ए टू जेड जितना भी करना चाहते हैं। और ओपन करते ही इस प्रकार से आपके जो फोटोज़ हैं यहाँ ऐड टू गैलरी करके वापस आपके ऐड हो जाएंगे इस प्रकार से। अब मुझे करना क्या है, यहाँ पर अभी फ़िलहाल हम बात करें तो ये मैंने कम्प्लीटली डिफाइन तो कर दिया है और यहाँ भी हम कम्प्लीटली कर चुके हैं, यहाँ भी हम कर चुके हैं, यहाँ भी हम लिख चुके हैं जो लिखना था। अब आते हैं यहाँ पर मुझे लिखना है टैग, तो टैग लिख देंगे पहले तो पैसिफाई कार्ड, तो यहाँ दिखा रहा होगा टैग के लिए यहाँ पर, सॉरी यहाँ पर टैग, पैसिफाई कार्ड ऐड कर लेंगे। विजुअल बेसिक यहाँ दिखा रहा होगा, ये भी कर लेंगे ऐड। और यहाँ लिखेंगे सी शार्प प्रोजेक्ट, इस प्रकार से मैंने नाम दे दिए हैं फिलहाल टैग, और ऐड कर लेंगे। फिर लिखेंगे कुछ इस प्रकार से जैसे हॉस्पिटल मैनेजमेंट सिस्टम, यहाँ करेंगे हम ऐड, और यहाँ भी सेम ऐसे कुछ और भी टैग डाल देंगे अपने अकॉर्डिंग, जो भी जैसे लोग सर्च करते हैं इस प्रकार से उसके लिए। बस बहुत रहेंगे टैग, और आप यहाँ से इसे कर देंगे इसे भी पब्लिश। तो जैसे ही पब्लिश करेंगे तो आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर ये भी ऐड हो चुका है, और राइट क्लिक करके जब रिलोड करेंगे तो देख पा रहे हैं कि आपका दूसरा जो प्रोजेक्ट है ये भी ऐड होकर आ चुका है, और दो कैटेगरी इस प्रकार से आ चुकी हैं। तो आपको ध्यान रखना है इस प्रकार से बहुत सारे जो आपको ऐड करने हैं प्रोडक्ट यहाँ ऐड कर पाएंगे इस प्रकार से। तो फाइनली ये तो ऐड हो चुका है, लेकिन अब आते हैं इसको कोई जिस कस्टमर परचेज़ करेगा तो कैसे कर पाएगा परचेज़। इसके लिए वापस आएंगे यहाँ पर और हम यहाँ आएंगे प्लगइन्स पर क्लिक करेंगे। जैसे प्लगइन्स पर क्लिक करेंगे तो यहाँ दिखा रहा होगा आपको, तो यहाँ कर लेंगे हम ऐड न्यू पे। जैसे ऐड न्यू पर क्लिक करेंगे तो हमें यहाँ सर्च करना होगा यूपीआई के लिए। तो यहाँ करेंगे हम सर्च यूपीआई। यूपीआई के लिए हम आएंगे तो यहाँ जब सर्च करेंगे तो आपको बहुत सारे प्लगइन मिल जाएंगी। तो ये ये जो प्लगइन है आपको ध्यान रखना है कि किसने बनाया है, तो यहाँ नाम भी दिखा रहा है सायन दत्त, इस प्रकार से नाम दिखा रहा है। तो यहाँ दत्ता पे और यहाँ कर लेंगे हम इस पर इंस्टॉल। जैसे इंस्टॉल now करेंगे तो कम्प्लीटली ये इंस्टॉल हो जाएगा और यहाँ करेंगे हम एक्टिवेट। तो ये दरअसल क्या है, बहुत ही ईजी है, क्योंकि इसका जो सेटलमेंट सिस्टम है वो डायरेक्टली आपका फ़ोन पे या पेटीएम में आ जाएगा। तो बताता हूँ कैसे ही आएगा। तो आपको यहाँ से एक्टिवेट पर क्लिक कर देना है। जैसे कम्प्लीटली एक्टिवेट हो जाएगा तो इसे एक्टिवेट करने के बाद यहाँ हम करेंगे, इसे एक्टिवेट करने के बाद आपको दिखा रहा होगा यहाँ पर बुक कॉमर्स पर यहाँ ऑप्शन होगा पेमेंट के लिए। तो जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ खुल कर आ जाएगा। यहाँ पर सेटिंग्स का ऑप्शन तो यहाँ भी दिखा रहा है, इस पर क्लिक कर लेंगे। सेटिंग पर क्लिक करते ही इसका ऑप्शन खुल कर आएगा सेटिंग का। तो ये डायरेक्टली क्या है, बुक कॉमर्स पर पेमेंट का ऑप्शन यहाँ शो करा रहा है। तो यहाँ हम कर लेंगे इसे चालू स्टार्ट कर लेंगे जस्ट अभी। तो यहाँ दिखा रहा है इस प्रकार से, तो यहाँ कर लेंगे हम इसे इनेबल। इसे इनेबल करेंगे तो ये चालू हो जाएगा यहाँ पर कंप्लीटली। जब चालू हो जाएगा तो यहाँ कुछ इसका सेटअप सिस्टम करेंगे यहाँ पर इसका पूरा कंप्लीट चालू करने के बाद तो जो पेमेंट है हमारे अकाउंट में, यहाँ आपको वापस क्लिक करना है यूपीआई कोड पे और यहाँ इसे ऑन कर लेना है। अब जैसे इसे ऑन करेंगे तो यहाँ बात करते हैं तो यहाँ ऑप्शन खुल कर आएगा अभी पेमेंट कलेक्ट करने के लिए। तो ये हमने ऑप्शंस को दरअसल फॉलो नहीं करा था, इसके लिए हम क्लिक करेंगे। दरअसल मैंने ये कहाँ से क्लिक करा, दोबारा से रिपीट कराता हूँ। तो मैंने यहाँ क्लिक करा बुक कॉमर्स पे, जैसे क्लिक करा तो ये खुल कर आ गया फिर से। तो यहाँ क्लिक करेंगे और यहाँ लिखेंगे हम उत्तर प्रदेश और यहाँ क्लिक करेंगे अपने कंट्री एंड स्टेट सेलेक्ट कर लेंगे। लिखेंगे यहाँ से एड्रेस जो भी है, तो आप यहाँ लिखेंगे एड्रेस और यहाँ लिख लेंगे एड्रेस जो भी है। तो यहाँ एड्रेस फिल करने के बाद लिखेंगे पिन कोड, फिर लिखेंगे ऐसे अपनी की जो सिटी है लिख लेंगे ऐसे सिटी और लिखेंगे अपनी मेल आईडी। यहाँ कर लेंगे हम कंटिन्यू और यहाँ कर लेंगे yes count me in. Next कर लेंगे ऐसे कि आपका दिखा रहा है एजुकेशन एंड लर्निंग एंड कर लेंगे कंटिन्यू और दिखा रहा है कि आप क्या करेंगे, तो यहाँ करेंगे हम डाउनलोड पर क्लिक और यहाँ दिखा रहा है सब्सक्रिप्शन अगर करते हैं तो आपको इतने रुपये पे करने पड़ेंगे। तो हमें कुछ नहीं करना है, फिजिकल प्रोडक्ट और यहाँ डाउनलोड पर क्लिक कर लेना है और कंटिन्यू कर लेना है। कंटिन्यू करते हैं यहाँ दिखा रहा है कि how many product do you want to plan display. तो यहाँ मैं चाहता हूँ कि एक हज़ार से भी ज़्यादा यहाँ पर होंगे तो एक हज़ार से ज़्यादा कर लेंगे। यहाँ करेंगे करंटली सेलिंग एंड एल्सवेयर, तो यहाँ आप कहीं कुछ सेल कर रहे हैं तो नहीं कर रहे हैं, तो यहाँ कर लेंगे जस्ट स्टोर पर नेक्स्ट कर लेंगे यहाँ से कंटिन्यू और नेक्स्ट करेंगे यहाँ से कंटिन्यू। कंटिन्यू करते कुछ ऑप्शंस खुलकर आएंगे जो कि हमारे पहले से हमें करने चाहिए थे जो मैंने नहीं किए थे। तो ये यहाँ कंटिन्यू करने के बाद हमारा इसमें दरअसल एक दो मिनट या पाँच मिनट लग जाएंगे। तो इसको हम कंप्लीट करने के बाद ऑप्शंस को इनेबल करेंगे यूपीआई पेमेंट के लिए, जो पहले से ऑप्शंस हमें ऑन कर लेने चाहिए थे। यहाँ लगभग एक से दो मिनट या पाँच मिनट लग जाएंगे, डिपेंड करता है आपकी नेटवर्क की स्पीड पे और आपके सिस्टम की स्पीड पे कि हाँ किस प्रकार से वेबसाइट ये काम कर रही है। अभी फ़िलहाल दिखा रहा है कि कोई एरर आ गई यहाँ पर और रिक्वेस्ट जो है फेल हो चुकी है, तो हम फिर से कंटिन्यू करेंगे। तो जैसे ही आगे बढ़ जाएगा कम्प्लीटली, तो ये हम आगे अभी जो फिलहाल एरर आ रही है वो नेटवर्क की वजह से आ रही है यहाँ पर एरर, तो मैं दोबारा ट्राई करूँगा। अभी दिखा रहा है there was a problem updating your business detail, तो मैं कंटिन्यू दोबारा से कर लेता हूँ एक बार, अभी थोड़ा टाइम लगेगा इसमें अभी होने में। जैसे कि देख पा रहे हैं हमारे यहाँ ऑप्शन शो करा रहा है continue with my active theme, तो ये कंप्लीट तो हो चुका है, लेकिन आपको यहाँ क्लिक करना है continue with my active active theme पर क्लिक कर देना है। तो फाइनली जो हमारा सेटअप है वो हो चुका है। अब यहाँ हमें अपनी जो यूपीआई लिंक है तो उसे जोड़ देंगे। तो यहाँ दिखा रहा है इस प्रकार से, तो हमें क्लिक करना है वापस अपने यहाँ पर वूकॉमर्स पे और यहाँ क्लिक कर देना है सेटिंग्स पे। सेटिंग्स पर क्लिक करेंगे तो यहाँ दिखा रहा होगा हमारा पेमेंट के लिए। यहाँ आपको अपना एड्रेस वगैरह फिल करना है, वो कम्प्लीटली फिल कर लेंगे जो भी दिखा रहा है इस प्रकार से। तो यहाँ सब कुछ ठीक है, लेकिन बात करें यहाँ पर तो हमें करना है पेमेंट पर क्लिक। जैसे पेमेंट पर क्लिक करेंगे तो आपका दिखाएगा पेमेंट का ऑप्शन यहाँ दिखा रहा है इस प्रकार से, तो यहाँ इस पर क्लिक कर लेंगे यूपीआई कोड पे। तो यूपीआई कोड पर क्लिक करते हैं आपको दिखा रहा है इस प्रकार से ये लिखा हुआ है, तो आपको यहाँ क्लिक कर लेना ऑन होल्ड, ठीक है ये तो। और आपको यहाँ पर आपका जो अपना खुद का जो यूपीआई कोड है ये सेलेक्ट करेंगे मर्चेंट यूपीआई बीपीआई आईडी। तो यहाँ लिखेंगे मर्चेंट की जो यूपीआई आईडी, माना जैसे मैं बात करूँ अपनी आईडी की, तो यहाँ हम अपनी आईडी लिख लेंगे जो भी आईडी है। मैंने लिखा है इस प्रकार से आईडी और at the rate Y V L मतलब फ़ोन पे अकाउंट, जैसे कि दिखा भी रहा है एग्जाम्पल इस प्रकार से। तो यहाँ ऐसे आप यहाँ लिख देंगे।
नेक्स्ट दिखा रहा है आपका स्कैन पे, ठीक है, यहाँ भी ठीक है, यहाँ लाइट थीम ये भी ठीक है, यहाँ भी ठीक है, तो यहाँ कर देंगे रिक्वायर्ड और यहाँ इस प्रकार से बाकी सारा हमारा ठीक है। तो आपको यहाँ से इसे सेव कर देना है। सेव करते ही आप देख पाएंगे कि वहाँ जब कोई हमारे आइटम्स को परचेस करता है तो यहाँ मैं फिर से अब करता हूँ रिलोड, राइट क्लिक करके रिलोड करेंगे और अगर मैं अब यहाँ ऐड टू कार्ट करता हूँ और फिर से ऐड टू कार्ट करता हूँ, देख पा रहे हैं कि क्या हमारा जो पेमेंट का ऑप्शन था वो आ रहा है या नहीं। तो यहाँ क्लिक करेंगे और यहाँ प्रोसीड टू पेमेंट पर क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे आपका दिखा रहा है इस प्रकार से नाम फिल करेंगे, तो मैं यहाँ फिलहाल नाम लिखता हूँ फिलहाल जैसे, और यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे कंट्री, पहले कंट्री सेलेक्ट करेंगे यहाँ से और फिर लिखेंगे आप यहाँ से एड्रेस जो भी है, फिर अपना एड्रेस लिखने के बाद यहाँ से लिखेंगे, फिर यहाँ करेंगे आपका जो स्टेट है, यहाँ लिखेंगे आपका पिन कोड क्या है, लिखेंगे यहाँ से फ़ोन नंबर क्या है, नेक्स्ट यहाँ लिखेंगे अपनी मेल आईडी क्या है, और यहाँ करते हैं अगर आप अपने यूपीआई कोड के बारे में तो यहाँ लिख लेंगे अपने यूपीआई कोड यानी कस्टमर का कोड जो भी है। तो यहाँ ये किस में है तो लिखेंगे यहाँ से पेटीएम का है तो लिखेंगे पेटीएम का है, तो यहाँ क्लिक करके और जैसे ये क्लिक करते हैं तो अब यहाँ देख पा रहे हैं कि जो पहले ऑप्शन नहीं शो करा था अब शो करा रहा है इस प्रकार से पैसिफाई कार्ट डॉट कॉम पे। प्रोसीड टू पेमेंट करते ही यहाँ नो thanks करेंगे तो ये बनकर आ गया इस प्रकार से सिस्टम। तो ये है मर्चेंट का यूपीआई आईडी कोड और ये है कस्टमर का यानी यानी हमारी आईडी कोड जो यूपीआई आईडी है। तो यहाँ जैसे वो कोई पेमेंट यहाँ करता भी है तो पेमेंट करने के बाद यहाँ नेक्स्ट का ऑप्शन शो कराएगा। नेक्स्ट करने के बाद आप वापस मर्चेंट जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाया था इंट्रोडक्शन में तो वहाँ शो कराया था, तो वैसे ही आपको यहाँ फॉलो करना पड़ेगा। तो वैसे ऑप्शंस यहाँ पर आएंगे और वैसे ही हम इस वेबसाइट्स को प्रॉपर यहाँ पर वर्क कर पाएंगे। तो फाइनली हमारा जो स्टेप है अभी लास्ट चल रहा है और इस प्रकार से यहाँ करेंगे हम proceed to next step, confirm कर लेंगे। तो जो ऑर्डर है देखो यहाँ दिखा रहा है, जैसे अभी एरर दिखा रहा है, तो मैं दोबारा से अभी रिट्राई करूँगा तो इस प्रकार से ये काम करेगा अभी। तो यहाँ दिखा रहा है अभी कुछ error, please enter valid transaction UTR। तो ये कम्प्लीटली अभी अपडेट नहीं हुआ, थोड़ा टाइम लगेगा ऐसा करने में यहाँ पर। तो ये दिखा रहा है यूटीआर ऑप्शन यहाँ आना चाहिए, तो मैं खुद से लेता हूँ UTR, enter twelve digit transaction UTR ID। तो जो भी आपने जैसे पेमेंट की होगी तो वहाँ पर यूटीआर आईडी बारह अंकों का कुछ एक कोड आया होगा, तो आप यहाँ लिख देंगे इस प्रकार से कोड, जो भी कोड है, और यहाँ कर लेंगे कन्फर्म। कन्फर्म करने के बाद यहाँ पर आगे बढ़ेगा। तो हम पहले से प्रॉपर लिखता हूँ, जैसे एग्जाम्पल था ये। तो जैसे ही कस्टमर पेमेंट करेगा तो वहाँ एक यूटीआर कोड बनकर आएगा, जैसे कि दिखा भी रहा है, स्टार्ट होगा वो थ्री से। तो मैं यहाँ लिखता हूँ ऐसे यूटीआर कोड जो भी हमारा, कंफर्म करते ही ये हमारा हो जाएगा कंफर्म।
यहाँ जो एरर आ रही है वो एरर किसी वजह से अगर फिर से आ रही है तो मैं फिर से इस पेज को बैक करके और दोबारा से प्रोसीड करता हूँ। एक बार देखता हूँ कि हाँ कंफर्म कर रहा है या नहीं। तो अगर फिर भी दिक्कत आए तो मैं यहाँ से इसे कैंसिल करके और दोबारा से राइट क्लिक करके इसे यहाँ से करता हूँ रिलोड और यहाँ कर देंगे रिलोड दोबारा से। तो यहाँ जब दोबारा से खुल कर आएगा तो देखेंगे यहाँ पर कम्प्लीटली नेक्स्ट ऑप्शन शो करा रहा है या नहीं, ये चेक कर लेंगे एक बार। जस्ट अभी एक ट्रायल है, मैंने जो स्टार्टिंग में दिखाया था आपको, देखा भी था आपने कि किस प्रकार से वर्क कर रहा था, आप वो भी चेक कर सकते हैं। तो आपको दिखा दूंगा कि वो किस प्रकार से वर्क कर रहा है। लेकिन ये फिलहाल अभी एक ट्रायल है तो यहाँ एरर आ रही है, तो हो सकता है कि जो इसका प्लगइन है, जो मैंने यूपीआई वाला प्लगइन ऐड किया है, तो वहाँ से भी एरर आ रखी हो। थोड़ा सा वेट कर लेंगे, उसे अपडेट कर लेंगे अगर दिक्कत आती है। तो यहाँ से वापस अगर आप जाके अपने प्लगइन्स में जाके देखते हैं तो वहाँ भी चेक कर लेंगे कि आपका जो प्लगइन है उसका कोई अगर अपडेट आया है तो यहाँ से अपडेट भी कर सकते हैं। आपको जो प्लगइन है यहाँ से अपडेट का ऑप्शन भी आएगा। तो यहाँ आप एक काम और कर लेंगे, इनेबल ऑटो अपडेट भी कर लेंगे। इससे क्या है कि अगर कोई अपडेट आता है तो ऑटोमेटिकली आपका अपडेट हो जाएगा। तो वापस अगर आप देखते हैं तो यहाँ से देखते हैं एक बार चेक करके काम कर रहा है या नहीं। फिलहाल यहाँ फिर से एक एरर आ रही है, please enter valid transaction U T R और रेफरेंस I D. और इस दिखा भी रहा है आपका यहाँ इस प्रकार से एक कोड है, तो मैं यहाँ एक लिख लेता हूँ पहले कोड करके, बैक कर लेते हैं एक बार दोबारा से और चेक करता हूँ कि यहाँ काम कर रहा है या नहीं। ट्रांजैक्शन आईडी मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, तो यहाँ पर आईडी ट्रांजैक्शन आईडी जो है वो टी टू थ्री और zero two zero six two one two five double two two one three seven three seven के बाद है two nine eight one three two इस प्रकार से, और मैं यहाँ कर लूँगा कंफर्म। इसमें अभी एरर जो आ रही है मैं चेक कर लेता हूँ एरर। मैं आपको यहाँ बता दूं कि जैसे हम पेमेंट करते हैं तो जब पेमेंट करने के बाद एक ऑप्शन खुल कर आता है कि पेमेंट सक्सेसफुल सक्सेसफुल रही है। जो पेमेंट सक्सेस हो जाती है तो वहाँ पर एक खुल कर आता है कि आपकी जो ट्रांजैक्शन आईडी है और यूटीआर आईडी क्या होती है। तो दिखाता हूँ आपको इस फ़ोन की स्क्रीन पर, तो आप देख पा रहे हैं यूटीआर आईडी इस प्रकार से होती है। तो मैं फिलहाल यहाँ पर एंटर कर रहा हूँ तो जो एरर आ रही है वो वेबसाइट के इंटरनली कोई एरर आ रही है। देखो यहाँ पर ये दिखा रहा है यूटीआर आईडी। तो फ़ोन पे में जब आपको दिखाता है कि ट्रांजेक्शन सक्सेसफुल रही है तो ट्रांजेक्शन आईडी ये होती है और यूटीआर आईडी ये होती है। तो मैं यहाँ पर यूटीआर आईडी जो लिख रहा हूँ सही लिखने के बावजूद भी फिर भी प्रॉब्लम आ रही है। तो फिलहाल मैं आपको दिखा रहा हूँ कि यहाँ पर जो एरर आ रही है वो वेबसाइट्स में ही इंटरनली आ रही है।
तो आप यहाँ थोड़ा सा वेट कर लेंगे, जब आप यहाँ बनाएंगे या टेस्टिंग करेंगे तो थोड़ा देर बाद करके भी चेक कर सकते हैं कि आपकी वेबसाइट काम कर रही है या नहीं। तो मैं कंफर्म करता हूँ यहाँ से, तो दिखा रहा है फिर से एरर आ रही। तो मैं यहाँ फिलहाल फाइनली बैक कर लेता हूँ, यहाँ से बैक करके यहाँ से क्लोज कर लेते हैं। इसकी फिलहाल ज़रूरत नहीं है, लेकिन बाद में आप चेक कर लेंगे क्या ये काम कर रहा है या नहीं। तो वापस आते हैं, तो फाइनली हम देख पा रहे हैं कि हमारा जो काम था वो ये तो रेडी हो चुका है और जो वेबसाइट थी वो भी हमारी रेडी हो चुकी है। लेकिन अगर हम बात करें कि जब हमने Hostinger से जो अपना प्रीमियम परचेज़ किया था तो हमें यहाँ पर क्या करना है, जो आपने देखा था कॉन्टैक्ट में मैंने कि यहाँ पर दिखाया था कि आपकी जो मेल आईडी है वो इस प्रकार से है, लेकिन इस मेल आईडी को बनाएंगे कैसे ये समझेंगे। तो वो फाइनली फिर से आना है आपके Hostinger अकाउंट में। जब Hostinger अकाउंट में जब जाएंगे तो यहाँ आप देखेंगे आपका जो होम अकाउंट है, मैं यहाँ करेंगे मैनेज साइट पर क्लिक करके, और जो आपकी वेबसाइट है तो वहाँ आपका दिखाएगा ईमेल पर क्लिक। देखो यहाँ दिखा रहा है ईमेल्स पर क्लिक करेंगे। जब आप ईमेल पर क्लिक करेंगे, जो ईमेल पर क्लिक करने के बाद आप देख पा रहे हैं कि आपने जितनी भी मेल आईडीज़ मतलब जो भी वेबसाइट्स आपने परचेज की हैं यानी डोमेन, तो उस पर क्लिक करके आप यहाँ जाएंगे मैनेज पे। जब आप मैनेज पर क्लिक करेंगे तो मैनेज पर क्लिक करते ही यहाँ पर खुल कर आ जाएगा इस प्रकार से, यह दिखा रहा है ऐसे। तो फिलहाल हमें इसकी जरूरत नहीं, तो हम करेंगे यहाँ से इस पर क्लिक। सेलेक्ट करते ही इस प्रकार से आ गया। तो आपको अपना ईमेल नेम ध्यान रखना है कि जैसे मैंने क्या बनाया था अभी यहाँ पर, हम देखें यहाँ पर कि जो नाम है मैंने क्या शो कराया है, मी और हेल्प। तो वापस आप यहाँ जाएंगे, लिखेंगे मी और at the rate Pacify dot com automatic आ जाएगा। और इसका जो पासवर्ड है अपने अकॉर्डिंग आप चूज़ कर लेंगे एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड जो कि आपको पता होना चाहिए कि किस प्रकार से बनाना है, जिसमें कि आपका एक नंबर हो, एक सिंबल हो, एक अपर केस और एक उसका लोअर केस, इस प्रकार से कुछ इस प्रकार से दिखा रहा है। तो यहाँ करेंगे क्रिएट। तो जो me at the rate Pacify dot cart dot com जो मेल आईडी है बन चुकी है। अगर आपको इसे ओपन करना है तो यहाँ दिखा रहा है इस प्रकार से, हाँ मैं कंप्लीट कर लूँगा इसे, और कंप्लीट करने के बाद देखेंगे कि ये रेडी हो चुका है। अभी मुझे चेक करना है कि जो मेरा अकाउंट है ये वाला, ये रेडी है या नहीं। तो यहाँ वेब मेल पर क्लिक करेंगे और यहाँ आ जाएंगे और अपने इस पासवर्ड को यहाँ एंटर करेंगे। और एंटर करने के बाद देखेंगे कि यहाँ पर जब आप लॉगिन करेंगे तो आपका जो ऑफिशियल यानी जो, जो ईमेल है तो यहाँ पर देख पा रहे हैं इस प्रकार से आपका me at the rate Pacify dot com बन गया है। तो यहाँ पर मैं बैक करता हूँ दोबारा से, मुझे कुछ दूसरा बनाना है तो यहाँ दिखा रहा है फिर से। यहाँ पर आपको कितने अकाउंट मिले हुए हैं, फ्री आपको हंड्रेड अकाउंट्स मिले हुए हैं। मैंने अभी एक यूज़ किया हुआ है, कौन से वाले में से, Pacify कार्ट डॉट कॉम पे। तो मैं फिर से करूँगा क्रिएट न्यू ईमेल पर क्लिक करके, और अब क्या मैं बनाऊंगा इसे हेल्प। तो help at the rate Pacify cart dot com और फिर से इसका जो पासवर्ड है वो यहाँ पर एंटर कर देंगे। और एंटर करने के बाद आप यहाँ से लिखेंगे और इसे यहाँ कर लेंगे क्रिएट। तो ये इसकी जो help at the rate Pacify cart dot com जो वेबसाइट है, मतलब जो मेल है, ये भी आपका रेडी हो जाएगा। दिखा भी रहा है कि new email accounts account created successfully. यहाँ करेंगे कंप्लीट और वापस आप यहाँ करते हैं दोबारा से ईमेल पे, तो दिखा रहा है आपका यहाँ वेब मेल। अब वेब मेल पर क्लिक करेंगे तो दोबारा से आपका जो मेल है ये खुलकर आ गया। लेकिन आप लॉग आउट करते हैं तो यहाँ लॉग आउट के लिए ऑप्शन दिखा रहा नीचे, तो यहाँ क्लिक करेंगे। ये भी दरअसल सिमिलर है, लेकिन दरअसल होता क्या है कि इसकी जो मेल आईडी का नाम मैंने क्या था आपको help at the rate Pacify ये दरअसल ऑफिशियल हैं जो कि आपको वेबसाइट के डोमेन के साथ मिले हुए हैं और यहाँ आप अपना पासवर्ड प्रोवाइड करेंगे तो आप यहाँ से लॉगिन कर पाएंगे इस प्रकार से। तो यहाँ लॉगिन कर लेते हैं। तो इसका जो ऑफिशियल ईमेल है ये खुल कर आ गया। वेब वाला आपका जो था हेल्प वाला और प्लस मी वाला, मैंने दोनों आपको बता दिए कि कैसे मैंने बनाए थे। तो यहाँ से क्लोज कर लेते हैं, इसकी जरूरत नहीं है, लॉग आउट कर लेते हैं। तो आपको प्रॉपर मैंने बता दिया कि कैसे वेबसाइट बनाते हैं और टेस्टिंग भी करा दी है। आपको अपने सिक्योरिटी पर्पज से कुछ भी चेक करना है तो यहाँ दिखा भी रहा है इस प्रकार से आपकी डोमेन की होस्टिंग और आपका एस एस एल सर्टिफिकेट। तो जितने भी चीज़ें यहाँ होंगी तो आपको यहाँ कंप्लीटली मिली हुई होंगी, जो कि दिखा रहा है इस प्रकार से। ये लाइफ टाइम एक्सपायर नहीं होंगी कभी भी, दिखा रहा है एक्सपायर एट नेवर। तो इस फाइनली आपका जो डोमेन है और जो आपका होस्टिंग प्लान है सब कुछ यहाँ पर रेडी करने के बाद आप अपने वेबसाइट को बना पाएंगे। और हम अपनी वेबसाइट्स को कम्प्लीटली बना भी चुके हैं। और अब अगर आपको नेक्स्ट अगर समझना है कि आगे कि इस वेबसाइट को ऐप में कन्वर्ट कैसे करेंगे, मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि इस वेबसाइट को ऐप में कैसे कन्वर्ट करेंगे, जो कि प्रोफेशनल टाइप में आपको लगेगा भी। और अगर बात करते हैं तो जैसे आप देखना चाह रहे हैं कि ये जो वेबसाइट का लुक है कि फ़ोन में कैसे नज़र आएगा, तो आप यहाँ जैसे जहाँ पर आप एडिट कर रहे थे तो वापस आप यहाँ जाएंगे और हर पेज पर, जैसे माना मैंने पेज पर क्लिक किया और पेज पर क्लिक करके हम गए, जैसे आपका होम पेज है तो इस पर क्लिक करते ही जब एडिट पर क्लिक करके आते हैं तो यहाँ एक लुक दिखाता है कि आपका जो वेब पेज है वो किसमें खुल कर आएगा। तो यहाँ दिखा रहा होगा, देखो आपको इसका लुक दिखाता हूँ, प्रीव्यू किसमें आ रहा है। यहाँ पर मोबाइल के लिए देखो ऐसा लुक आएगा और टैबलेट के लिए कुछ ऐसा लुक आएगा और डेस्कटॉप में कुछ लुक ऐसा रहेगा। ये प्रीव्यू मोड है। और मोबाइल पर क्लिक करते हैं देखो दिखा रहा है इस प्रकार से लुक रहेगा मोबाइल का, यानी लुक मोबाइल में जो लुक रहेगा कुछ ऐसा रहेगा। तो इसको आप आसानी से बाद में एक फ़ोन में, मतलब फ़ोन के ऐप में भी कन्वर्ट बहुत आसानी से कर सकते हैं। तो आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि इसे कैसे कन्वर्ट करेंगे एक किसी ऐप में। तो फिलहाल तो हम बैक कर लेते हैं और यहाँ से इसकी ज़रूरत नहीं है, बैक कर लेते हैं यहाँ से। और फाइनली हमारी जो वेबसाइट, अच्छा यहाँ पर अगर हमें प्राइवेसी क्रिएट करनी है, प्राइवेसी जो दिखा रहा है आपका प्राइवेसी पॉलिसी जो कि इसमें ड्राफ्ट दिखा रहा है, तो मुझे ये भी करनी है। तो इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ एडिट पर क्लिक करके आ जाएंगे और यहाँ जो फालतू के पेजेस ऑलरेडी बने हुए हैं मैंने यहाँ से डिलीट कर दूँगा। देखो यहाँ पर क्लिक करके डिलीट करेंगे, लेकिन आपको डिलीट करने पड़ेंगे। प्राइवेसी का मतलब यह है कि जब हम ऐप बनाएंगे या कोई चीज़ अब ऐप बनाने का इसे पब्लिश करेंगे प्ले स्टोर पे, तो हमें प्राइवेसी का जो पेज है वो शो कराना ही पड़ेगा। लेकिन प्राइवेसी बनाते कैसे हैं मैं आपको बताऊंगा। प्राइवेसी के बारे में क्या होता है कि हम शो कराते हैं कि हम आ, किसी भी कस्टमर का जो डाटा है उसे स्टोर नहीं कर रहे हैं, उसमें से जो डाटा है उसे कोई कहीं लीक नहीं कर रहे हैं। तो इसे हमें लिखना पड़ता है। तो मैं बताऊंगा कैसे कैसे सब बनाएंगे। तो फिलहाल आपको इसे रिमूव कर लेना है यहाँ से जितने भी चीज़ें हैं इसे रिमूव करने के बाद, और यहाँ पर मैं बताऊंगा कि इसे क्या करना है। तो पहले रिमूव कर लेते हैं फालतू के जो ये पैराग्राफ हैं, क्योंकि या तो हमें एक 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 करके इसे ऐड करना पड़ेगा या फिर मैं बताऊंगा डायरेक्टली कैसे लेकर आएंगे। तो इसे बैक कर लेते हैं यहाँ से और बैक करके ये आ गया इस प्रकार से। टोटल यहाँ से कर लेंगे डिलीट, एक ए टू जेड रिमूव करना पड़ेगा, थोड़ा सा टाइम लगेगा यहाँ पर, जितना आपका टाइम लग रहा है इसे यहाँ पर एक एक करके करना पड़ेगा। या फिर आप डायरेक्टली करना चाहते हैं तो एक पूरा पेज एक बार में डिलीट कर सकते हैं कि एक बार में पेज डिलीट करके और डायरेक्टली एक नया पेज बना लेंगे। लेकिन ये अब तो ऑलमोस्ट डिलीट हो चुका है। तो यहाँ क्लिक करेंगे और ए टू जेड जितना भी आपका कंटेंट लिखा हुआ है ये एक डेमो है, तो यहाँ से रिमूव कर लेंगे इस पैराग्राफ को। यहाँ क्लिक करके और आपको करना है रिमूव हेडिंग। ऐसे सेम यहाँ क्लिक करना है, बार बार यहाँ से इसे रिमूव कर लेना है। फाइनली ये रिमूव हो चुका है। अब यहाँ लास्ट में मैं बताऊंगा इसे कैसे लेकर आएंगे, इसमें प्राइवेसी के बारे में आप डाटा लेकर आते हैं तो यानी डिस्क्राइब कैसे करेंगे प्राइवेसी को। तो यहाँ से क्लोज कर लेता हूँ मैं और यहाँ क्लिक करके वापस आते हैं, यहाँ पर वापस करेंगे, यहाँ पर भी सेम ऐसे ही कर लेंगे इसे रिमूव। अब यहाँ आ जाते हैं तो यहाँ मुझे लिखना है कंटेंट, तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, पहले मेरे पास प्राइवेसी के लिए जो प्राइवेसी मैंने बना हुआ रखा है तो दिखाता हूँ, यहाँ प्राइवेसी का सिस्टम मेरे पास होगा। तो आप यहाँ से करेंगे क्लिक करके यहाँ आ जाएंगे और यहाँ लिखेंगे privacy privacy policy for website. यहाँ देख पा रहे हैं तो यहाँ आपका दिखा रहा होगा कुछ वेबसाइट्स, तो यहाँ free privacy policy dot com पर क्लिक करेंगे और यहाँ आपका दिखा रहा है Free Privacy Policy Generator, इस पर क्लिक करेंगे। दिखा रहा है वेबसाइट के लिए या फिर ऐप के लिए, तो मैं क्लिक करूँगा वेबसाइट के लिए और यहाँ करेंगे हम नेक्स्ट स्टेप। यहाँ क्लिक करेंगे तो यहाँ दिखा रहा है इस प्रकार से वेबसाइट का नाम क्या है, तो आप अपनी वेबसाइट का नाम यहाँ कॉपी करके पेस्ट कर सकते हैं डायरेक्टली। तो मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ कर लेंगे हम इसे पेस्ट। पेस्ट करेंगे तो यहाँ आ गया वेबसाइट का नाम। अब यहाँ है वेबसाइट का यूआरएल और यहाँ नाम, तो लिखेंगे यहाँ से वेबसाइट का नाम क्या है, पैसिफाई कार्ट, इस प्रकार से। अब ये क्या है, एक बिजनेस है या फिर इंडिविजुअल है, तो आप अपने अकॉर्डिंग कर लेंगे। तो यहाँ मैंने क्लिक करा I am a business. अब बिजनेस का नाम क्या है तो फिर से लिखेंगे जैसे पैसिफाई कार्ट, इस प्रकार से मैंने लिख दिया पैसिफाई कार्ट। यहाँ पर लिखेंगे आपका बिजनेस का जो एड्रेस है, तो कंप्लीटली जो भी एड्रेस है या फिर दिखा रहा है what is the address of business, तो यहाँ आप अपने उसका बिजनेस का एड्रेस लिख लेंगे। कंप्लीट एड्रेस लिखने के बाद यहाँ पर आप इसे आगे नेक्स्ट का ऑप्शन फॉलो करेंगे। यहाँ देखा आपका जो कंट्री है सेलेक्ट करेंगे तो कंट्री यहाँ सेलेक्ट कर लेंगे इंडिया और नेक्स्ट करेंगे यहाँ से फिर से दिखा रहा है स्टेट क्या है, तो स्टेट सेलेक्ट कर लेंगे यहाँ से, आप जिस स्टेट से बिलोंग करते हैं वहाँ कर लेंगे नेक्स्ट। अब दिखा रहा है कि आप किस प्रकार से जो डाटा है उसे कलेक्ट करते हैं यूजर से, what kind of data, what kind of personal information do you collect from user. तो यहाँ कर लेंगे ईमेल एड्रेस। आपको ध्यान रखना है फिर जो आपने टिक किया था आपको अपनी ईमेल आईडी वेरीफाई करनी पड़ेगी। तो आपको मतलब क्या है कि अभी किस टाइप का डाटा सेलेक्ट करते हैं यानी कलेक्ट करते हैं, तो मैं करूँगा first name, phone number, address, यानी ये सब डाटा हम सेलेक्ट करते हैं किसका, कस्टमर्स का। तो यहाँ नेक्स्ट कर लेंगे। अब दिखा रहा है कि किस प्रकार से यानी किसके द्वारा, किसके हेल्प से, तो यहाँ करूँगा मैं ईमेल पे, तो यहाँ क्लिक करेंगे ईमेल क्या है, तो आप यहाँ अपनी ईमेल लिखेंगे, जिसमें लिखा यहाँ से इस प्रकार से लिख दिया voice dot Balaji mail I D, या जो भी आपकी मेल आईडी है आप यहाँ लिख देंगे। और यहाँ कर देंगे हम नेक्स्ट यहाँ से।
और अब दिखा रहा है इस, इस प्रकार से कि आपका जो यहाँ पर प्रोफेशनल बनाना चाहते हैं या फिर आप बनाना चाहते हैं सिंपल, तो दिखा रहा है यहाँ से yes I want to upgrade to my professional इस प्रकार से, लेकिन मैं करूँगा no I want to professional privacy, तो इस प्रकार से कर देंगे नेक्स्ट। अब दिखा रहा है कि आप यहाँ पर अपनी मेल आईडी लिखिए जिससे कि आपका जो प्राइवेसी डाटा है यानी जो हमने बनाई है प्राइवेसी वो यहाँ पर आ जाए। तो ये फिलहाल फ्री ऑफ कॉस्ट है, तो आप अपनी मेल आईडी यहाँ लिखेंगे जिससे क्या होगा कि आपकी मेल आईडी पे एक हो जाएगा लिंक, उस लिंक से आप इस प्राइवेसी को डाउनलोड कर लेंगे। तो मैं करता हूँ इसे नेक्स्ट जनरेट और ये हो जाएगा जनरेट। जैसे जनरेट हो जाएगा, फाइनली जनरेट होने के बाद यहाँ दिखा रहा है कि आपकी जो प्राइवेसी है सेंड मी अ कॉपी, और दिखा रहा है यहाँ से कॉपी करने के बाद आप यहाँ से इसे डायरेक्टली ब्राउज भी कर सकते हैं, यहाँ से पेस्ट करके देखेंगे एंटर करते ही तो आपके नाम से पैस देखो यह दिखा रहा है privacy policy for Pacify cart. तो आपको यहाँ से लेकर यहाँ तक आपको सेलेक्ट कर लेना है और कम्प्लीटली जो ये प्राइवेसी लिखी हुई है आपको इतना लिखने में बहुत टाइम लगता है, तो मैंने डायरेक्ट क्लिक कर दिया यहाँ से और कॉपी करके आएंगे यहाँ से और क्लिक करके आएंगे अपने इस प्राइवेसी वाले पेज में जो जहाँ हम प्राइवेसी बना रहे थे। तो यहाँ क्लिक करके आएंगे और यहाँ कर देंगे हम इसे पेस्ट। इसे पेस्ट कर देंगे तो डायरेक्टली ये सारा पेज हमारा यहाँ जनरेट हो चुका है। और बैक करके आएंगे और देखेंगे यहाँ से अपडेट करके जो आपका प्राइवेसी का पेज है ये फाइनली आपका अपडेट हो जाएगा। तो यहाँ मैं कर रहा हूँ इसे पब्लिश। इसे पब्लिश करेंगे तो ये आपका पब्लिश होने के बाद और मैं बैक कर लेता हूँ। तो इसको दूसरे मुझे करना क्या है, इस पेज को देखना है कि ये हमारा जुड़ना भी चाहिए पेज में, तो यहाँ बैक करके आएंगे तो जितने पेजेस हमारे यहाँ आ चुके हैं, लेकिन ये जो प्राइवेसी का पेज है मुझे जोड़ना है मेन्यू में। तो हम करेंगे यहाँ से अपीयरेंस में क्लिक करके यहाँ दिखा रहा है मेन्यू में। मेन्यू में क्लिक करेंगे तो मेन्यू पर क्लिक करते हैं आपका मेन्यू शो कराएगा इस प्रकार से। लेकिन फिलहाल जो मेन्यू है हमारे होम, अबाउट, शॉप और ब्लॉग और कॉन्टैक्ट वाला पेज दिखा रहा है। लेकिन प्राइवेसी का पेज करना है तो मैं इस पर क्लिक करके और ऐड टू मेन्यू कर दूंगा, इस प्रकार से ये ऐड हो जाएगा। लेकिन मैं चाहता हूँ कि ये आपका एक सब मेन्यू हो, तो यहाँ से इस प्रकार से छोड़ देंगे, ड्रैग कर देंगे। ड्रैग करते ही हम करेंगे ऐसे सब मेन्यू पर क्लिक कर देंगे और क्लिक करते ही सेव मेन्यू पर क्लिक करेंगे फिर से। अब क्लिक करने के बाद आप देखेंगे कि आपका जो वेबसाइट है यहाँ पर देख लेते हैं एक बार चेक करके कि इस किस प्रकार से यहाँ आ रहा है। तो यहाँ एक बार बैक करेंगे और राइट क्लिक करके यहाँ करेंगे रिलोड। रिलोड करते देखेंगे कि यहाँ पर जो कॉन्टैक्ट वाला पेज है यहाँ नीचे मैंने प्राइवेसी का जो पेज है वो भी बना दिया है। इस प्रकार से प्राइवेसी यहाँ लिखी हुई आ गई है। तो प्राइवेसी ऐसे बनाते हैं प्राइवेसी पेजेस, क्योंकि जब हम वेबसाइट को बनाने का लॉन्च कर देते हैं या फिर हम इसको कन्वर्ट करते हैं किसी ऐप में, तो ऐप में बनाते समय आपको ये प्राइवेसी डिफाइन करनी होती है, इसकी जो यूआरएल है वो भी डिफाइन करनी होती है। इस प्रकार से फाइनली हमारी जो प्राइवेसी वो रेडी हो जाएगी। और ऐसे करते हैं सब मेन्यू। ये तो होगा हमारा मेन्यू बार, और प्लस इसके नीचे अगर कोई सब मेन्यू ऐड करना तो ऐसे कर लेते हैं जैसे मैंने अभी करके आपको दिखाया भी है। तो आपको ये वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सारे जो लिंक हैं वो मिल जाएंगे, आप वहाँ से भी यूज़ कर सकते हैं, यहाँ से ब्राउज कर सकते हैं।
तो फाइनली आपको लगता है कि आपने कम्प्लीटली समझ, समझ लिया है तो इस टॉपिक को एक बार ट्राई करके देखें। अगर फिर भी प्रॉब्लम आती है तो मैं आपको बताऊंगा कि इसे जैम्प सर्वर पे कैसे यूज़ करेंगे, क्योंकि अभी मैंने क्या करा है इसको प्रीमियम में यूज़ करा हुआ है। लेकिन आप क्या करेंगे, इसे प्रीमियम में अगर आपने नहीं लिया है और आप ओनली लर्न करने के पर्पज़ से ही यूज़ करेंगे तो आप जैम्प सर्वर पर भी काम कर पाएंगे। तो मैं बताऊंगा जैम्प सर्वर पर कैसे करेंगे। इसकी वीडियो ऑलरेडी बनी हुई है तो आप वहाँ से देख सकते हैं कि जैम्प सर्वर में कैसे वेबसाइट को बनाते हैं। तो जस्ट आपका लुक जो है लास्ट में चेंज कर लेंगे किस प्रकार से करना था। और इस प्रकार से हमारी कम्प्लीटली वेबसाइट बन चुकी है। और हम बात करें तो यहाँ से जो भी चेंजेस करने हैं मैंने बता दिए हैं, ये लुक लगाना मैंने बता दिया आपको। और फाइनली हम देख, देख पा रहे हैं कि अगर हम फ़ोन में चेक करते हैं तो फ़ोन का जो इंटरफेस है वो भी आपका, मैं एक बार दिखाता हूँ फ़ोन का जो इंटरफेस है रियल में कैसा आ रहा है। तो हम यहाँ कर लेते हैं स्क्रीन कास्ट, यहाँ पर मेरा जो कोड है मैं कर लेता हूँ ओपन। अगर हम यहाँ सर्च करते हैं गूगल क्रोम में पैसिफाई कार्ट डॉट कॉम, देख पा रहे हैं कि यहाँ सर्च करते समय किस प्रकार से यहाँ आएगा और इसका जो इंटरफेस है कैसा शो करा रहा है। तो आप देख पा रहे हैं कि कम्प्लीटली इस प्रकार से हमारा जो इंटरफेस है शो करा रहा है। मतलब फाइनली हमारा जो मैंने जो बनाया पूरा वेबसाइट, तो ये फ़ोन में इस प्रकार से लुक खुल कर आएगा। तो अब देख पा रहे हैं इस प्रकार से जो पेज है रियल में एक लुक है ये फ़ोन का, और इस प्रकार से देख पा रहे हैं। तो यहाँ जितनी पोस्ट हैं, जो भी ऑप्शंस थे, सारे चीज़ें यहाँ शो करा रहा है। यहाँ क्लिक करके देखेंगे तो यहाँ मेन्यू भी शो करा रहे हैं। क्लिक करते हैं अगर शॉप है तो शॉप का ऑप्शन भी शो करा रहा है इस प्रकार से। तो जितनी चीज़ें मैंने ऐड की हुई हैं, जो भी चीज़ें मैंने बनाई हुई हैं, तो फ़ोन में इस प्रकार से लुक होकर ये खुल कर आ रहा है। तो कम्प्लीटली इसे बाद में बताऊंगा कि कैसे इसे मोबाइल ऐप में कन्वर्ट करेंगे। फिलहाल तो इसकी ज़रूरत नहीं है, इसे क्लोज़ कर लेते हैं और नेक्स्ट आप यहाँ समझेंगे कि इसे कैसे बनाएंगे, ऐप में कन्वर्ट करेंगे इस वेबसाइट को।